एक बार की बात है, जिज्ञासु छात्रों से भरी एक जीवंत कक्षा में रवि नाम का एक प्रतिभाशाली युवा लड़का रहता था। उनका दिमाग हमेशा सवालों से भरा रहता था और वे जटिल विषयों को समझने की उत्सुकता के लिए जाने जाते थे। एक दिन उनके शिक्षक, जो अपनी कहानी कहने के माध्यम से सबसे कठिन पाठों को आसान बनाने के लिए प्रसिद्ध थे, ने एक नई अवधारणा पेश करने का फैसला किया, इंड एज एक वित्तीय विवरणों की प्रस्तुति के लिए मानक। शिक्षक ने अपने पाठ की शुरुआत अपने सामान्य मनमोहक तरीके से करते हुए कहा, कल्पना करो रवि, तुम एक भव्य किताबों की दुकान के मालिक हो। यह सिर्फ कोई किताबों की दुकान नहीं है, यह शहर की सबसे बड़ी और सबसे पसंदीदा किताबों की दुकान है। अब अंत में प्रत्येक वर्ष आपको अपने ग्राहकों और निवेशकों को यह बताना होगा कि आपकी किताबों की दुकान कैसे चल रही है। क्या यह पैसा कमा रहा है या क्या आपको कुछ चुनौतियों से पार पाना है। इसके लिए आपको अपनी वित्तीय कहानी प्रस्तुत करने का एक स्पष्ट तरीका चाहिए। रवि उत्सुकतावश आगे की ओर झुक गया। लेकिन मैं वह कहानी कैसे बताऊं सर? शिक्षक मुस्कुराए, अच्छा सवाल है रवि। यहीं पर इंड एज एक आता है। जैसे एक अच्छी तरह से लिखी गई किताब की शुरुआत, मध्य और अंत होता है, आपके वित्तीय विवरणों को एक संरचित प्रारूप का पालन करना चाहिए। इंड एज एक वह मार्गदर्शिका है जो आपको बताती है कि उस जानकारी को कैसे व्यवस्थित किया जाए ताकि इसे पढ़ने वाला कोई भी व्यक्ति आपके व्यवसाय को आसानी से समझ सके। रवि की आंखें जिज्ञासा से चमक उठीं। तो मुझे इस वित्तीय कहानी में क्या शामिल करना चाहिए? अध्यापक समझाने लगे। इंड एस एक आपको बैलेंस शीट से शुरुआत करने के लिए कहता है। यह आपकी कहानी की नींव की तरह है, जहां आप दिखाते हैं कि एक निश्चित समय पर आपके व्यवसाय का मालिक क्या है और उस पर क्या बकाया है। इसे अपनी किताबों की दुकान की वित्तीय स्थिति के रूप में सोचें। ऐसा करें, आपके पास बैंक के बकाया से अधिक किताबें भरी हुई हैं। बैलेंस शीट से यही पता चलेगा। वह रुके, रवि को इस विचार को आत्मसात करने के लिए कुछ समय दिया और जारी रखा। इसके बाद लाभ और हानि का विवरण आता है। यह वह जगह है जहां आप बताते हैं कि आपके व्यवसाय ने वर्ष के दौरान कितना कमाया और कितना खर्च किया। क्या लोगों ने कई किताबें खरीदी या थे बिक्री धीमी है? यह विवरण दिखाएगा कि आपकी किताबों की दुकान ने लाभ कमाया या हानि। रवि ने भी साथ साथ चलते हुए सिर हिलाया। और क्या यही सब है?
शिक्षक ने हंसते हुए कहा, बिल्कुल नहीं, मेरे उत्सुक छात्र। उसके बाद आप कैश फ्लो स्टेटमेंट प्रस्तुत करते हैं। यह भाग बताता है कि आपके व्यवसाय में पैसा कैसे आता और जाता है। क्या आपको किताबों की बिक्री से नकद प्राप्त हुआ या आपने भुगतान किया नया स्टॉक खरीदने के लिए और अधिक? यह आपके किताबों की दुकान की धड़कन की तरह है, जो दिखाता है कि इसे सुचारू रूप से चलाने के लिए पर्याप्त नकदी है या नहीं। रवि ने एक पल के लिए सोचा और पूछा, लेकिन क्या होगा अगर मेरा व्यवसाय बढ़ता है और मैं इसे निवेशकों के लिए अच्छा बनाना चाहता हूँ? मैं अपने बयानों में ऐसा कैसे कर सकता हूँ? शिक्षक ने अपना हाथ उठाया और कहा, आह, यह एक महत्वपूर्ण बिंदु है, रवि। इंड एस एक के लिए आपको सच्चा होना आवश्यक है। आप जानकारी छिपा नहीं सकते हैं या अपने व्यवसाय को इससे बेहतर नहीं दिखा सकते हैं। सब कुछ निष्पक्ष और स्पष्ट रूप से प्रस्तुत किया जाना चाहिए। आपके पाठकों को, चाहे वे निवेशक हों या ग्राहक, उन्हें जो दिखता है उस पर भरोसा करना चाहिए। इंड एस एक एक खेल के नियमों की तरह है। यह सुनिश्चित करता है कि हर कोई निष्पक्ष रूप से खेले। रवि मुस्कुराया, उसे लगा जैसे वह समझने लगा है। तो इंड एज एक मेरे वित्तीय व्यवसाय के लिए एक कहानी कहने वाली मार्गदर्शिका की तरह है, जो यह सुनिश्चित करती है कि मैं अपनी किताबों की दुकान की स्थिति को स्पष्ट और सच्चाई से प्रस्तुत करूं। शिक्षक ने गर्व से सिर हिलाया। बिल्कुल रवि, आप समझ गए। याद रखें, एक महान कहानी की तरह स्पष्टता और ईमानदारी महत्वपूर्ण है। इंड एज एक आपको एक स्पष्ट तस्वीर चित्रित करने में मदद करता है ताकि हर कोई जान सके कि आपकी किताबों की दुकान वित्तीय रूप से कैसे चल रही है। रवि ने उस दिन कक्षा छोड़ दी, इस विश्वास के साथ कि अब वह अपने शिक्षक के अविस्मरणीय कहानी कहने के कौशल की बदौलत वित्तीय विवरण ठीक से प्रस्तुत करने के महत्व को समझ सकता है। कृपया सूचनाएं प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएं। एक धूप भरी दोपहर में रवि, जिज्ञासु छात्र, कक्षा में बैठा था, अपने शिक्षक से एक और मनोरम पाठ के लिए तैयार, जो अपनी कहानी कहने के जादू के लिए दूर-दूर तक जाना जाता था। आज शिक्षक ने एक नई अवधारणा को समझाने का वादा किया था, इंड एज दो, जो सूची से संबंधित है। शिक्षक ने शुरू करते ही मुस्कुराते हुए कहा, रवि, चलो हम तुम्हारी किताबों की दुकान पर वापस चलते हैं। अब कल्पना कीजिए कि आपकी अलमारियां सभी प्रकार की पुस्तकों से भरी हुई हैं।
ये पुस्तकें आपका स्टॉक हैं या लेखांकन के संदर्भ में आपकी इन्वेंट्री हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि यह कैसे पता लगाया जाए कि इस इन्वेंट्री का मूल्य कितना है? रवि की आँखें जिज्ञासा से चमक उठीं। मैंने इसके बारे में सोचा है, सर। लेकिन मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरी पुस्तकों का मूल्य कितना है? शिक्षक ने सिर हिलाया, खुश होकर कि रवि सही प्रश्न पूछ रहा था। यहीं पर इंड एस दो आता है। यह वह मार्गदर्शिका है जो आपके जैसे व्यवसायों को उनकी सूची के मूल्य का पता लगाने में मदद करती है। इसे यह सुनिश्चित करने की एक विधि के रूप में सोचें कि आप अपनी अलमारियों पर रखी हर चीज़ का सही मूल्य जानते हैं। रवि उत्सुक था। तो मैं अपनी इन्वेंट्री के मूल्य की गणना कैसे करूँ, सर? शिक्षक आगे की ओर झुके, मानो कोई रहस्य साझा करने जा रहे हों। दो मुख्य चरण हैं, रवि। सबसे पहले यह तय करना है कि किताबें अपने स्टोर तक लाने में आपको कितना खर्च आएगा। इसमें प्रकाशक से किताबें खरीदने के लिए आपके द्वारा भुगतान की गई कीमत, परिवहन लागत और यहाँ तक कि उन्हें अपने गोदाम में संग्रहित करने की लागत भी शामिल है। रवि की आँखें चौड़ी हो गईं क्योंकि उसे एहसास हुआ कि इसमें कितने कारक शामिल थे। तो मुझे किताब की कीमत के अलावा और भी बहुत कुछ सोचना होगा। शिक्षक ने सिर हिलाया। बिल्कुल। यह केवल वह कीमत नहीं है जो आप किताब के लिए चुकाते हैं। आपको उन लागतों के बारे में भी सोचना होगा जो उन पुस्तकों को बेचने के लिए तैयार करने के लिए आवश्यक हैं। यह पहला भाग है, लागत का पता लगाना। रवि ने एक पल के लिए सोचा और फिर पूछा, लेकिन क्या होगा अगर किताबें अच्छी तरह से नहीं बिक रही हैं या वे बहुत लंबे समय से शेल्फ पर पड़ी हैं? शिक्षक जानबूझकर मुस्कुराए। आह, यह हमें दूसरे भाग पर लाता है। इंड एस दो हमें बताता है कि लागत की गणना करने के बाद आपको इसकी तुलना शुद्ध वसूली योग्य मूल्य से करनी होगी। यह वह राशि है जिस पर आप बिक्री के लिए किसी छूट या खर्च पर विचार करने के बाद पुस्तक बेचने की उम्मीद करते हैं। यदि शुद्ध वसूली योग्य मूल्य लागत से कम है तो आपको अपनी इन्वेंट्री का मूल्य कम करना होगा। रवि हैरान लग रहा था। मैं मूल्य क्यों कम करूँगा, सर? शिक्षक ने धैर्यपूर्वक समझाया, एक ऐसी किताब की कल्पना करें जो पिछले साल लोकप्रिय थी लेकिन अब मांग में नहीं है।
आपने इसे सौ रुपये में खरीदा था, लेकिन अब कोई भी इसे उस कीमत पर खरीदना नहीं चाहता। नई किताबों के लिए जगह खाली करने के लिए आपको इसे साठ रुपये में बेचना पड़ सकता है। इस मामले में शुद्ध वसूली योग्य मूल्य आपके द्वारा भुगतान की गई राशि से कम है, इसलिए आपको इसे अपने खातों में प्रतिबिंबित करना होगा। इंड एज दो यह सुनिश्चित करता है कि आपकी इन्वेंट्री का अधिक मूल्यांकन नहीं किया गया है, जो आपके व्यवसाय की अधिक सटीक तस्वीर दिखाता है। रवि ने धीरे से सिर हिलाया। तो मुझे अपनी पुस्तकों का मूल्य लागत और उस राशि दोनों के आधार पर तय करने की ज़रूरत है जिस पर मैं उन्हें बेच सकता हूँ। बिल्कुल, रवि, शिक्षक ने मुस्कुराते हुए कहा। और याद रखें, इंड एज दो आपको अपनी इन्वेंट्री में कोई अनावश्यक लागत जोड़ने की अनुमति नहीं देता है। आप विज्ञापन या सामान्य प्रशासनिक व्यय जैसी चीजें शामिल नहीं कर सकते। केवल किताबों से सीधे तौर पर जुड़ी लागतें, जैसे उन्हें खरीदना, परिवहन करना या भंडारण करना, शामिल की जानी चाहिए। रवि ने एक पल सोचा और फिर पूछा, लेकिन यह इतना महत्वपूर्ण क्यों है सर? शिक्षक की अभिव्यक्ति गंभीर हो गई। यह महत्वपूर्ण है क्योंकि इन्वेंट्री आपके व्यवसाय की संपत्ति का एक बड़ा हिस्सा है। यदि आप अपनी इन्वेंट्री को अधिक महत्व देते हैं तो ऐसा लग सकता है कि आपका व्यवसाय वास्तव में उससे बेहतर प्रदर्शन कर रहा है। यह उन लोगों को गुमराह कर सकता है जो आपकी किताबों की दुकान में निवेश करना चाहते हैं या यहाँ तक कि अच्छे निर्णय लेने की आपकी क्षमता को भी प्रभावित कर सकते हैं। इंड एज दो यह सुनिश्चित करने में मदद करता है कि आपकी इन्वेंट्री का सही मूल्यांकन किया गया है, ताकि हर कोई आपके व्यवसाय की सही तस्वीर जान सके। रवि अधिक आत्मविश्वास महसूस करते हुए मुस्कुराया। अब मैं समझ गया, सर। इंड एज दो मुझे मेरी अलमारियों पर रखी पुस्तकों के सही मूल्य का पता लगाने में मदद करता है, यह सुनिश्चित करते हुए कि मैं उनकी कीमत को बढ़ा चढ़ाकर नहीं आंकता। शिक्षक ने गर्व से सिर हिलाया। बहुत बढ़िया, रवि। याद रखें, जैसे एक अच्छी कहानी को सच्चाई से बताने की ज़रूरत होती है, वैसे ही आपकी सूची का मूल्यांकन भी ईमानदारी से किया जाना चाहिए। इंड एज दो आपको सही रास्ते पर बने रहने में मदद करने के लिए है, यह सुनिश्चित करते हुए कि आपकी किताबों की दुकान की कहानी हमेशा सटीक और निष्पक्ष हो। रवि ने उस दिन अपनी सूची को संभालने की स्पष्ट समझ के साथ कक्षा छोड़ी, सबसे जटिल लेखांकन अवधारणाओं को भी सरल, यादगार कहानियों में बदलने की अपने शिक्षक की अद्वितीय क्षमता के लिए धन्यवाद।
कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक बरसात की दोपहर सदैव जिज्ञासु छात्र रवि कक्षा में बैठा खिड़की से बारिश को टकराता हुआ देख रहा था। वह गहरी सोच में डूबा हुआ था जब उसका प्रसिद्ध शिक्षक एक और महत्वपूर्ण पाठ पढ़ाने के लिए तैयार होकर अंदर आया। आज का विषय इंड एस सात था, जो नकदी प्रवाह के विवरण को शामिल करता है। शिक्षक, जो जटिल अवधारणाओं को आकर्षक कहानियों में बदलने के लिए जाने जाते हैं, ने अपने सामान्य तरीके से शुरुआत की। रवि, कल्पना कीजिए कि जो बारिश आप बाहर देख रहे हैं, वह आपके व्यवसाय में आने और जाने वाले पैसे की तरह है। कुछ दिनों में लगातार भारी बारिश होती है और कुछ दिनों में आसमान साफ रहता है। लेकिन चाहे बारिश हो रही हो या नहीं, आपको यह जानना होगा कि आपका पैसा कहाँ से आ रहा है और कहाँ जा रहा है, है ना? रवि ने उत्सुकतावश सिर हिलाया। हाँ सर, लेकिन मैं अपने व्यवसाय में यह सब कैसे ट्रैक करूँ? रवि की बढ़ती जिज्ञासा को महसूस करते हुए शिक्षक मुस्कुराए। अच्छा सवाल है रवि। यहीं पर इंड एस सात चित्र में आता है। यह आपको नकदी प्रवाह का विवरण बनाने में मदद करता है, जो एक मानचित्र की तरह है जो दिखाता है कि एक निश्चित अवधि में आपके व्यवसाय में नकदी कैसे आती और जाती है। रवि समझने को उत्सुक होकर झुक गया। तो यह नक्शा कैसे काम करता है श्रीमान? शिक्षक ने आगे कहा, चलो इसे तोड़े। रवि, अपनी किताबों की दुकान की फिर से कल्पना करें। ऐसे तीन मुख्य रास्ते हैं जिनसे नकदी आपके व्यवसाय में आ और जा सकती है। इंड एस सात आपको इन्हें तीन श्रेणियों में विभाजित करने के लिए मार्गदर्शन करता है: परिचालन गतिविधियां, निवेश गतिविधियां और वित्त पोषण गतिविधियां। इनमें से प्रत्येक आपके व्यवसाय की नकदी कहानी का एक अलग हिस्सा दिखाता है। रवि की आँखें चमक उठीं। इनमें से प्रत्येक पथ का क्या मतलब है श्रीमान? रवि की सगाई से खुश होकर शिक्षक मुस्कुराए। आइए परिचालन गतिविधियों से शुरुआत करें। यह आपके व्यवसाय का मूल है, रोजमर्रा की चीजें जो नकदी लाती हैं और बाहर भेजती हैं। जब ग्राहक किताबें खरीदते हैं तो आपको मिलने वाले पैसे के बारे में सोचें। यह नकदी आ रही है, लेकिन आपको अपने कर्मचारियों को भुगतान भी करना होगा, नई किताबें खरीदनी होंगी और अपने स्टोर में रोशनी रखनी होगी। वे नकदी बाहर जाने के उदाहरण हैं।
इंड एस सात आपको इन दैनिक गतिविधियों पर नज़र रखने में मदद करता है ताकि आप देख सकें कि आपका व्यवसाय सुचारू रूप से चलने के लिए पर्याप्त नकदी कमा रहा है या नहीं। रवि ने सिर हिलाया। तो यह मेरी किताबों की दुकान की जीवन रेखा की तरह है, सर। शिक्षक की आँखें गर्व से चमक उठीं। बिल्कुल रवि। अब दूसरे रास्ते पर चलते हैं, निवेश गतिविधियाँ। यह वह जगह है जहाँ आप लंबी अवधि की संपत्ति खरीदने के लिए इस्तेमाल की गई नकदी दिखाते हैं, जैसे कि यदि आप अधिक अलमारियाँ खरीदने या यहाँ तक कि अपनी किताबों की दुकान की एक नई शाखा खोलने का निर्णय लेते हैं। यह वह जगह भी है जहाँ आप संपत्ति बेचने से प्राप्त होने वाली नकदी को रिकॉर्ड करते हैं। उदाहरण के लिए, यदि आपने कुछ पुराने उपकरण बेचे हैं तो उस बिक्री से आपको जो पैसा मिलेगा वह यहाँ दिखाया जाएगा। रवि ने एक पल रुककर पूछा, तो यह मेरे व्यवसाय में बड़े बदलावों के बारे में है, है ना? शिक्षक ने सिर हिलाया। हाँ, ये आमतौर पर एक बार की या कभी-कभार होने वाली घटनाएँ हैं। वे दिखाते हैं कि आप अपने व्यवसाय के भविष्य में निवेश कर रहे हैं या नहीं। रवि का दिमाग यह सोचकर चकरा गया कि एक दिन उसकी किताबों की दुकान कैसे बढ़ेगी। और आखिरी रास्ते के बारे में क्या, सर? शिक्षक करीब आ गए, यह जानते हुए कि यह सब एक साथ लाने की कुंजी थी। आखिरी रास्ता है फाइनेंसिंग एक्टिविटीज। यह वह जगह है जहाँ आप अपने व्यवसाय को वित्त पोषित करने के तरीके से संबंधित नकदी को ट्रैक करते हैं। यदि आप अपनी किताबों की दुकान का विस्तार करने के लिए ऋण लेते हैं तो ऋण से प्राप्त नकदी यहाँ जाती है। इसी तरह जब आप उस ऋण को चुकाते हैं तो बाहर जाने वाली नकदी भी यहाँ दर्ज की जाती है। यदि आपका व्यवसाय लाभांश का भुगतान करने के लिए पर्याप्त रूप से विकसित हो गया है तो यह आपके द्वारा निवेशकों को वापस दिया गया पैसा भी दिखाता है। रवि का चेहरा समझ से चमक उठा। तो नकदी प्रवाह का विवरण मुझे दिखाता है कि मेरे व्यवसाय में पैसा कहाँ से आता है और कहाँ जा रहा है, ठीक है। चाहे वह रोजमर्रा की बिक्री से हो, बड़े निवेश से हो या ऋण से हो। शिक्षक गर्मजोशी से मुस्कुराए। यह सही है रवि, और सबसे अच्छी बात यह है कि इंड एस सात का उपयोग करके आप देख सकते हैं कि आपका व्यवसाय स्वस्थ है या नहीं। उदाहरण के लिए, भले ही आप लाभ कमा रहे हों, यदि आपकी परिचालन गतिविधियाँ पर्याप्त नकदी नहीं ला रही हैं, तो आपको अपने बिलों का भुगतान करने में कठिनाई हो सकती है।
यह विवरण आपको अपने व्यवसाय की नकदी स्थिति की बड़ी तस्वीर देखने में मदद करता है। रवि ने एक पल सोचा, फिर पूछा, लेकिन यह इतना महत्वपूर्ण क्यों है सर? टीचर ने सोच समझकर रवि की ओर देखा। कल्पना करो रवि, अगर आपकी किताबों की दुकान में स्टॉक और उपकरण जैसी चीज़ों के लिए बहुत सारा पैसा बंधा हो, लेकिन आपके कर्मचारियों को भुगतान करने या नई किताबें खरीदने के लिए बहुत कम नकदी हो, आप परेशानी में पड़ सकते हैं, भले ही कागज पर ऐसा लगे कि आपका व्यवसाय अच्छा चल रहा है। नकदी प्रवाह का विवरण यह सुनिश्चित करता है कि आप न केवल मुनाफे पर बल्कि नकदी प्रवाह पर भी ध्यान केंद्रित कर रहे हैं, जो आपके व्यवसाय को जीवित रखता है। टुकड़ों को एक साथ आते हुए महसूस करते हुए रवि मुस्कुराया। अब मैं समझ गया सर। इंड एस सात मुझे आने और जाने वाली सभी नकदी पर नज़र रखने में मदद करता है, जिससे यह सुनिश्चित हो जाता है कि मैं देख सकता हूँ कि मेरा व्यवसाय वास्तव में कैसा चल रहा है। अध्यापक ने रवि की पीठ थपथपाई। बहुत बढ़िया रवि। याद रखें, जैसे बाढ़ से बचने के लिए बारिश के पानी का ठीक से बहना जरूरी है, वैसे ही आपके व्यवसाय में नकदी का प्रबंधन भी अच्छे से होना चाहिए। इंड एस सात आपको यह देखने में मदद करता है कि आपकी नकदी कहाँ बह रही है, ताकि आपकी किताबों की दुकान बिना किसी आश्चर्य के फल फूल सके। रवि ने उस दिन यह स्पष्ट समझ के साथ कक्षा छोड़ी कि नकदी प्रवाह का विवरण कैसे काम करता है। अपने शिक्षक की अविश्वसनीय कहानी के लिए धन्यवाद, जिसने सबसे जटिल विचारों को भी सरल बना दिया। कृपया सूचनाएं प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएं। एक उज्ज्वल सुबह में रवि ने प्रत्याशा की भावना के साथ कक्षा में प्रवेश किया। आज का दिन विशेष था क्योंकि उनके शिक्षक, जो अपनी मंत्रमुग्ध कहानी कहने की क्षमताओं के लिए प्रसिद्ध थे, एक नए और दिलचस्प विषय को समझाने के लिए तैयार थे। इंड एज आठ, जो लेखांकन नीतियों, लेखांकन अनुमानों में परिवर्तन और त्रुटियों से संबंधित है। रवि की उत्सुक अभिव्यक्ति को देखते हुए शिक्षक ने गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ कक्षा का स्वागत किया। सुप्रभात सभी को। आज हम लेखांकन की दुनिया में एक यात्रा शुरू करने जा रहे हैं, बिल्कुल अलग-अलग रास्तों वाले जंगल में घूमने की तरह। प्रत्येक पथ एक व्यवसाय द्वारा लिए गए निर्णय का प्रतिनिधित्व करता है और यह हमारे द्वारा बताई गई वित्तीय कहानी को कैसे प्रभावित करता है।
रवि की जिज्ञासा बढ़ी। रास्तों से आपका क्या मतलब है, सर? शिक्षक ने उत्तर दिया, आइए कल्पना करें कि आप अपनी प्रिय किताबों की दुकान के मालिक हैं, रवि। जब आप निर्णय लेते हैं कि अपनी पुस्तकों की लागतों को कैसे रिकॉर्ड किया जाए या उनके मूल्य की गणना कैसे की जाए, तो आप अपनी लेखांकन नीतियाँ चुन रहे हैं। इंड एज आठ आपको इन विकल्पों को समझने में मदद करता है और यदि आप उन्हें बदलने का निर्णय लेते हैं या यदि आप कोई गलती करते हैं तो क्या होता है। रवि ने उत्सुकतावश सिर हिलाया। तो ये लेखांकन नीतियाँ क्या हैं? शिक्षक ने आगे कहा, लेखा नीतियाँ आपके व्यवसाय के लिए निर्धारित नियमों की तरह हैं। वे आपको अपने लेन देन को रिकॉर्ड करने के तरीके के बारे में मार्गदर्शन करते हैं। उदाहरण के लिए, आप फर्स्ट इन फर्स्ट आउट पद्धति का उपयोग करके अपनी इन्वेंट्री की लागत रिकॉर्ड करने का निर्णय ले सकते हैं, जिसका अर्थ है कि आप सबसे पुरानी किताबें पहले बेचते हैं। यह विकल्प दर्शाता है कि आप वित्तीय रूप से अपने व्यवसाय का प्रतिनिधित्व कैसे करना चाहते हैं। रवि ने एक पल के लिए इस बारे में सोचा। तो मेरी पसंद का तरीका मेरे वित्तीय विवरणों के स्वरूप को प्रभावित कर सकता है। बिल्कुल, शिक्षक ने कहा। विभिन्न लेखांकन नीतियाँ अलग-अलग वित्तीय परिणामों को जन्म दे सकती हैं। इसलिए इंड एज आठ के लिए आवश्यक है कि आप अपनी नीतियों में सुसंगत रहें ताकि आपके वित्तीय विवरण समय के साथ तुलनीय बने रहें। यदि आप अपनी लेखांकन नीति को बदलने का निर्णय लेते हैं तो आपको अपने विवरणों में परिवर्तन के कारणों और प्रभावों का खुलासा करना होगा। रवि की भौहें सोच में पड़ गईं। क्या होगा यदि मुझे एहसास हो कि मुझे पहले लगाए गए अनुमान को बदलने की ज़रूरत है? उदाहरण के लिए, यदि मैंने शुरू में अनुमान लगाया था कि वर्ष के दौरान एक निश्चित संख्या में किताबें बिकेंगी, लेकिन बाद में मुझे पता चलता है कि मैंने गलती की है। रवि के व्यावहारिक प्रश्न की सराहना करते हुए शिक्षक मुस्कुराए। आह, यही वह जगह है जहाँ लेखांकन अनुमानों में परिवर्तन लागू होते हैं। ये परिवर्तन व्यवसाय की स्वाभाविक प्रक्रिया का हिस्सा हैं। कभी-कभी आप नई जानकारी एकत्र करते हैं या महसूस करते हैं कि आपके पिछले अनुमान सटीक नहीं थे। आपके मामले में, यदि आपने शुरू में अनुमान लगाया था कि किसी लोकप्रिय पुस्तक की 200 प्रतियां बिकेंगी, लेकिन बाद में पता चलता है कि मांग कम है, तो आपको अपने अनुमान को तदनुसार समायोजित करने की आवश्यकता हो सकती है।
रवि ने लचीलेपन के महत्व को समझते हुए सिर हिलाया। तो जब मैं अनुमान बदलता हूँ तो मुझे इसे अपने वित्तीय विवरणों में भी प्रतिबिंबित करना होगा। बिल्कुल, रवि शिक्षक ने कहा। लेकिन यहाँ कुंजी यह है, लेखांकन अनुमानों में बदलाव के लिए पूर्वव्यापी समायोजन की आवश्यकता नहीं होती है। इसके बजाय आप आगे बढ़ते हुए नया अनुमान लागू करते हैं। इसका मतलब है कि आप अपने रिकॉर्ड अपडेट करते हैं, लेकिन पिछले विवरण नहीं बदलते। रवि को इस जानकारी को समझने में थोड़ा समय लगा। और त्रुटियों के बारे में क्या, सर? यदि मैं अपने हिसाब किताब में कोई गलती करूँ तो क्या होगा? शिक्षक की अभिव्यक्ति और अधिक गंभीर हो गई। अच्छा सवाल है, रवि। त्रुटियाँ विभिन्न कारणों से हो सकती हैं, चाहे गणितीय गलतियों से, भूल से या तथ्यों की गलतफहमी से। यदि आपको अपने वित्तीय विवरणों में कोई त्रुटि मिलती है तो इंड एस आठ के अनुसार आपको इसे ठीक करना होगा। यदि त्रुटि महत्वपूर्ण है, यानी यह आपकी वित्तीय स्थिति को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित करती है, तो आपको अपने पिछले वित्तीय विवरणों को दोबारा बताना होगा और त्रुटि की प्रकृति का खुलासा करना होगा। रवि की आंखें चौड़ी हो गईं। तो अगर मैंने पिछले साल गलती से अपनी बिक्री बहुत अधिक दर्ज कर ली तो मुझे वापस जाकर उसे ठीक करना होगा। शिक्षक ने सिर हिलाया। हाँ, और इसके बारे में पारदर्शी होना महत्वपूर्ण है। त्रुटियों को सुधारकर और आवश्यकता पड़ने पर अनुमान बदलकर आप अपनी वित्तीय रिपोर्टिंग की अखंडता को बनाए रखते हैं। यह आपके किताबों की दुकान की सटीक वित्तीय तस्वीर प्रदान करने की आपकी प्रतिबद्धता को दर्शाता है। रवि मुस्कुराया, प्रबुद्ध महसूस कर रहा था। तो इंड एज आठ मुझे अपने लेखांकन के लिए सही नियम निर्धारित करने, नई चीजें सीखने पर समायोजन करने और गलतियों को सुधारने में मदद करता है ताकि मेरी वित्तीय कहानी सच्ची और स्पष्ट रहे। बिल्कुल, रवि शिक्षक गर्व से झूम उठे। आपने इसे पूरी तरह से समझ लिया है। जिस तरह एक अच्छी कहानी सटीक और सम्मोहक होनी चाहिए, उसी तरह आपके वित्तीय विवरणों में आपके व्यवसाय की वास्तविक स्थिति प्रतिबिंबित होनी चाहिए। ईमानदारी का यह सिद्धांत ही आपकी किताबों की दुकान की कहानी को विश्वसनीय और भरोसेमंद बनाए रखता है।
जैसे ही रवि उस दिन कक्षा से बाहर निकला, उसने इंड एस आठ के बारे में ज्ञान से सशक्त महसूस किया। उसे एहसास हुआ कि लेखांकन की दुनिया केवल संख्याओं के बारे में नहीं है, यह एक ऐसी कहानी बताने के बारे में था जो मायने रखती थी, जो उसकी किताबों की दुकान को उज्जवल भविष्य की ओर ले जा सकती थी। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक धूप भरी दोपहर में रवि ने कक्षा में प्रवेश किया, अपने प्रिय शिक्षक से एक और आकर्षक पाठ के लिए उत्साहित होकर, जो अपनी कहानी कहने की प्रतिभा के लिए जाना जाता है। आज का विषय इंड एज दस था, जो रिपोर्टिंग अवधि के बाद की घटनाओं पर केंद्रित है। अपनी सीट पर बैठते ही रवि अपनी उत्सुकता पर काबू नहीं रख सका। शिक्षक ने गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ शुरुआत की, सभी को शुभ दोपहर। आज हम उन घटनाओं की अवधारणा का पता लगाने जा रहे हैं जो रिपोर्टिंग अवधि के बाद, लेकिन वित्तीय विवरणों को अंतिम रूप देने से पहले घटित होती हैं। कल्पना कीजिए रवि, आप अपनी प्रिय किताबों की दुकान के मालिक हैं। आपने अभी-अभी वर्ष के लिए अपना वित्तीय विवरण पूरा किया है, लेकिन तभी आपको कुछ आश्चर्यजनक समाचार सुनने को मिलते हैं। आइए जानें कि यह खबर आपकी वित्तीय कहानी को कैसे प्रभावित कर सकती है। रवि सीखने के लिए उत्सुक होकर आगे की ओर झुक गया। कैसी खबर, सर? शिक्षक ने आगे कहा, मान लीजिए कि यह मार्च का अंत है और आपने वित्तीय वर्ष के लिए अपने खाते बंद कर दिए हैं। जब आप अपने आपूर्तिकर्ता से कॉल प्राप्त करते हैं तो आप अपना वित्तीय विवरण बैंक को भेजने वाले होते हैं। वे आपको सूचित करते हैं कि दुर्लभ पुस्तकों की खेप, जिसका आप बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, अप्रत्याशित परिस्थितियों के कारण विलंबित हो गई है। शिपमेंट अब मई में आने वाला है। रवि ने भी साथ-साथ चलते हुए सिर हिलाया। इससे मेरे वित्तीय विवरण पर क्या प्रभाव पड़ेगा, सर? उत्कृष्ट प्रश्न, रवि, शिक्षक ने उत्तर दिया। इंड एज दस के अनुसार आपको यह आकलन करने की आवश्यकता है कि क्या यह घटना आपकी रिपोर्टिंग अवधि के अंत में मौजूद स्थितियों के बारे में नई जानकारी प्रदान करती है। इस मामले में चूंकि शिपमेंट मार्च में आना था, इसलिए आपको इस बात पर विचार करना चाहिए कि क्या आपको अपने वित्तीय विवरणों में किसी प्रभाव को पहचानना चाहिए। यदि देरी का मतलब है कि आप बिक्री का एक महत्वपूर्ण अवसर चूक जाएँगे, तो आपको उस तथ्य का खुलासा करने की आवश्यकता हो सकती है, भले ही इससे आपके वित्तीय विवरणों में संख्याएँ न बदलें।
रवि ने एक क्षण सोचा। तो मुझे यह तय करना होगा कि इस जानकारी को शामिल करना है या नहीं। बिल्कुल, शिक्षक ने उत्साह से कहा। विचार करने के लिए दो प्रकार की घटनाएँ हैं। पहले समायोजन की घटनाएँ हैं, जो रिपोर्टिंग तिथि पर मौजूद स्थितियों के बारे में नई जानकारी प्रदान करती हैं। उदाहरण के लिए, यदि आपको पता चलता है कि किसी ग्राहक ने रिपोर्टिंग अवधि के बाद दोषों के कारण एक बड़ा ऑर्डर लौटा दिया है, तो यह एक समायोजन घटना होगी और रिटर्न को प्रतिबिंबित करने के लिए आपको अपने वित्तीय विवरण अपडेट करने की आवश्यकता होगी। रवि की आँखें समझ से चौड़ी हो गईं। और दूसरे प्रकार की घटना के बारे में क्या? रवि की सगाई से प्रसन्न होकर शिक्षक मुस्कुराए। दूसरा प्रकार गैरसमायोजित घटनाएँ हैं। ये वे घटनाएँ हैं जो रिपोर्टिंग अवधि के बाद घटित होती हैं, लेकिन रिपोर्टिंग तिथि से पहले मौजूद स्थितियों के बारे में नई जानकारी प्रदान नहीं करती हैं। उदाहरण के लिए, यदि अप्रैल में आपकी किताबों की दुकान में भीषण आग लग जाती है, तो यह एक गैरसमायोजित घटना होगी। हालाँकि यह महत्वपूर्ण है और आपके भविष्य के कार्यों को प्रभावित कर सकता है, लेकिन इससे 31 मार्च तक की वित्तीय स्थिति में कोई बदलाव नहीं आएगा। आप इसे अपने वित्तीय विवरणों के नोट्स में प्रकट करेंगे, लेकिन आप आंकड़ों को समायोजित नहीं करेंगे। रवि ने एक पल के लिए इस पर विचार किया। तो अगर रिपोर्टिंग अवधि के बाद कुछ महत्वपूर्ण घटित होता है, तो मुझे यह निर्धारित करने की ज़रूरत है कि क्या यह अतीत को प्रभावित करता है या सिर्फ भविष्य को प्रभावित करता है। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने उत्तर दिया। उसकी आँखें अनुमोदन से चमक रही थीं। इंड एस दस के अनुसार आपको महत्वपूर्ण गैरसमायोजित घटनाओं का खुलासा करना होगा ताकि आपके वित्तीय विवरणों के उपयोगकर्ताओं को आपके व्यवसाय के आगे बढ़ने पर संभावित प्रभावों के बारे में पता चल सके। रवि ने और अधिक जानने की उत्सुकता से फिर से अपना हाथ उठाया। यदि मैं किसी महत्वपूर्ण घटना का उल्लेख करना भूल जाऊँ तो क्या होगा? शिक्षक की अभिव्यक्ति गंभीर हो गई। यदि आप रिपोर्टिंग अवधि के बाद महत्वपूर्ण घटनाओं का खुलासा करने में विफल रहते हैं, तो यह आपके वित्तीय विवरणों के उपयोगकर्ताओं को गुमराह कर सकता है। यही कारण है कि रिपोर्टिंग तिथि के बाद होने वाली सभी घटनाओं का आकलन करने और यह निर्धारित करने में मेहनती होना महत्वपूर्ण है कि उन्हें समायोजित किया जाना चाहिए या खुलासा किया जाना चाहिए। पारदर्शिता आपके निवेशकों और ग्राहकों के साथ विश्वास बनाए रखने की कुंजी है।
रवि मुस्कुराया, प्रबुद्ध महसूस कर रहा था। तो इंड एज दस मुझे उन घटनाओं पर नज़र रखने में मदद करता है जो मेरी किताबों की दुकान को प्रभावित कर सकती हैं, यह सुनिश्चित करते हुए कि मैं अपने व्यवसाय की सच्ची तस्वीर प्रदान करने के लिए सभी आवश्यक जानकारी साझा करूँ। बिल्कुल, शिक्षक ने गर्व से कहा। याद रखें, एक सम्मोहक कहानी की तरह विवरण मायने रखते हैं। रिपोर्टिंग अवधि के बाद होने वाली घटनाएँ आपके व्यवसाय की कहानी बदल सकती हैं और आपके वित्तीय विवरण पढ़ने वालों के निर्णयों को प्रभावित कर सकती हैं। जैसे ही रवि उस दिन कक्षा से बाहर निकला, उसने इंड एस दस की गहरी समझ के साथ खुद को सशक्त महसूस किया। उसे एहसास हुआ कि लेखांकन केवल संख्याओं के बारे में नहीं है, यह उसकी किताबों की दुकान के बारे में एक संपूर्ण और ईमानदार कहानी बताने के बारे में था, जो चुनौतियों और अवसरों दोनों के माध्यम से उसका मार्गदर्शन कर सके। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक तेज दोपहर में रवि अपने प्रसिद्ध शिक्षक के एक और मनोरम पाठ में गोता लगाने के लिए तैयार होकर कक्षा में चला गया। आज विषय था इंड एस बारह, जो आयकर को कवर करता है। रवि यह जानने के लिए उत्सुक थे कि यह महत्वपूर्ण विषय उनके शिक्षक की अनूठी कहानी कहने की शैली में कैसे सामने आएगा। जैसे ही शिक्षक कमरे में दाखिल हुए, उन्होंने गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम आयकर की दुनिया का पता लगाने जा रहे हैं, जो किसी व्यवसाय के प्रबंधन का एक महत्वपूर्ण पहलू है। कल्पना कीजिए रवि कि आप अपनी पसंदीदा किताबों की दुकान चला रहे हैं और आइए देखें कि आयकर आपकी वित्तीय यात्रा में कैसे भूमिका निभाता है। रवि उत्सुकता से झुक गया। आपका क्या मतलब है सर? शिक्षक ने आगे कहा, मान लीजिए कि एक साल की कड़ी मेहनत के बाद आपकी किताबों की दुकान ने लाभ कमाया है। आपने कई किताबें बेची हैं और आपके वित्तीय रिकॉर्ड अच्छी आय दर्शाते हैं। हालाँकि इसका मतलब यह भी है कि आपको अपने कर दायित्वों पर विचार करना होगा। इंडस्ट्रीज एस बारह के अनुसार आपको अपने वर्तमान बकाया कर और किसी भी स्थगित कर देनदारियों दोनों का हिसाब देना होगा। रवि की जिज्ञासा बढ़ी। मौजूदा टैक्स क्या है सर? शिक्षक ने समझाया, वर्तमान कर आपके कर योग्य लाभ के आधार पर चालू वर्ष के लिए आपके द्वारा देय आयकर की राशि है। यह आपकी कर योग्य आय पर सरकार द्वारा निर्धारित कर दर को लागू करके निर्धारित किया जाता है।
इसलिए यदि आपकी किताबों की दुकान ने 10 लाख रुपए का लाभ कमाया है और कर की दर 25 प्रतिशत है तो आपको उस वर्ष के लिए दो लाख पचास हजार रुपए का कर देना होगा। इस जानकारी को संसाधित करते समय रवि की आँखें चौड़ी हो गईं। तो मुझे वह पैसा करों के लिए अलग रखना होगा। बिल्कुल, शिक्षक ने उत्साहपूर्वक उत्तर दिया। हालाँकि आयकर लेखांकन यहीं समाप्त नहीं होता है। हमें स्थगित करों के बारे में भी सोचना होगा। यह अवधारणा स्वीकार करती है कि कभी-कभी लेखांकन लाभ की गणना कैसे की जाती है और कर योग्य लाभ की गणना कैसे की जाती है, इसके बीच अस्थायी अंतर होते हैं। रवि ने अपनी भौहें सिकोड़ लीं। अस्थायी मतभेदों से आपका क्या तात्पर्य है? शिक्षक ने आगे कहा, मान लीजिए कि आपने अपनी किताबों की दुकान के लिए पाँच लाख रुपए में नई अलमारियाँ खरीदी। लेखांकन उद्देश्यों के लिए आप इस लागत को मूल्यह्रास के रूप में पाँच वर्षों में फैला सकते हैं। लेकिन कर उद्देश्यों के लिए सरकार आपको उस वर्ष की पूरी लागत में कटौती करने की अनुमति दे सकती है जिस वर्ष आपने उन्हें खरीदा था। यह आपके लेखांकन लाभ और कर योग्य लाभ के बीच अंतर पैदा करता है। यह अंतर उस चीज की ओर ले जाता है जिसे हम आस्थगित कर परिसंपत्ति या देनदारी कहते हैं। रवि को समझ आने लगा था। तो अगर मैं अभी पूरी लागत काट सकता हूँ तो मैं इस वर्ष उतना कर नहीं चुकाऊँगा, लेकिन भविष्य में जब मेरी कटौती कम हो जाएगी तो मुझे और अधिक कर देना होगा। सही, शिक्षक ने कहा। यदि आप अभी अधिक कटौती कर सकते हैं तो इसका मतलब है कि आप अब कम कर का भुगतान करेंगे, जिससे कटौती कम होने पर भविष्य के लिए स्थगित कर देनदारी बनेगी। इसके विपरीत, यदि आपने कर परिसंपत्तियों को स्थगित कर दिया है तो इसका मतलब है कि आप भविष्य में कम कर का भुगतान करेंगे। रवि ने अवधारणा को समझते हुए सिर हिलाया। तो यह समय के साथ मेरे कर भुगतान को संतुलित करने जैसा है। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने उत्तर दिया। इंड एस बारह आपको इन स्थगित करों को पहचानने में मदद करता है ताकि आपके वित्तीय विवरण आपके कर दायित्वों की अधिक सटीक तस्वीर दर्शा सकें। यह सुनिश्चित करता है कि आप न केवल वर्तमान कर पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं, बल्कि आने वाले कर के लिए भी तैयार हैं।
रवि ने दूसरे प्रश्न के साथ हाथ उठाया। यदि मैं अपनी कर गणना में कोई गलती करूँ तो क्या होगा? शिक्षक की अभिव्यक्ति गंभीर हो गई। यह एक महत्वपूर्ण बिंदु है, रवि। यदि आप अपनी आयकर देनदारियों या स्थगित करों को पहचानने में गलती करते हैं तो इसके महत्वपूर्ण परिणाम हो सकते हैं। यह आपके वित्तीय विवरणों को प्रभावित कर सकता है और उपयोगकर्ताओं को आपके व्यवसाय की वित्तीय स्थिति के बारे में गुमराह कर सकता है। पारदर्शिता और सटीकता महत्वपूर्ण हैं। रवि मुस्कुराया, प्रबुद्ध महसूस कर रहा था। तो इंड एस बारह मुझे अपने कर दायित्वों पर नज़र रखने में मदद करता है और यह सुनिश्चित करता है कि मैं वर्तमान और भविष्य के कर प्रभावों का सटीक हिसाब रखता हूँ, है ना? बिल्कुल, शिक्षक गर्व से झूम उठे। ठीक उसी तरह जैसे एक अच्छी तरह से गढ़ी गई कहानी में हर विवरण मायने रखता है। आयकर को समझकर आप यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपकी किताबों की दुकान वित्तीय रूप से स्वस्थ और नियमों के अनुरूप बनी रहे। जैसे ही रवि उस दिन कक्षा से बाहर निकला, उसने इंड एस बारह की स्पष्ट समझ के साथ सशक्त महसूस किया। उसे एहसास हुआ कि आयकर का प्रबंधन केवल संख्याओं के बारे में नहीं था, यह उनकी किताबों की दुकान को एक सफल भविष्य के लिए तैयार करने, वर्तमान दायित्वों को भविष्य की जिम्मेदारियों के साथ संतुलित करने और उनकी वित्तीय कहानी में एक भरोसेमंद कहानी सुनिश्चित करने के बारे में था। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक उज्ज्वल और धूप वाली सुबह रवि कक्षा में चला गया, अपने असाधारण शिक्षक से एक और पाठ के लिए उत्साह से भरा हुआ, जो हर विषय में आकर्षक कहानियाँ बुनने के लिए प्रसिद्ध था। आज का विषय इंड एस सोलह था, जो संपत्ति, संयंत्र और उपकरण पर केंद्रित था। रवि यह देखने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक इस अवधारणा को कैसे जीवन में लाएँगे। जैसे ही शिक्षक कमरे में दाखिल हुए, उन्होंने उत्साह के साथ छात्रों का स्वागत किया। सुप्रभात सभी को। आज हम संपत्ति, संयंत्र और उपकरण, या जैसा कि हम इसे अक्सर कहते हैं, पीपी की आकर्षक दुनिया का पता लगाने जा रहे हैं। कल्पना कीजिए रवि कि आप अपनी खुद की किताबों की दुकान के गौरवान्वित मालिक हैं।
आइए यह समझने के लिए एक यात्रा शुरू करें कि आपके व्यवसाय को फलने फूलने में मदद करने वाली भौतिक संपत्तियों का हिसाब कैसे दिया जाए। रवि उत्सुकतावश अपनी सीट पर बैठ गया। संपत्ति, संयंत्र और उपकरण से आपका क्या तात्पर्य है, श्रीमान? रवि की जिज्ञासा को समझकर शिक्षक मुस्कुराए। बहुत बढ़िया सवाल, रवि। संपत्ति, संयंत्र और उपकरण वे मूर्त संपत्तियाँ हैं जिनका उपयोग आप आय उत्पन्न करने के लिए अपने व्यवसाय संचालन में करते हैं। इनमें आपकी किताबों की दुकान की इमारत, किताबों से भरी अलमारियाँ, इन्वेंट्री प्रबंधन के लिए आपके द्वारा उपयोग किए जाने वाले कंप्यूटर और यहाँ तक कि फर्नीचर जहाँ ग्राहक बैठते हैं, शामिल हो सकते हैं। मूलतः ये वे परिसंपत्तियाँ हैं जिनका उपयोगी जीवन एक से अधिक लेखांकन अवधि का होता है। रवि ने सिर हिलाया और तस्वीर देखने लगा। तो मैं इन परिसंपत्तियों का हिसाब कैसे दूँ? शिक्षक ने आगे कहा, इंड एएस सोलह के तहत पहला कदम अधिग्रहण के समय इन संपत्तियों की लागत को पहचानना है। उदाहरण के लिए, यदि आप अपनी किताबों की दुकान के लिए एक इमारत खरीदते हैं तो लागत में न केवल खरीद मूल्य बल्कि कोई भी संबंधित खर्च जैसे कानूनी शुल्क, कर और स्थापना लागत भी शामिल है। यह कुल राशि आपकी संपत्ति का प्रारंभिक मूल्य बन जाती है। रवि ने हाथ उठाया। और उसके बाद क्या होता है सर? उत्कृष्ट प्रश्न रवि, शिक्षक ने सगाई से प्रसन्न होकर उत्तर दिया। एक बार जब आप लागत पहचान लेते हैं तो आपको यह विचार करने की आवश्यकता है कि परिसंपत्ति को उसके उपयोगी जीवन के दौरान कैसे मापा जाए। दो प्राथमिक विधियाँ हैं, लागत मॉडल और पुनर्मूल्यांकन मॉडल। लागत मॉडल के साथ आप परिसंपत्ति को किसी भी संचित मूल्यह्रास को घटाकर उसकी लागत पर ले जाना जारी रखते हैं। मूल्यह्रास यह है कि आप परिसंपत्ति की लागत को उसके उपयोगी जीवन के दौरान कैसे आवंटित करते हैं, जो आपके उपयोग के दौरान उसके टूट-फूट के अनुभवों को दर्शाता है। रवि ने एक क्षण सोचा। तो अगर मैं पचास हजार रुपये में एक शेल्फ खरीदता हूँ और इसका उपयोगी जीवन दस साल है, तो मैं उस समय के दौरान इसका मूल्यह्रास कर दूँगा। बिल्कुल, शिक्षक ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया। इस मामले में आप उस लागत के एक हिस्से को प्रत्येक वर्ष व्यय के रूप में पहचानेंगे। हालाँकि यदि आप पुनर्मूल्यांकन मॉडल चुनते हैं तो आप समय-समय पर परिसंपत्ति की वहन राशि को उसके उचित मूल्य पर समायोजित कर सकते हैं।
इसका मतलब यह है कि यदि आपकी इमारत का मूल्य बढ़ता है तो आप अपनी संपत्ति के वास्तविक मूल्य को दर्शाते हुए अपनी बैलेंस शीट पर इसका मूल्य बढ़ा सकते हैं। रवि मोहित हो गया। तो मेरे पास यह विकल्प है कि मैं अपनी परिसंपत्तियों का हिसाब कैसे लगाऊं, इस आधार पर कि मैं उनके मूल्य का प्रतिनिधित्व कैसे करना चाहता हूं। सही है रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। लेकिन याद रखें, चाहे आप कोई भी तरीका चुनें, तुलनीयता सुनिश्चित करने के लिए आपको इसे लगातार समान संपत्तियों पर लागू करना होगा। यह पारदर्शी वित्तीय रिपोर्टिंग की कुंजी है। रवि ने एक और सवाल उठाया, मरम्मत और सुधार के बारे में क्या? मैं उन्हें कैसे संभालूं? बहुत बढ़िया सवाल, शिक्षक ने उत्साहपूर्वक उत्तर दिया। यदि आप अपनी संपत्तियों को बनाए रखने या मरम्मत करने के लिए लागत उठाते हैं तो उन खर्चों को आम तौर पर लाभ या हानि के रूप में लिया जाता है। हालाँकि यदि आप महत्वपूर्ण सुधार करते हैं जो परिसंपत्ति के मूल्य को बढ़ाते हैं या उसके उपयोगी जीवन को बढ़ाते हैं, तो आप उन लागतों का पूंजीकरण कर सकते हैं, जिसका अर्थ है कि आप उन्हें परिसंपत्ति की वहन राशि में जोड़ सकते हैं। रवि ने सोच समझकर सिर हिलाया। तो अगर मैं अपनी किताबों की दुकान की प्रकाश व्यवस्था को अपग्रेड करता हूं, तो मुझे यह तय करना होगा कि क्या यह एक साधारण मरम्मत है या सुधार है। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। अब निपटान के बारे में बात करते हैं। जब आप किसी परिसंपत्ति को बेचने या सेवानिवृत्त करने का निर्णय लेते हैं, तो आपको इसे अपनी पुस्तकों से हटाना होगा। यदि आप कई वर्षों तक उपयोग करने के बाद किसी शेल्फ को बीस हजार रुपये में बेचते हैं, तो आपको बिक्री के समय इसकी वहन राशि पर विचार करना चाहिए और निपटान पर किसी भी लाभ या हानि को पहचानना चाहिए। रवि मुस्कुराया, प्रबुद्ध महसूस कर रहा था। तो इंड एस सोलह मुझे यह समझने में मदद करता है कि मैं अपनी किताबों की दुकान में उपयोग की जाने वाली सभी भौतिक संपत्तियों का हिसाब कैसे रखूं, खरीदारी से लेकर मूल्य मापने और यहाँ तक कि उनके निपटान तक। सही। बिल्कुल, शिक्षक गर्व से झूम उठे। जैसे हर कहानी की शुरुआत, मध्य और अंत होता है, संपत्ति, संयंत्र और उपकरण के साथ आपकी वित्तीय यात्रा में व्यवसाय की दुनिया में प्रवेश करते समय अपनी संपत्ति को पहचानना, मापना और अंततः उसका निपटान करना शामिल होता है।
जैसे ही रवि उस दिन कक्षा से बाहर निकला, उसे इंडस्ट्रीज 16 की गहरी समझ के साथ सशक्त महसूस हुआ। उसने महसूस किया कि संपत्ति, संयंत्र और उपकरण का प्रबंधन केवल संख्याओं के बारे में नहीं था, यह उन परिसंपत्तियों को रणनीतिक रूप से संभालने के बारे में था जो भविष्य में उनकी किताबों की दुकान को फलने फूलने और बढ़ने में मदद करेगी। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक बरसात की दोपहर में रवि अपने प्रिय शिक्षक से एक और आकर्षक पाठ लेने के लिए तैयार होकर कक्षा में आया, जो जटिल विषयों को मनोरम कहानियों में बदलने के लिए जाना जाता है। आज का विषय इंड एस सत्रह था, जो लीज से संबंधित था, एक अवधारणा जिसे जल्द ही इंड एस 116 द्वारा प्रतिस्थापित किया जाएगा। रवि यह जानने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक इस विषय को कैसे जीवंत बनाएँगे। जैसे ही शिक्षक कमरे में दाखिल हुए, उन्होंने उत्साह के साथ छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम पट्टों की दुनिया का पता लगाने जा रहे हैं, जो व्यापार के क्षेत्र में महत्वपूर्ण समझौते हैं। आइए कल्पना करें कि आप, रवि, अपनी खुद की किताबों की दुकान के गौरवान्वित मालिक हैं। यह कहानी हमें यह समझने में मदद करेगी कि पट्टे कैसे काम करते हैं और वे क्यों मायने रखते हैं। रवि उत्सुक होकर अपनी सीट पर बैठ गया। पट्टा क्या है, श्रीमान? रवि की सीखने की उत्सुकता को महसूस करते हुए शिक्षक मुस्कुराए। पट्टा अनिवार्य रूप से दो पक्षों के बीच एक अनुबंध है, पट्टादाता, जो एक संपत्ति का मालिक है, और पट्टेदार, जो उस संपत्ति का उपयोग करने के लिए भुगतान करता है। आपके मामले में, यदि आप भवन खरीदने के बजाय किराए की जगह पर अपनी किताबों की दुकान खोलने का निर्णय लेते हैं, तो आप पट्टेदार होंगे और मकान मालिक पट्टादाता होगा। रवि ने अवधारणा को समझना शुरू करते हुए सिर हिलाया। तो अगर मैं अपनी किताबों की दुकान के लिए जगह किराए पर लेना चाहता हूँ, तो मुझे लीज समझौते पर हस्ताक्षर करना होगा। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। यह समझौता आपके पट्टे की शर्तों को रेखांकित करता है, जिसमें अवधि, किराए का भुगतान और संपत्ति के संबंध में आपकी कोई भी जिम्मेदारियाँ शामिल हैं। इंडस्ट्रीज ए सत्रह के तहत आप पट्टों को परिचालन पट्टों या वित्त पट्टों के रूप में वर्गीकृत करेंगे। रवि ने उत्सुकतावश अपना हाथ उठाया। दोनों में क्या अंतर है, सर? बहुत अच्छा सवाल है, रवि, शिक्षक ने उत्तर दिया। ऑपरेटिंग लीज एक ऐसा पट्टा है जो परिसंपत्ति के स्वामित्व के सभी जोखिमों और पुरस्कारों को पर्याप्त रूप से स्थानांतरित नहीं करता है।
उदाहरण के लिए, यदि आप अपनी किताबों की दुकान के लिए किसी भवन को खरीदने के किसी विकल्प के बिना कुछ वर्षों के लिए किराए पर लेते हैं, तो इसे एक परिचालन पट्टा माना जाएगा। इस मामले में आप अपने आय विवरण में पट्टे के भुगतान को एक व्यय के रूप में पहचानेंगे। रवि को समझ आने लगा था। और वित्त पट्टे के बारे में क्या? अच्छा अवलोकन, शिक्षक ने कहा। दूसरी ओर एक वित्त पट्टा परिसंपत्ति से जुड़े सभी जोखिमों और पुरस्कारों को पट्टेदार को हस्तांतरित करता है। यदि आप अपनी किताबों की दुकान के लिए एक डिलीवरी वाहन को पट्टे की अवधि के अंत में खरीदने के विकल्प के साथ पट्टे पर लेते हैं, तो इसे वित्त पट्टे के रूप में वर्गीकृत किया जाएगा। इस परिदृश्य में आप अपनी बैलेंस शीट पर परिसंपत्ति और देनदारी को पहचानेंगे, जो पट्टे पर दी गई संपत्ति के मूल्य और पट्टे का भुगतान करने के आपके दायित्व को दर्शाती है। रवि की आंखें समझ से चौड़ी हो गईं। तो एक वित्त पट्टे के साथ मैं पट्टे पर दी गई संपत्ति के साथ ऐसा व्यवहार करता हूं जैसे यह मेरी अपनी है। बिल्कुल, शिक्षक मुस्कुराए। आप परिसंपत्ति के उपयोगी जीवन पर उसका मूल्यह्रास भी करेंगे और पट्टे की देनदारी पर ब्याज व्यय को भी पहचानेंगे। यह दृष्टिकोण आपकी वित्तीय स्थिति का अधिक व्यापक दृष्टिकोण प्रदान करता है। रवि ने एक और सवाल उठाया, क्या होगा अगर मेरी लीज की शर्तें बदल जाती हैं या अगर मैं लीज को जल्दी खत्म करने का फैसला करता हूँ? उत्कृष्ट पूछताछ, रवि, शिक्षक ने उत्तर दिया। इंड एस सत्रह के अनुसार आपको नियमित रूप से अपने पट्टे की शर्तों का आकलन करना होगा। यदि परिवर्तन होते हैं तो आपको यह पुनर्मूल्यांकन करने की आवश्यकता हो सकती है कि आप पट्टे के लिए कैसे खाते हैं। इसमें यह निर्धारित करना शामिल है कि क्या किसी पुनर्मूल्यांकन के परिणामस्वरूप आपकी लीज देनदारी या संपत्ति में संशोधन होता है। पट्टे की शीघ्र समाप्ति के परिणामस्वरूप किसी भी दंड को व्यय के रूप में मान्यता दी जा सकती है। रवि ने जानकारी संसाधित करते हुए सिर हिलाया। इसलिए मुझे अपने पट्टा समझौतों और उनकी शर्तों पर कायम रहना होगा। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। प्रभावी वित्तीय प्रबंधन के लिए पट्टों को समझना महत्वपूर्ण है। यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि ये समझौते आपके वित्तीय विवरणों और समग्र व्यावसायिक रणनीति को कैसे प्रभावित करते हैं।
शिक्षक ने आगे बढ़ने से पहले एक पल के लिए रुककर कहा, अब जबकि इंड एस सत्रह पट्टों के लिए लेखांकन के लिए एक रूपरेखा प्रदान करता है, यह ध्यान रखना आवश्यक है कि इसे इंड एस 116 द्वारा प्रतिस्थापित किया गया है, जो पट्टे की देनदारियों और अधिकार के संबंध में नई अवधारणाओं का परिचय देता है। संपत्ति का उपयोग करें। इंडस्ट्रीज एस 116 के तहत लगभग सभी पट्टे बैलेंस शीट पर दर्ज किए जाते हैं, जिससे कंपनी के वित्तीय दायित्वों की स्पष्ट तस्वीर मिलती है। रवि की जिज्ञासा और गहरी हो गई। तो इंडस्ट्रीज एस 116 हमारे पट्टों को संभालने के तरीके को बदल देता है। वास्तव में, रवि शिक्षक ने उत्साह से उत्तर दिया। यह केवल पट्टे के भुगतान के बजाय किसी परिसंपत्ति का उपयोग करने के अधिकार पर केंद्रित है। यह बदलाव आपके बुकस्टोर जैसे व्यवसायों को उनकी वित्तीय स्थिति के बारे में अधिक सटीक दृष्टिकोण प्रस्तुत करने में मदद करता है। जैसे ही पाठ समाप्त हुआ, रवि ने इंड एस सत्रह और इसके उत्तराधिकारी इंड एस 116 की बेहतर समझ के साथ सशक्त महसूस करते हुए कक्षा छोड़ दी। उन्होंने महसूस किया कि पट्टों का प्रबंधन केवल समझौतों के बारे में नहीं था, यह रणनीतिक रूप से परिसंपत्तियों और देनदारियों को संभालने के बारे में था जो उसकी किताबों की दुकान के भविष्य को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित कर सकता था। पट्टों को समझने से वह सूचित निर्णय लेने और आत्मविश्वास के साथ व्यापार की दुनिया में आगे बढ़ने में सक्षम होंगे। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक उज्ज्वल हर्षित दिन पर रवि ने कक्षा में प्रवेश किया, अपने प्रिय शिक्षक से एक और आकर्षक पाठ के लिए उत्साह से भरा हुआ, जिसमें जटिल अवधारणाओं को मनोरम कथाओं में बदलने की क्षमता थी। आज फोकस इंड एज 19 पर था, जो कर्मचारी लाभों को संबोधित करता है। रवि यह जानने के लिए उत्साहित थे कि यह महत्वपूर्ण विषय कहानी के प्रारूप में कैसे सामने आएगा। जैसे ही शिक्षक ने कक्षा में कदम रखा, उन्होंने गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ छात्रों का स्वागत किया। सुप्रभात सभी को। आज हम कर्मचारी लाभों की दुनिया में गहराई से उतरेंगे और समझेंगे कि वे कर्मचारियों और व्यवसायों दोनों को कैसे प्रभावित करते हैं। आइए कल्पना करें, रवि, कि आप अपनी किताबों की दुकान के गौरवान्वित मालिक हैं और आप इस बात पर विचार कर रहे हैं कि अपने कर्मचारियों को कैसे पुरस्कृत और समर्थन दिया जाए। यह कहानी हमें इंड एज 19 के तहत कर्मचारी लाभों की बारीकियों को समझने में मदद करेगी।
रवि उत्सुक होकर अपनी सीट पर बैठ गया। कर्मचारी लाभ से आपका क्या तात्पर्य है श्रीमान? रवि की उत्सुकता को महसूस करते हुए शिक्षक मुस्कुराए। कर्मचारी लाभ कर्मचारियों को उनके वेतन के अतिरिक्त प्रदान किए जाने वाले विभिन्न प्रकार के मुआवजे हैं। वे कई रूप ले सकते हैं, जैसे पेंशन, स्वास्थ्य बीमा, सवैतनिक अवकाश और बोनस। इंडस्ट्रीज एस उन्नीस के तहत इन लाभों को कई श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है। रवि ने उत्सुकतावश सिर हिलाया। ये श्रेणियाँ क्या हैं, सर? बहुत अच्छा सवाल है, रवि शिक्षक ने उत्तर दिया। इंड एस उन्नीस के तहत कर्मचारी लाभों की मुख्य रूप से तीन श्रेणियाँ हैं। पहली श्रेणी अल्पकालिक कर्मचारी लाभ है। ये वे लाभ हैं जिनका रिपोर्टिंग अवधि समाप्त होने के बाद 12 महीनों के भीतर निपटान होने की उम्मीद है। उदाहरण के लिए, यदि आप अपने कर्मचारियों को वार्षिक छुट्टी या बोनस प्रदान करते हैं जिसका वे वर्ष के भीतर उपयोग कर सकते हैं या प्राप्त कर सकते हैं, तो ये इस श्रेणी में आएँगे। आप इन लाभों से संबंधित व्यय को पहचानेंगे क्योंकि वे कर्मचारियों द्वारा अर्जित किए गए हैं। रवि ने इस पर विचार किया। तो अगर मैं अपने कर्मचारियों को बिक्री के आधार पर वर्ष के अंत में बोनस देता हूँ तो मुझे तुरंत इसका हिसाब देना होगा। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। अब दूसरी श्रेणी रोजगार के बाद के लाभों की है, जिसमें पेंशन और सेवानिवृत्ति योजनाएँ शामिल हैं। जब आप अपने कर्मचारियों के लिए पेंशन योजना की पेशकश करने का निर्णय लेते हैं तो आपको उनके कामकाजी जीवन में इस लाभ से जुड़े खर्च को पहचानना चाहिए। यह सुनिश्चित करता है कि आप उनके सेवानिवृत्त होने पर अपने भविष्य के दायित्वों को पूरा करने के लिए पर्याप्त धनराशि अलग रख रहे हैं। रवि ने सवाल करते हुए हाथ उठाया। मैं उन खर्चों की गणना कैसे करूँ, सर? उत्कृष्ट प्रश्न, रवि शिक्षक ने उत्तर दिया। रोजगार के बाद के लाभों के लिए व्यय निर्धारित करने के लिए आपको बीमांकिक मूल्यांकन पर विचार करने की आवश्यकता होगी, जिसमें कर्मचारी जीवन प्रत्याशा और वेतन वृद्धि जैसे विभिन्न कारकों का आकलन करना शामिल है। इससे आपको यह अनुमान लगाने में मदद मिलती है कि इन भविष्य के दायित्वों को पूरा करने के लिए आपको कितना अलग रखने की आवश्यकता है। रवि ने इस जानकारी पर विचार करते हुए सोच समझकर सिर हिलाया। और तीसरी श्रेणी क्या है? तीसरी श्रेणी अन्य दीर्घकालिक कर्मचारी लाभ है, शिक्षक ने समझाया। इन लाभों का बारह महीनों के भीतर निपटान होने की उम्मीद नहीं है, लेकिन ये रोजगार के बाद के लाभ भी नहीं हैं।
इसका एक उदाहरण लंबी सेवा छुट्टी या विलंबित मुआवजा होगा। इन लाभों के लिए आप उस व्यय को पहचानेंगे क्योंकि कर्मचारी वर्षों से अपनी सेवाएँ प्रदान करते हैं। रवि मुस्कुराया, प्रबुद्ध महसूस कर रहा था। तो मुझे विभिन्न प्रकार के लाभों का हिसाब किताब इस आधार पर रखना होगा कि उनका निपटान कब किया जाता है और वे मेरे वित्त को कैसे प्रभावित करते हैं। बिल्कुल, रवि, शिक्षक ने गर्व से कहा। इंड एस 19 के तहत इन कर्मचारी लाभों का सटीक हिसाब लगाना महत्वपूर्ण है। इससे न केवल आपको वित्तीय रिपोर्टिंग में मदद मिलती है, बल्कि आपके कर्मचारियों के साथ आपके रिश्ते भी मजबूत होते हैं। प्रतिस्पर्धी लाभ प्रदान करके आप अपनी किताबों की दुकान के लिए प्रतिभाशाली कर्मचारियों को आकर्षित और बनाए रख सकते हैं। रवि ने एक और सवाल उठाया। यदि मैं इन लाभों का ठीक से हिसाब किताब न करूँ तो क्या होगा? शिक्षक की अभिव्यक्ति गंभीर हो गई। यदि आप कर्मचारी लाभों को पहचानने या गलत तरीके से गणना करने में विफल रहते हैं तो यह आपके वित्तीय विवरणों पर महत्वपूर्ण प्रभाव डाल सकता है। यह आपके व्यवसाय के वित्तीय स्वास्थ्य के बारे में हितधारकों को गुमराह कर सकता है और कानूनी परिणाम भी दे सकता है। इसलिए कर्मचारी लाभों के लेखांकन में पारदर्शिता और सटीकता आवश्यक है। रवि ने विषय का महत्व समझते हुए सिर हिलाया। तो इंड एज 19 मुझे यह समझने में मदद करता है कि कर्मचारी लाभों को प्रभावी ढंग से कैसे प्रबंधित किया जाए और यह सुनिश्चित किया जाए कि मैं एक नियोक्ता के रूप में अपने दायित्वों को पूरा करूँ, है ना? बिल्कुल, शिक्षक मुस्कुराए। जैसा कि एक अच्छी तरह से बताई गई कहानी में हर विवरण मायने रखता है। कर्मचारी लाभों को समझकर आप एक सकारात्मक कार्य वातावरण बना सकते हैं, यह सुनिश्चित करते हुए कि आपकी किताबों की दुकान आपके कर्मचारियों की प्रतिबद्धता और वफादारी के माध्यम से फलती फूलती है। जैसे ही रवि उस दिन कक्षा से बाहर निकला, उसे इंडस्ट्रीज एस 19 की गहरी समझ के साथ सशक्त महसूस हुआ। उसने महसूस किया कि कर्मचारी लाभों का प्रबंधन करना केवल दायित्वों को पूरा करने के बारे में नहीं था, यह उनकी टीम के लिए एक सहायक और पुरस्कृत वातावरण बनाने, उनकी किताबों की दुकान की दीर्घकालिक सफलता सुनिश्चित करने के बारे में था।
कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक गर्म और धूप भरी दोपहर में रवि अपने प्रिय शिक्षक, जो जटिल विषयों को आकर्षक कहानियों में बदलने के लिए जाने जाते हैं, से एक और व्यावहारिक पाठ के लिए उत्सुक होकर कक्षा में चला गया। आज का विषय इंड एस बीस था, जो सरकारी अनुदानों के लेखांकन और सरकारी सहायता के प्रकटीकरण पर केंद्रित है। रवि इस बात को लेकर उत्सुक थे कि इस महत्वपूर्ण अवधारणा को कहानी कहने के माध्यम से कैसे चित्रित किया जाएगा। जैसे ही शिक्षक कमरे में दाखिल हुए, उन्होंने उत्साह के साथ छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम सरकारी अनुदान और सहायता की आकर्षक दुनिया का पता लगाएँगे। आइए कल्पना करें कि आप, रवि, एक छोटी किताबों की दुकान के मालिक हैं और आपने हाल ही में अपने व्यवसाय के समर्थन के लिए सरकारी अनुदान के लिए आवेदन किया है। यह कहानी हमें यह समझने में मदद करेगी कि ऐसे अनुदानों का हिसाब किताब कैसे रखा जाए और उनका खुलासा कैसे किया जाए। रवि सीखने के लिए तैयार होकर अपनी सीट पर बैठ गया। सरकारी अनुदान वास्तव में क्या है, श्रीमान? रवि की जिज्ञासा को समझकर शिक्षक मुस्कुराए। सरकारी अनुदान विशिष्ट गतिविधियों या पहलों का समर्थन करने के लिए सरकार द्वारा प्रदान की जाने वाली वित्तीय सहायता है, जैसे व्यवसाय शुरू करना या विस्तार करना, बुनियादी ढांचे में सुधार करना या अनुसंधान करना। ये अनुदान विभिन्न रूपों में आ सकते हैं, जैसे नकद भुगतान, कर लाभ या अनुकूल शर्तों पर ऋण। रवि ने उत्सुकतावश सिर हिलाया। तो अगर मैं अपनी किताबों की दुकान को नई इन्वेंट्री खरीदने या स्टोर के लेआउट में सुधार करने में मदद के लिए अनुदान के लिए आवेदन करता हूँ, तो मैं इसका हिसाब कैसे दूँगा? बहुत अच्छा सवाल है, रवि, शिक्षक ने उत्तर दिया। इंड एस बीस के तहत सरकारी अनुदान के लिए लेखांकन उपचार इस बात पर निर्भर करता है कि आप अनुदान का उपयोग कैसे करना चाहते हैं। मुख्य रूप से दो दृष्टिकोण हैं, आय दृष्टिकोण और आस्थगित आय दृष्टिकोण। आइए हमारी कहानी में इनका पता लगाएँ। रवि ने सीखा और अधिक सुनने के लिए उत्सुक था। आय दृष्टिकोण क्या है? शिक्षक ने आगे कहा, कल्पना कीजिए कि आपको अपनी किताबों की दुकान के लिए नई सामग्री खरीदने के लिए एक लाख रुपए का नकद अनुदान मिलता है।
आय दृष्टिकोण के तहत आप इस अनुदान को प्राप्त होने की अवधि में आय के रूप में पहचानेंगे। इसका मतलब यह है कि जब आप अनुदान प्राप्त करते हैं तो आप इसे अपने आय विवरण में अपने राजस्व के हिस्से के रूप में रिपोर्ट करेंगे, जो सरकारी सहायता से प्राप्त लाभ को दर्शाता है। रवि ने एक क्षण सोचा, तो मैं इस अनुदान को उस वर्ष की अपनी कमाई के हिस्से के रूप में दिखाऊंगा। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। अब आइए आस्थगित आय दृष्टिकोण पर चर्चा करें। इसके बजाय मान लीजिए कि आपको अपनी किताबों की दुकान में एक नया अनुभाग बनाने के लिए अनुदान प्राप्त होता है। इस दृष्टिकोण के तहत आप अनुदान को तुरंत आय के रूप में नहीं पहचानेंगे। इसके बजाय आप इसे एक देनदारी के रूप में दर्ज करेंगे और इसे अनुदान के साथ अर्जित संपत्ति के उपयोगी जीवन पर आय के रूप में पहचानेंगे। इस तरह अनुदान से होने वाली आय संपत्ति के उपयोग में किए गए खर्चों से मेल खाती है। रवि ने सिर हिलाया, समझने लगा। तो अगर मुझे एक नया पढ़ने का क्षेत्र बनाने के लिए अनुदान मिलता है तो मैं उस क्षेत्र का उपयोग करने के दौरान धीरे धीरे उस आय को पहचान लूंगा। बिल्कुल, शिक्षक ने कहा। यह विधि सुनिश्चित करती है कि आपके वित्तीय विवरण अनुदान के चल रहे लाभों को सटीक रूप से दर्शाते हैं। रवि ने एक और सवाल उठाया। सरकारी सहायता के खुलासे के बारे में क्या कहेंगे सर? बहुत बढ़िया पूछताछ, रवि, शिक्षक ने उत्तर दिया। इंड एएस बीस के तहत आपको प्राप्त सरकारी अनुदान की प्रकृति और सीमा के बारे में जानकारी का खुलासा करना भी आवश्यक है। इसमें शामिल है कि आपने उनका हिसाब कैसे लगाया, अनुदान से जुड़ी कोई शर्त और आपकी वित्तीय स्थिति पर प्रभाव। हितधारकों को आपके व्यवसाय के वित्तीय स्वास्थ्य की स्पष्ट तस्वीर प्रदान करने के लिए पारदर्शिता आवश्यक है। रवि को इस विषय का महत्व समझ में आने लगा था। तो मुझे अपने ग्राहकों, निवेशकों और मेरी किताबों की दुकान में रुचि रखने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए स्पष्टता सुनिश्चित करने के लिए मुझे मिलने वाले किसी भी अनुदान के बारे में विस्तृत जानकारी प्रदान करने की आवश्यकता है। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। यह पारदर्शिता विश्वास पैदा करती है और सुनिश्चित करती है कि आपके वित्तीय विवरण विश्वसनीय और जानकारीपूर्ण हैं।
रवि ने सरकारी अनुदान के महत्व पर विचार किया। तो वे मेरी किताबों की दुकान के लिए एक मूल्यवान संसाधन हो सकते हैं, जिससे मुझे अपनी सेवाओं को बढ़ाने और बेहतर बनाने में मदद मिलेगी। बिल्कुल, रवि, शिक्षक ने गर्व से कहा। जब समझदारी से उपयोग किया जाता है तो सरकारी अनुदान आपके व्यवसाय के लिए आवश्यक सहायता प्रदान कर सकता है। हालाँकि सटीक वित्तीय रिकॉर्ड बनाए रखने और नियमों का अनुपालन करने के लिए उनका सही हिसाब रखना महत्वपूर्ण है। जैसे ही पाठ समाप्त हुआ, रवि ने इंडस्ट्रीज एस बीस के बारे में प्रबुद्ध महसूस करते हुए कक्षा छोड़ दी। उन्हें एहसास हुआ कि सरकारी अनुदान का हिसाब कैसे लगाया जाए और सरकारी सहायता का खुलासा कैसे किया जाए। यह केवल संख्याओं के बारे में नहीं है, यह रणनीतिक रूप से उन संसाधनों का उपयोग करने के बारे में था जो पारदर्शिता और अनुपालन सुनिश्चित करते हुए उनकी किताबों की दुकान को आगे बढ़ने में मदद कर सकते थे। इस ज्ञान के साथ रवि ने सोच समझकर निर्णय लेने में सक्षम महसूस किया जो उसकी प्रिय किताबों की दुकान के विकास और सफलता में सहायता करेगा। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक उज्ज्वल और धूप वाले दिन रवि अपने प्रिय शिक्षक से एक और आकर्षक पाठ के लिए उत्साहित होकर कक्षा में आया, जो जटिल विषयों के इर्द-गिर्द मनोरम कहानियाँ बुनने के लिए प्रसिद्ध था। आज फोकस इंड एज 21 पर था, जो विदेशी मुद्रा दरों में परिवर्तन के प्रभावों से संबंधित है। रवि यह देखने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक कहानी सुनाकर इस विषय को कैसे जीवंत करेंगे। जैसे ही शिक्षक कमरे में दाखिल हुए, उन्होंने उत्साह के साथ छात्रों का स्वागत किया। सुप्रभात सभी को। आज हम विदेशी विनिमय दरों की आकर्षक दुनिया का पता लगाने जा रहे हैं और वे व्यवसायों को कैसे प्रभावित करती हैं। आइए कल्पना करें कि आप, रवि, एक छोटी किताब की दुकान के मालिक हैं जो विभिन्न देशों से किताबें आयात करता है। यह कहानी हमें यह समझने में मदद करेगी कि विदेशी मुद्रा दरों में उतार-चढ़ाव आपके व्यवसाय संचालन और वित्तीय रिपोर्टिंग को कैसे प्रभावित करते हैं। रवि सीखने के लिए उत्सुक होकर अपनी सीट पर बैठ गया। विदेशी विनिमय दरों से आपका क्या तात्पर्य है, श्रीमान? रवि की जिज्ञासा को समझकर शिक्षक मुस्कुराए। विदेशी विनिमय दरें एक मुद्रा के दूसरे के संबंध में मूल्य को संदर्भित करती हैं।
उदाहरण के लिए, यदि आप संयुक्त राज्य अमेरिका से किताबें आयात करते हैं तो आपको अपनी खरीदारी करने के लिए भारतीय रुपए को अमेरिकी डॉलर में परिवर्तित करना होगा। विनिमय दर यह निर्धारित करती है कि आपको एक डॉलर के लिए कितने रुपए का भुगतान करना होगा। आर्थिक स्थिति, ब्याज दरें और राजनीतिक स्थिरता जैसे विभिन्न कारकों के कारण इन दरों में उतार चढ़ाव हो सकता है। रवि ने उत्सुकतावश सिर हिलाया। तो ये उतार चढ़ाव मेरी किताबों की दुकान को कैसे प्रभावित करते हैं? बहुत अच्छा सवाल है, रवि शिक्षक ने उत्तर दिया। आइए कल्पना करें कि आप एक हज़ार अमेरिकी डॉलर की कीमत वाले लोकप्रिय उपन्यासों का एक सेट आयात करने का निर्णय लेते हैं। जब आप खरीदारी करते हैं तो विनिमय दर पचहत्तर रुपये से एक डॉलर होती है, जिसका अर्थ है कि लेन देन पूरा करने के लिए आपको पचहत्तर हजार रुपये की आवश्यकता होगी। रवि ने इस परिदृश्य का चित्रण किया। मैं समझता हूँ। लेकिन क्या होगा यदि मेरे ऑर्डर देने के बाद विनिमय दर बदल जाती है? बिल्कुल, शिक्षक ने जारी रखा। अब मान लीजिए कि जब तक आपका शिपमेंट आता है, तब तक विनिमय दर अस्सी रुपये से एक डॉलर में बदल जाती है। अब आपको उपन्यासों के उसी सेट के भुगतान के लिए अस्सी हजार रुपये की आवश्यकता होगी। इस वृद्धि का मतलब है कि इन पुस्तकों को खरीदने की आपकी लागत बढ़ गई है, जिससे आपके लाभ मार्जिन पर असर पड़ रहा है। रवि ने इस पर विचार किया। तो विनिमय दरों में उतार चढ़ाव से मेरी लागत अप्रत्याशित रूप से बढ़ सकती है। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। इंड एस 21 के तहत व्यवसायों को अपने वित्तीय विवरणों में इन विदेशी मुद्रा लेन देन का हिसाब देना होगा। जब आप अपने लेन देन को रिकॉर्ड करते हैं तो आप शुरू में उन्हें लेन देन की तारीख पर विनिमय दर पर पहचान लेंगे। हालाँकि प्रत्येक रिपोर्टिंग अवधि के अंत में आपको मौजूदा विनिमय दरों का उपयोग करके इन विदेशी मुद्रा मौद्रिक वस्तुओं जैसे नकदी, प्राप्य और देय का पुनर्मूल्यांकन करने की आवश्यकता है। रवि ने सवाल करते हुए हाथ उठाया। यदि विनिमय दर मेरे पक्ष में बदलती है तो क्या होगा? उत्कृष्ट पूछताछ, रवि शिक्षक ने उत्तर दिया। यदि विनिमय दर में सुधार होता है और अधिक अनुकूल हो जाता है तो इससे आपकी लागत कम हो सकती है।
उदाहरण के लिए, यदि विनिमय दर गिरकर सत्तर रुपये से एक डॉलर हो जाती है तो आपको उपन्यासों का वही सेट खरीदने के लिए केवल सत्तर हजार रुपये की आवश्यकता होगी। इस मामले में आप विदेशी मुद्रा लाभ को पहचान सकते हैं, जो आपके वित्तीय परिणामों पर सकारात्मक प्रभाव डालेगा। रवि ने सिर हिलाया, जिससे विनिमय दरों की निगरानी का महत्व समझ में आने लगा। तो मुझे न केवल खरीदारी करते समय बल्कि उसके बाद भी नियमित रूप से इन दरों के बारे में जागरूक रहने की आवश्यकता है। बिल्कुल, शिक्षक ने गर्व से कहा। यह जागरूकता आपको अपने विदेशी मुद्रा जोखिमों को अधिक प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने की अनुमति देती है। इसके अतिरिक्त, जब आप अपने वित्तीय विवरण तैयार करते हैं तो आपको किसी भी विदेशी मुद्रा लाभ या हानि का खुलासा करना चाहिए, जिससे यह स्पष्ट तस्वीर मिलती है कि मुद्रा में उतार-चढ़ाव आपके व्यवसाय को कैसे प्रभावित करता है। रवि इस विषय पर मोहित हो गए। तो यदि मेरे पास एकाधिक मुद्राओं में लेन देन है तो मुझे उन सभी को ट्रैक करने की ज़रूरत है। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। प्रत्येक विदेशी मुद्रा लेन देन का हिसाब अलग से रखना होगा और आपको विनिमय दर में उतार चढ़ाव के आधार पर अपने लाभ या हानि विवरण में किसी भी समायोजन को पहचानना होगा। जैसे जैसे पाठ जारी रहा, शिक्षक ने विदेशी विनिमय दरों में परिवर्तन के प्रभावों को समझने के महत्व पर जोर दिया। इन जोखिमों को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करके आप अपनी किताबों की दुकान की लाभप्रदता की रक्षा कर सकते हैं और यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आप मुद्रा के उतार चढ़ाव से उत्पन्न होने वाली किसी भी संभावित चुनौती के लिए तैयार हैं। जैसे ही कक्षा समाप्त हुई, रवि इंड एस 21 के बारे में नए ज्ञान से सशक्त महसूस करते हुए कमरे से बाहर चले गए। उन्होंने महसूस किया कि विदेशी विनिमय दरों में बदलाव के प्रभावों को समझना केवल लेखांकन के बारे में नहीं था, यह सूचित निर्णय लेने के बारे में था जो उसकी किताबों की दुकान के वित्तीय स्वास्थ्य की रक्षा कर सके। इस ज्ञान के साथ रवि ने अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की जटिलताओं से निपटने में खुद को सक्षम महसूस किया, जिससे यह सुनिश्चित हुआ कि उनका व्यवसाय लगातार बदलते वैश्विक परिदृश्य में फलता फूलता रहे। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक ठंडी और हवादार दोपहर में रवि ने उत्सुकता से कक्षा में प्रवेश किया, अपने पसंदीदा शिक्षक से एक और ज्ञानवर्धक पाठ की आशा करते हुए, जो सबसे शुष्क विषयों को भी आकर्षक कहानियों में बदलने के लिए जाने जाते थे। आज का विषय इंड एस तेईस था, जो उधार लेने की लागत से संबंधित है।
रवि यह देखने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक उनकी एक हस्ताक्षरित कहानी के माध्यम से इस अवधारणा को कैसे उजागर करेंगे। जैसे ही शिक्षक ने प्रवेश किया, वह गर्मजोशी से मुस्कुराए और अपने छात्रों का अभिवादन किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम उधार लेने की लागत की दुनिया में उतरने जा रहे हैं। कल्पना कीजिए रवि कि आपने अपनी किताबों की दुकान में एक नया अनुभाग बनाने के लिए ऋण लिया है, शायद आरामदायक कुर्सियों और नवीनतम पुस्तकों से भरी अलमारियों के साथ एक आरामदायक पढ़ने का क्षेत्र। यह कहानी हमें यह समझने में मदद करेगी कि पैसे उधार लेने से जुड़ी लागतों का हिसाब कैसे लगाया जाए। रवि हमेशा की तरह जिज्ञासा के साथ बैठ गया। उधार लेने की लागत से आपका क्या मतलब है, श्रीमान? जैसे ही शिक्षक ने अपनी व्याख्या शुरू की, उसका चेहरा खिल उठा। उधार लेने की लागत से तात्पर्य उस ब्याज और अन्य लागत से है जो आप तब उठाते हैं जब आप किसी परिसंपत्ति के वित्तपोषण के लिए ऋण लेते हैं, जैसे कि आपकी किताबों की दुकान का विस्तार। इन लागतों में ऋण पर ब्याज, उधारदाताओं को भुगतान की गई कोई भी फीस और कभी-कभी यदि आपने विदेशी मुद्रा में ऋण लिया है तो उधार पर विनिमय दर में अंतर भी शामिल हो सकता है। रवि ने उत्सुकतावश सिर हिलाया। तो अगर मैं अपनी किताबों की दुकान का विस्तार करने के लिए ऋण लेता हूँ तो उस ऋण पर मैं जो ब्याज चुकाऊंगा वह उधार लेने की लागत होगी। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया। लेकिन इसमें और भी बहुत कुछ है। इंड एस तेईस के तहत मुख्य सवाल यह है कि क्या उधार लेने की लागत को तुरंत खर्च किया जाना चाहिए या पूंजीकृत किया जाना चाहिए, यानी आपके द्वारा बनाई जा रही संपत्ति की लागत में जोड़ा जाना चाहिए। यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप किस प्रकार की परिसंपत्ति का वित्तपोषण कर रहे हैं। रवि समझने को उत्सुक होकर आगे की ओर झुका। उधार लेने की लागत को पूंजीकृत करने से आपका क्या मतलब है? बहुत बढ़िया सवाल, शिक्षक ने कहा। मान लीजिए कि आपने अपनी किताबों की दुकान में नया रीडिंग सेक्शन बनाने के लिए 10 लाख रुपए का ऋण लिया है। निर्माण में कुछ समय लगेगा, शायद छह महीने। इस अवधि के दौरान आप ऋण पर ब्याज का भुगतान कर रहे हैं। उस ब्याज को तुरंत व्यय के रूप में पहचानने के बजाय आप उसका पूंजीकरण कर सकते हैं, जिसका अर्थ है कि आप ब्याज लागत को नए अनुभाग की कुल लागत में जोड़ सकते हैं। रवि ने हाथ उठाया। तो निर्माण अवधि के दौरान मैं जो ब्याज चुका रहा हूं वह संपत्ति की लागत का हिस्सा बन जाता है।
बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। इंड एस तेईस के तहत यदि आप किसी योग्य संपत्ति के निर्माण के लिए धन उधार लेते हैं, जैसे कि आपकी किताबों की दुकान का नया खंड, तो निर्माण अवधि के दौरान आपके द्वारा खर्च की जाने वाली ब्याज लागत संपत्ति की लागत में जोड़ दी जाती है। इसका मतलब है कि आप उधार लेने की लागत को परिसंपत्ति के मूल्य के हिस्से के रूप में पहचानते हैं, न कि तत्काल व्यय के रूप में। रवि ने एक क्षण सोचा। योग्य संपत्ति क्या है, श्रीमान? फिर से अच्छा प्रश्न है, रवि, शिक्षक ने उत्तर दिया। योग्य संपत्ति वह है जिसे अपने इच्छित उपयोग के लिए तैयार होने में पर्याप्त समय लगता है। आपके मामले में नया रीडिंग अनुभाग एक योग्य संपत्ति होगी क्योंकि इसे बनाने में महीनों का समय लगता है। दूसरी ओर, यदि आपने केवल अधिक किताबें या छोटे उपकरण खरीदने के लिए ऋण लिया है, तो वे योग्य संपत्ति नहीं होंगी क्योंकि उनका उपयोग तुरंत किया जा सकता है। उस स्थिति में उधार लेने की लागत तुरंत खर्च हो जाएगी। रवि ने अवधारणा को समझने की शुरुआत करते हुए सिर हिलाया। इसलिए अगर मैं कुछ ऐसा बना रहा हूँ जिसमें समय लगता है, तो मैं उधार लेने की लागत का पूंजीकरण करता हूँ। लेकिन अगर यह तुरंत उपयोग के लिए तैयार किसी चीज़ के लिए है, तो मैं उधार लेने की लागत वहन करता हूँ। बिल्कुल, शिक्षक ने गर्व से कहा। अब एक और महत्वपूर्ण बात है। एक बार निर्माण पूरा हो जाने पर आप उधार की लागतों का पूंजीकरण करना बंद कर देते हैं। उस बिंदु से ऋण पर किसी भी अन्य ब्याज भुगतान को आपके लाभ और हानि विवरण में व्यय के रूप में माना जाएगा। रवि ने एक और सवाल उठाया। यदि निर्माण में देरी हुई तो क्या होगा? क्या मैं अभी भी उधार लेने की लागत का पूंजीकरण करता हूँ? रवि के विवरण पर ध्यान देने पर शिक्षक मुस्कुराए। उत्कृष्ट प्रश्न। यदि आपके नियंत्रण से परे कारणों, जैसे खराब मौसम या विनियामक अनुमोदन के कारण निर्माण में देरी हो रही है, तो आप उधार लेने की लागत का पूंजीकरण करना जारी रखेंगे। हालाँकि यदि देरी आपके नियंत्रण में है, जैसे कि खराब परियोजना प्रबंधन, तो आप उस अवधि के दौरान पूंजी लगाना बंद कर देते हैं। रवि इस बात से आश्चर्यचकित थे कि इतने सीधे सादे दिखने वाले विषय में इतनी सारी परतें कैसे हो सकती हैं।
तो इंड एएस तेईस मुझे यह समझने में मदद करता है कि मैं जो वित्त पोषण कर रहा हूँ उसकी प्रकृति और परिसंपत्ति उपयोग के लिए तैयार होने के समय के आधार पर उधार लेने की लागत का हिसाब कैसे दूँ। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने मुस्कुराते हुए कहा। उचित होने पर उधार लेने की लागत को पूंजीकृत करके आप यह सुनिश्चित करते हैं कि आपके वित्तीय विवरण आपकी संपत्ति की सही लागत को सटीक रूप से दर्शाते हैं। यह महत्वपूर्ण है क्योंकि यह आपकी वित्तीय रिपोर्ट पढ़ने वाले किसी भी व्यक्ति को एक स्पष्ट तस्वीर देता है, चाहे वह निवेशक, लेनदार या अन्य हितधारक हों। जैसे ही पाठ समाप्त हुआ, रवि ने इंडस्ट्रीज तेईस की गहरी समझ के साथ सशक्त महसूस करते हुए कक्षा छोड़ दी। उन्होंने महसूस किया कि उधार लेने की लागत का हिसाब किताब केवल ब्याज भुगतान के प्रबंधन के बारे में नहीं था, यह यह सुनिश्चित करने के बारे में था कि उसके वित्तीय विवरण उसकी किताबों की दुकान के विकास की पूरी कहानी बताएं। इस ज्ञान के साथ रवि ने सोच समझकर निर्णय लेने के लिए तैयार महसूस किया, जिससे उनके व्यवसाय को आर्थिक रूप से सुदृढ़ तरीके से विस्तार करने में मदद मिलेगी। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक उज्ज्वल और प्रसन्न सुबह में रवि ने कक्षा में प्रवेश किया, अपने पसंदीदा शिक्षक से दिन के पाठ को आत्मसात करने के लिए उत्सुक, जो जटिल विषयों को मनोरम कहानियों में बदलने के लिए प्रसिद्ध थे। आज का विषय इंड एस चौबीस था, जो संबंधित पार्टी प्रकटीकरण पर केंद्रित है। रवि यह देखने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक कहानी के माध्यम से इस अवधारणा को कैसे स्पष्ट करेंगे। जैसे ही शिक्षक कमरे में दाखिल हुए, उन्होंने गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ छात्रों का स्वागत किया। सुप्रभात सभी को। आज हम संबंधित पक्ष लेन देन की दुनिया और वित्तीय रिपोर्टिंग में पारदर्शिता के महत्व का पता लगाने जा रहे हैं। आइए कल्पना करें रवि कि आप एक लोकप्रिय किताबों की दुकान के मालिक हैं और आप परिवार के किसी सदस्य के साथ व्यवसाय करने पर विचार कर रहे हैं। यह कहानी हमें संबंधित पक्ष के खुलासों के महत्व को समझने में मदद करेगी। रवि उत्सुकतावश अपनी सीट पर बैठ गया। संबंधित पार्टी लेन देन से आपका क्या तात्पर्य है, श्रीमान? शिक्षक ने शुरू किया। संबंधित पार्टी लेन देन तब होता है जब दो पक्ष इस तरह से जुड़े होते हैं जो उनके व्यापारिक लेन देन को प्रभावित कर सकते हैं।
यह पारिवारिक संबंधों, स्वामित्व हितों या नियंत्रण के माध्यम से हो सकता है। उदाहरण के लिए, यदि आप अपने चाचा के स्वामित्व वाली प्रकाशन कंपनी से किताबें खरीदने का निर्णय लेते हैं तो उस लेन देन को संबंधित पार्टी लेन देन माना जाएगा। रवि ने सिर हिलाया, समझने लगा। तो यह उन लेन देन के बारे में है जिनमें वे पक्ष शामिल हैं जिनका एक विशेष संबंध है। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। इंड एस चौबीस के तहत पारदर्शिता सुनिश्चित करने के लिए व्यवसायों को इन संबंधित पार्टी लेन देन का खुलासा करना होगा। यह महत्वपूर्ण है क्योंकि संबंधित पक्ष असंबद्ध पक्षों के समान शर्तों पर काम नहीं कर सकते हैं। उदाहरण के लिए, आपको किसी अन्य प्रकाशक की तुलना में अपने चाचा से बेहतर सौदा मिल सकता है, जो आपके वित्तीय विवरणों की निष्पक्षता को प्रभावित कर सकता है। रवि ने एक क्षण सोचा, यदि मेरे पास संबंधित पार्टी लेन देन है तो मुझे किस प्रकार के खुलासे करने की आवश्यकता है? शिक्षक ने आगे कहा, आपको संबंधित पक्ष के साथ संबंधों की प्रकृति, हुए लेन देन और इसमें शामिल रकम का खुलासा करना होगा। पर्याप्त जानकारी प्रदान करना आवश्यक है ताकि वित्तीय विवरण के उपयोगकर्ता समझ सकें कि ये लेन देन आपके व्यवसाय को कैसे प्रभावित कर सकते हैं। रवि ने और अधिक जानने के लिए उत्सुक होकर अपना हाथ उठाया। क्या आप मुझे एक उदाहरण दे सकते हैं, सर? निश्चित रूप से, रवि शिक्षक ने उसके उत्साह से प्रसन्न होकर उत्तर दिया। मान लीजिए कि आपने अपने चाचा की प्रकाशन कंपनी को दस हजार रुपये मूल्य की किताबें बेचीं और फिर अपनी किताबों की दुकान में प्रचार समर्थन के बदले में पाँच हजार रुपये प्राप्त किए। अपने वित्तीय विवरणों में आप अपने चाचा के साथ अपने संबंधों की प्रकृति, हुए लेन देन और उनके मौद्रिक मूल्य का खुलासा करेंगे। इस तरह आपकी वित्तीय रिपोर्ट देखने वाला कोई भी व्यक्ति यह देख सकेगा कि आपने किसी संबंधित पक्ष के साथ लेन देन किया था और यह आकलन कर सकता है कि ये लेन देन निष्पक्षता से किए गए थे या नहीं। रवि को इन खुलासों की अहमियत नजर आने लगी थी। तो यह केवल संख्याओं की रिपोर्ट करने के बारे में नहीं है, यह यह सुनिश्चित करने के बारे में है कि सब कुछ पारदर्शी और समझा हुआ है। बिल्कुल, रवि शिक्षक ने गर्व से कहा। निवेशकों, लेनदारों और ग्राहकों सहित हितधारकों के साथ विश्वास बनाने के लिए पारदर्शिता महत्वपूर्ण है। यदि वे संबंधित पार्टी लेन देन के बारे में जानते हैं तो वे आपके व्यवसाय के बारे में सूचित निर्णय ले सकते हैं।
रवि ने संभावित प्रभावों पर विचार किया। क्या होगा अगर मैं इन लेन देन का खुलासा न करूँ, फिर क्या होता है? शिक्षक की अभिव्यक्ति गंभीर हो गई। यदि आप संबंधित पार्टी लेन देन का खुलासा करने में विफल रहते हैं तो इसके गंभीर परिणाम हो सकते हैं। इससे यह धारणा बन सकती है कि आपके वित्तीय विवरण भ्रामक हैं, जो आपकी प्रतिष्ठा को नुकसान पहुँचा सकता है और हितधारकों के साथ विश्वास को कम कर सकता है। नियामक अधिकारी भी इस मामले को गंभीरता से लेते हैं और प्रकटीकरण आवश्यकताओं का अनुपालन करने में विफल रहने पर दंड हो सकता है। रवि ने इस अवधारणा के महत्व को समझते हुए सिर हिलाया। तो संबंधित पक्ष के खुलासे महज एक औपचारिकता नहीं है, वे वित्तीय रिपोर्टिंग की अखंडता के लिए महत्वपूर्ण हैं। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। यह सुनिश्चित करके कि सभी संबंधित पक्ष लेन देन का उचित रूप से खुलासा किया गया है, आप अपने व्यवसाय की प्रतिष्ठा की रक्षा करते हैं और अपनी वित्तीय रिपोर्टिंग में जवाबदेही को बढ़ावा देते हैं। जैसे ही पाठ समाप्त हुआ, रवि ने इंड एस 24 के बारे में प्रबुद्ध महसूस करते हुए कक्षा छोड़ दी। उन्होंने समझा कि संबंधित पार्टी लेन देन का उनके बुकस्टोर के वित्तीय विवरणों पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ सकता है और विश्वास और विश्वसनीयता बनाए रखने के लिए पारदर्शिता महत्वपूर्ण थी। इस ज्ञान के साथ रवि ने अपने व्यवसाय को नैतिक और जिम्मेदारी से प्रबंधित करने में सक्षम महसूस किया, यह सुनिश्चित करते हुए कि वह अपने वित्तीय लेन देन में हमेशा ईमानदारी को पहले स्थान पर रखता है। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक उज्ज्वल और धूप भरी दोपहर में रवि अपने पसंदीदा शिक्षक से सीखने के लिए उत्सुक होकर अपनी कक्षा में चला गया, जो जटिल विषयों के इर्द गिर्द मनोरम कथाएँ बुनने की अपनी क्षमता के लिए प्रसिद्ध था। आज का पाठ इंड एस सत्ताईस पर केंद्रित है, जो अलग-अलग वित्तीय विवरणों से संबंधित है। रवि यह देखने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक कहानी सुनाकर इस विषय को कैसे जीवंत करेंगे। जैसे ही शिक्षक कमरे में दाखिल हुए, उन्होंने उत्साह के साथ अपने छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम अलग-अलग वित्तीय विवरणों की दुनिया में जाने जा रहे हैं। आइए कल्पना करें रवि कि आप एक सफल किताबों की दुकान के मालिक हैं और समय के साथ आप एक सहायक कंपनी के रूप में एक छोटा प्रकाशन गृह शुरू करने का निर्णय लेते हैं।
यह कहानी हमें अलग अलग वित्तीय विवरणों के पीछे के महत्व और सिद्धांतों को समझने में मदद करेगी। रवि परिदृश्य से उत्सुक होकर अपनी सीट पर बैठ गया। तो अलग अलग वित्तीय विवरणों से आपका क्या मतलब है, श्रीमान? शिक्षक मुस्कुराए और शुरू हुए अलग अलग वित्तीय विवरण एक इकाई द्वारा तैयार की गई वित्तीय रिपोर्ट हैं, जैसे कि आपकी किताबों की दुकान, जो अपनी सहायक कंपनियों या अन्य संस्थाओं से स्वतंत्र रूप से संचालित होती है। हमारे मामले में, यद्यपि आपके पास एक किताबों की दुकान और एक प्रकाशन गृह है, प्रत्येक के लिए वित्तीय विवरण अलग से तैयार किए जाएँगे। यह आपको प्रत्येक व्यवसाय के प्रदर्शन और वित्तीय स्थिति को स्वतंत्र रूप से देखने की अनुमति देता है। रवि ने अवधारणा को समझने की कोशिश करते हुए सिर हिलाया। तो अगर मैं अपनी किताबों की दुकान और अपने प्रकाशन गृह के लिए अलग अलग वित्तीय विवरण तैयार करता हूँ, तो मैं मूल्यांकन कर सकता हूँ कि हर कोई अपने वित्त को मिलाए बिना कैसे कर रहा है। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। अलग अलग वित्तीय विवरण तैयार करके आप प्रत्येक इकाई की लाभप्रदता, संपत्ति और देनदारियों का आकलन कर सकते हैं। यह निर्णय लेने और प्रत्येक व्यवसाय के वित्तीय स्वास्थ्य को समझने के लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। उदाहरण के लिए, यदि आपकी किताबों की दुकान फल फूल रही है, लेकिन आपका प्रकाशन गृह संघर्ष कर रहा है, तो आप एक के वित्तीय परिणामों से दूसरे को प्रभावित किए बिना समायोजन की आवश्यकता की पहचान कर सकते हैं। रवि ने और स्पष्टीकरण के लिए उत्सुक होकर अपना हाथ उठाया। सर, मुझे अपने अलग अलग वित्तीय विवरणों में कौन सी विशिष्ट जानकारी शामिल करनी चाहिए? बहुत अच्छा सवाल है, रवि, शिक्षक ने उत्तर दिया। अलग अलग वित्तीय विवरणों में आपको प्रत्येक इकाई के लिए अपनी संपत्ति, देनदारियाँ, इक्विटी, आय और व्यय शामिल करना चाहिए। आप सहायक कंपनियों में अपने निवेश को लागत पर पहचानेंगे और सहायक कंपनी से प्राप्त किसी भी लाभांश को आपके आय विवरण में पहचाना जाएगा। यह आपके किताबों की दुकान और आपके प्रकाशन गृह की वित्तीय स्थिति की अलग अलग स्पष्ट तस्वीर देता है। रवि ने एक पल के लिए सोचा और पूछा, समेकन के बारे में क्या? जब मैं सहायक कंपनियों के साथ व्यवसायों के बारे में बात करता हूँ तो मैं अक्सर समेकित वित्तीय विवरणों के बारे में सुनता हूँ। रवि की जिज्ञासा से प्रसन्न होकर शिक्षक ने सिर हिलाया। आप सही कह रहे हैं। समेकित वित्तीय विवरण मूल कंपनी और उसकी सहायक कंपनियों के वित्तीय परिणामों को एक व्यापक रिपोर्ट में जोड़ते हैं। हालाँकि अलग अलग वित्तीय विवरण प्रत्येक इकाई के व्यक्तिगत प्रदर्शन पर ध्यान केंद्रित करते हैं।
यह उन हितधारकों के लिए विशेष रूप से उपयोगी है जो आपके व्यवसाय के प्रत्येक भाग के विशिष्ट योगदान को समझना चाहते हैं। रवि ने इस दृष्टिकोण के निहितार्थों पर विचार किया। तो स्पष्टता और पारदर्शिता के लिए अलग अलग वित्तीय विवरण आवश्यक हैं। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। वे हितधारकों को प्रत्येक इकाई के प्रदर्शन के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करते हैं और यह सुनिश्चित करने में मदद करते हैं कि वित्तीय रिपोर्टिंग स्पष्ट और समझने योग्य है। यह सूचित निर्णय लेने के लिए महत्वपूर्ण है, चाहे आप निवेशकों को आकर्षित करना चाहते हों, ऋण सुरक्षित करना चाहते हों या अपनी व्यावसायिक रणनीति का विश्लेषण करना चाहते हों। जैसे जैसे पाठ आगे बढ़ा, शिक्षक ने इंड एएस 27 का पालन करने के महत्व पर जोर दिया। अलग अलग वित्तीय विवरण तैयार करके आप जवाबदेही और पारदर्शिता को बढ़ावा देते हैं, जिससे आपके हितधारकों को सटीक वित्तीय जानकारी के आधार पर सूचित निर्णय लेने की अनुमति मिलती है। जैसे ही कक्षा समाप्त हुई, रवि ने इंडस्ट्रीज एएस 27 के बारे में ज्ञान प्राप्त किया। उन्होंने समझा कि अपने किताबों की दुकान और प्रकाशन गृह के लिए अलग अलग वित्तीय विवरण तैयार करने से उन्हें प्रत्येक व्यवसाय के वित्तीय स्वास्थ्य का स्वतंत्र रूप से मूल्यांकन करने की अनुमति मिलेगी। इस ज्ञान के साथ रवि ने अपने उद्यमों को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने के लिए सशक्त महसूस किया, जिससे यह सुनिश्चित हुआ कि वह अपनी वित्तीय रिपोर्टिंग में पारदर्शिता और स्पष्टता बनाए रखते हुए कई व्यवसायों को चलाने की जटिलताओं से निपट सके। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक बरसात की दोपहर में जब बूंदें कक्षा की खिड़कियों पर नृत्य कर रही थीं, रवि ने अपने पसंदीदा शिक्षक से एक और आकर्षक पाठ की प्रत्याशा से भरे परिचित स्थान में कदम रखा, जिनके पास जटिल विषयों को सम्मोहक कथाओं में बदलने का उपहार था। आज का पाठ इंड एज 28 के इर्द गिर्द घूमता है, जो एसोसिएट्स और संयुक्त उद्यमों में निवेश को संबोधित करता है। रवि यह देखने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक कहानी के माध्यम से इस विषय को कैसे प्रकट करेंगे। जैसे ही शिक्षक ने प्रवेश किया, उन्होंने गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ अपने छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम सहयोगियों और संयुक्त उद्यमों में निवेश की अवधारणा का पता लगाएँगे। आइए कल्पना करें कि आपने, रवि, सफलतापूर्वक अपनी किताबों की दुकान स्थापित कर ली है और अब आप अपने स्टोर के भीतर एक कॉफ़ी कॉर्नर खोलने के लिए किसी अन्य स्थानीय व्यवसाय के साथ साझेदारी पर विचार कर रहे हैं।
यह साझेदारी आज के विषय का एक उत्कृष्ट चित्रण के रूप में काम करेगी। यह सोचकर रवि की आँखें चमक उठीं। तो सहयोगियों और संयुक्त उद्यमों से आपका क्या मतलब है, श्रीमान? शिक्षक ने शुरू किया। एक सहयोगी एक ऐसी कंपनी है जिसमें किसी अन्य कंपनी का महत्वपूर्ण प्रभाव होता है, जो आम तौर पर 20 से 50 प्रतिशत मतदान शक्ति के स्वामित्व का प्रतिनिधित्व करती है। इसके विपरीत, एक संयुक्त उद्यम एक साझेदारी है जहां दो या दो से अधिक पार्टियाँ एक विशिष्ट परियोजना शुरू करने के लिए एक साथ आती हैं और उस परियोजना पर नियंत्रण साझा करती हैं। हमारे मामले में आपकी किताबों की दुकान और कॉफ़ी शॉप एक संयुक्त उद्यम होंगे। रवि उत्सुकतावश आगे की ओर झुक गया। मैं कॉफ़ी कॉर्नर में अपने निवेश का हिसाब कैसे दूँगा? बहुत अच्छा सवाल है, रवि, शिक्षक ने उत्तर दिया। जब आप किसी सहयोगी या संयुक्त उद्यम में निवेश करते हैं तो आप इक्विटी पद्धति का उपयोग करके इसका हिसाब किताब करते हैं। इसका मतलब है कि आप शुरू में लागत पर निवेश को पहचानते हैं। बाद में आप सहयोगी या संयुक्त उद्यम के लाभ या हानि के अपने हिस्से को प्रतिबिंबित करने के लिए निवेश की वहन राशि को समायोजित करते हैं। उदाहरण के लिए, यदि कॉफ़ी कॉर्नर लाभ कमाता है तो आप अपने वित्तीय विवरणों में अपने निवेश का मूल्य बढ़ा देंगे। रवि ने अवधारणा को समझने की कोशिश करते हुए सिर हिलाया। तो अगर कॉफ़ी कॉर्नर एक लाख रुपए का मुनाफा कमाता है और मैं इसका पचास प्रतिशत मालिक हूँ, तो मैं अपनी किताबों में अतिरिक्त पचास हजार रुपए पहचानूँगा। बिल्कुल, शिक्षक ने उत्साह के साथ पुष्टि की। इसके विपरीत, यदि कॉफ़ी कॉर्नर को नुकसान होता है तो आप अपने निवेश की वहन राशि को तदनुसार कम कर देंगे। यह विधि आपके वित्तीय विवरणों में सहयोगी या संयुक्त उद्यम के प्रदर्शन को दर्शाती है, जिससे आपके निवेश के मूल्य की अधिक सटीक तस्वीर मिलती है। रवि ने और स्पष्टीकरण के लिए उत्सुक होकर अपना हाथ उठाया। लाभांश के बारे में क्या? वह कैसे काम करेगा? एक और उत्कृष्ट प्रश्न, शिक्षक ने उत्तर दिया। यदि कॉफ़ी कॉर्नर लाभांश वितरित करता है तो आप उन लाभांश को अपने वित्तीय विवरणों में आय के रूप में पहचानेंगे। हालाँकि आप प्राप्त लाभांश के लिए अपने निवेश की अग्रणीत राशि को समायोजित नहीं करेंगे, क्योंकि वे लाभ के वितरण हैं जिनका पहले ही हिसाब लगाया जा चुका है।
रवि ने ऐसी साझेदारी के निहितार्थ के बारे में सोचा। तो इक्विटी पद्धति का उपयोग करके मैं कॉफ़ी कॉर्नर में अपने निवेश के प्रदर्शन को अपने वित्तीय विवरणों में पूरी तरह से समेकित किए बिना प्रदर्शित करने में सक्षम हूँ। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। यह दृष्टिकोण आपको अपने वित्तीय विवरणों को स्पष्ट और सार्थक रखते हुए सहयोगी या संयुक्त उद्यम के लाभ या हानि में अपना हिस्सा प्रतिबिंबित करने की अनुमति देता है। यह विशेष रूप से तब उपयोगी होता है जब सहयोगी या संयुक्त उद्यम स्वतंत्र रूप से संचालित होता है, लेकिन फिर भी यह आपके समग्र वित्तीय स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है। जैसे जैसे पाठ आगे बढ़ा, शिक्षक ने सहयोगियों और संयुक्त उद्यमों के बारे में प्रासंगिक जानकारी का खुलासा करने के महत्व पर प्रकाश डाला। आपको सहयोगी या संयुक्त उद्यम के साथ अपने संबंधों की प्रकृति, निवेश की वहन राशि और लाभ या हानि के अपने हिस्से के बारे में विवरण का खुलासा करना होगा। यह पारदर्शिता हितधारकों को आपकी वित्तीय स्थिति पर इन निवेशों के प्रभाव को समझने में मदद करती है। रवि को अपने ऊपर एक स्पष्टता का भाव महसूस हुआ। इसलिए इंड एस 28 न केवल मुझे इन निवेशों का हिसाब किताब करने के बारे में मार्गदर्शन देता है, बल्कि रिपोर्टिंग में पारदर्शिता के महत्व पर भी जोर देता है। बिल्कुल, शिक्षक ने गर्व से कहा। इंड एस 28 के सिद्धांतों का पालन करके आप सुनिश्चित करते हैं कि आपके वित्तीय विवरण आपके निवेश का निष्पक्ष दृष्टिकोण प्रस्तुत करते हैं, जिससे हितधारकों को सूचित निर्णय लेने की अनुमति मिलती है। जैसे ही कक्षा समाप्त हुई, रवि ने सहयोगियों और संयुक्त उद्यमों में निवेश की अवधारणा से प्रेरित होकर कक्षा छोड़ दी। उन्होंने महसूस किया कि साझेदारी में प्रवेश करने से न केवल उनकी किताबों की दुकान बढ़ सकती है, बल्कि वित्तीय रिपोर्टिंग में मूल्यवान अंतर्दृष्टि भी मिल सकती है। इस ज्ञान के साथ रवि ने अपने वित्तीय लेन देन में पारदर्शिता और सटीकता बनाए रखते हुए नए व्यावसायिक अवसरों का पता लगाने में सक्षम महसूस किया। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक हलचल भरी दोपहर में रवि अपने पसंदीदा शिक्षक, जो जटिल विषयों को आकर्षक कहानियों में बदलने के लिए जाने जाते हैं, से एक और मनोरम पाठ के लिए उत्साह से भरा हुआ अपनी कक्षा में चला गया। आज का विषय इंड एस उनतीस था, जो हाइपरइन्फ्लेशनरी अर्थव्यवस्थाओं में वित्तीय रिपोर्टिंग से संबंधित है।
रवि यह देखने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक इस जटिल विषय को एक प्रासंगिक कथा में कैसे बुनेंगे। जैसे ही शिक्षक कमरे में दाखिल हुए, उन्होंने एक उज्ज्वल मुस्कान के साथ अपने छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम अति मुद्रास्फीति की दिलचस्प अवधारणा का पता लगाएँगे और यह वित्तीय रिपोर्टिंग को कैसे प्रभावित करती है। आइए कल्पना करें, रवि, कि आप इन्फ्लेटिया नामक एक काल्पनिक देश में रहते हैं, जहाँ कीमतें तेजी से बढ़ रही हैं और मुद्रा आश्चर्यजनक दर से मूल्य खो रही है। यह परिदृश्य हमें इंड एज उनतीस के सिद्धांतों को समझने में मदद करेगा। रवि उत्सुकता से झुक गया। महोदय, अति मुद्रास्फीति का क्या मतलब है? शिक्षक ने शुरू किया, अति मुद्रास्फीति तब होती है जब मुद्रास्फीति दर एक विशिष्ट सीमा से अधिक हो जाती है, जिसे अक्सर तीन वर्षों में लगभग सौ प्रतिशत या उससे अधिक माना जाता है। ऐसी स्थिति में पैसे की क्रय शक्ति तेजी से कम हो जाती है, जिससे वित्तीय लेन देन और रिपोर्टिंग बेहद चुनौतीपूर्ण हो जाती है। इन्फ्लेटिया में आपने देखा होगा कि एक पाव रोटी की कीमत हर कुछ हफ्तों में दोगुनी हो जाती है। यह सोचकर रवि की आँखें फैल गईं। यह अराजक लगता है। यह वित्तीय रिपोर्टिंग को कैसे प्रभावित करता है? उत्कृष्ट प्रश्न, शिक्षक ने उत्तर दिया। जब कोई अर्थव्यवस्था अत्यधिक मुद्रास्फीति का अनुभव करती है तो पारंपरिक वित्तीय रिपोर्टिंग विधियाँ अपर्याप्त हो जाती हैं। इंडस्ट्रीज एस उनतीस के तहत अत्यधिक मुद्रास्फीति वाली अर्थव्यवस्थाओं में काम करने वाली संस्थाओं को पैसे के बदलते मूल्य को प्रतिबिंबित करने के लिए अपने वित्तीय विवरणों को समायोजित करना होगा। यह सुनिश्चित करता है कि वित्तीय विवरण प्रासंगिक और विश्वसनीय बने रहें। रवि की जिज्ञासा और गहरी हो गई। सर, हम इन वित्तीय विवरणों को कैसे समायोजित करें? शिक्षक ने आगे कहा, सबसे पहले आपको सामान्य मूल्य सूचकांक और मुद्रास्फीति की वर्तमान दर की पहचान करने की आवश्यकता है। फिर वित्तीय विवरणों को रिपोर्टिंग तिथि पर मुद्रा की क्रय शक्ति के संदर्भ में पुनः प्रस्तुत किया जाना चाहिए। इसमें मूल्य सूचकांक का उपयोग करके ऐतिहासिक लागतों को वर्तमान मात्रा में परिवर्तित करना शामिल है। रवि ने एक पल के लिए इस पर विचार किया। तो अगर मैंने पिछले साल एक लाख रुपए में एक संपत्ति खरीदी थी और तब से मूल्य सूचकांक काफ़ी बढ़ गया है, तो मुझे अपने वित्तीय विवरणों में उस संपत्ति के मूल्य को समायोजित करने की आवश्यकता होगी। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। मान लीजिए कि आपकी खरीदारी के बाद से मूल्य सूचकांक में 50 प्रतिशत की वृद्धि हुई है।
आप अपने वित्तीय विवरण में संपत्ति का मूल्य एक लाख पचास हजार रुपये तक समायोजित करेंगे। यह समायोजन सुनिश्चित करता है कि आपके वित्तीय विवरण अत्यधिक मुद्रास्फीति वाले माहौल में वास्तविक आर्थिक स्थिति को दर्शाते हैं। आगे समझने की उत्सुकता से रवि ने अपना हाथ उठाया। आय और व्यय के बारे में क्या? वे कैसे प्रभावित होते हैं? बहुत बढ़िया सवाल, शिक्षक ने उत्साहपूर्वक उत्तर दिया। आय और व्यय को भी समायोजित करने की आवश्यकता है। उदाहरण के लिए, यदि आपने पिछले वर्ष पचास हजार रुपये कमाए थे, तो उस राशि को आज की क्रय शक्ति को प्रतिबिंबित करने के लिए समायोजित करने की आवश्यकता होगी। यह समायोजन सुनिश्चित करता है कि वित्तीय विवरण के उपयोगकर्ता समय के साथ लेन देन के वास्तविक आर्थिक प्रभाव को समझ सकते हैं। रवि ने इस दृष्टिकोण के निहितार्थ के बारे में सोचा। तो अत्यधिक मुद्रास्फीति वाली अर्थव्यवस्थाओं में वित्तीय विवरणों को दोबारा बताकर मैं अपने व्यवसाय के प्रदर्शन और वित्तीय स्थिति की स्पष्ट तस्वीर प्रदान कर सकता हूँ। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। यह अभ्यास निवेशकों और लेनदारों जैसे हितधारकों को वित्तीय जानकारी को इस तरह से प्रस्तुत करके सूचित निर्णय लेने में मदद करता है जो वर्तमान आर्थिक वास्तविकताओं को दर्शाता है। जैसे जैसे पाठ आगे बढ़ा, शिक्षक ने वित्तीय विवरणों में किए गए समायोजन के बारे में जानकारी का खुलासा करने के महत्व पर प्रकाश डाला। आपको रिपोर्टिंग अवधि के दौरान उपयोग किए गए मूल्य सूचकांक और मुद्रास्फीति की सीमा के संबंध में खुलासे प्रदान करने होंगे। आपकी वित्तीय रिपोर्टिंग के आधार को समझने के लिए हितधारकों के लिए यह पारदर्शिता महत्वपूर्ण है। रवि को अपने ऊपर स्पष्टता और जिम्मेदारी का एहसास महसूस हुआ। इसलिए इंड एस उनतीस न केवल अत्यधिक मुद्रास्फीति वाली अर्थव्यवस्थाओं में वित्तीय रिपोर्ट करने के तरीके का मार्गदर्शन करता है, बल्कि वित्तीय रिपोर्टिंग में पारदर्शिता और प्रासंगिकता की आवश्यकता पर भी जोर देता है। बिल्कुल, शिक्षक ने गर्व से कहा। इंड एस उनतीस के सिद्धांतों का पालन करके आप यह सुनिश्चित करते हैं कि आपके वित्तीय विवरण चुनौतीपूर्ण आर्थिक परिस्थितियों में भी आपके व्यवसाय के प्रदर्शन का सच्चा प्रतिबिंब प्रदान करते हैं। जैसे ही कक्षा समाप्त हुई, रवि ने अत्यधिक मुद्रास्फीति वाली अर्थव्यवस्थाओं में वित्तीय रिपोर्टिंग के बारे में ज्ञान महसूस करते हुए कक्षा छोड़ दी। उन्होंने समझा कि हालांकि आर्थिक परिदृश्य अप्रत्याशित हो सकता है, सही सिद्धांतों का पालन करने से उन्हें सूचित वित्तीय निर्णय लेने में मार्गदर्शन मिल सकता है।
इस नए ज्ञान के साथ रवि ने आर्थिक माहौल की परवाह किए बिना वित्तीय रिपोर्टिंग की जटिलताओं से निपटने में खुद को सक्षम महसूस किया। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक उज्ज्वल दोपहर में जैसे ही कक्षा की खिड़कियों से सूरज की रोशनी आ रही थी, रवि ने अपने पसंदीदा शिक्षक से एक और आकर्षक पाठ के लिए उत्सुकता की भावना के साथ प्रवेश किया, जो जटिल वित्तीय विषयों को मनोरम कहानियों में बुनने की अपनी क्षमता के लिए प्रसिद्ध थे। आज का पाठ इंड एज बत्तीस के बारे में था, जो वित्तीय साधनों की प्रस्तुति पर केंद्रित है। रवि यह देखने के लिए उत्साहित थे कि उनके शिक्षक कहानी के माध्यम से इस विषय को कैसे प्रकट करेंगे। जैसे ही शिक्षक कक्षा में आए, उन्होंने स्वागत भरी मुस्कान के साथ अपने छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम वित्तीय साधनों की आकर्षक दुनिया का पता लगाएँगे और हम उन्हें अपने वित्तीय विवरणों में कैसे प्रस्तुत करते हैं। आइए कल्पना करें कि रवि, आपने अपनी किताबों की दुकान की पूंजी बढ़ाने के लिए विभिन्न वित्तीय साधनों में निवेश करने का फैसला किया है। यह कहानी इंडस्ट्रीज एस बत्तीस के सिद्धांतों को स्पष्ट करेगी। रवि उत्सुकता से झुक गया। वित्तीय साधनों से आपका क्या तात्पर्य है, श्रीमान? शिक्षक ने शुरू किया, वित्तीय उपकरण ऐसे अनुबंध हैं जो एक इकाई के लिए वित्तीय संपत्ति और दूसरे के लिए वित्तीय दायित्व या इक्विटी उपकरण बनाते हैं। आपके मामले में, यदि आप अपनी किताबों की दुकान के लिए धन जुटाने या किसी कंपनी के शेयरों में निवेश करने के लिए बांड जारी करने का निर्णय लेते हैं, तो इन गतिविधियों में वित्तीय उपकरण शामिल होते हैं। रवि ने अवधारणा को समझने की शुरुआत करते हुए सिर हिलाया। तो बांड और शेयर वित्तीय साधनों के उदाहरण हैं? बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। इंड एस बत्तीस के तहत हमें वित्तीय उपकरणों को उनकी विशेषताओं के आधार पर वित्तीय परिसंपत्तियों, वित्तीय देनदारियों या इक्विटी उपकरणों के रूप में वर्गीकृत करने की आवश्यकता है। इस वर्गीकरण को अपने वित्तीय विवरणों में सटीक रूप से प्रस्तुत करने के लिए समझना महत्वपूर्ण है। रवि ने स्पष्टीकरण के लिए उत्सुकता से अपना हाथ उठाया। इन श्रेणियों के बीच क्या अंतर है? शिक्षक ने समझाया, एक वित्तीय संपत्ति वह संपत्ति है जो नकद है या जिसे नकदी में परिवर्तित किया जा सकता है, जैसे प्राप्य खाते या स्टॉक में निवेश। दूसरी ओर वित्तीय देनदारियाँ वे दायित्व हैं जिनके लिए आपको किसी अन्य संस्था को नकदी या अन्य वित्तीय संपत्ति जैसे आपके द्वारा जारी किए गए ऋण या बांड वितरित करने की आवश्यकता होती है।
इक्विटी उपकरण किसी कंपनी में स्वामित्व का प्रतिनिधित्व करते हैं, जैसे शेयर। वर्गीकरण यह निर्धारित करने में मदद करता है कि ये उपकरण आपके वित्तीय विवरणों में कैसे रिपोर्ट किए जाते हैं। रवि ने एक पल के लिए इस बारे में सोचा। तो अगर मैं अपनी किताबों की दुकान के लिए धन जुटाने के लिए बांड जारी करता हूँ तो यह मेरे लिए एक वित्तीय दायित्व होगा। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। बांडधारकों को वापस भुगतान करना आपका दायित्व है। इसके विपरीत, यदि आप किसी अन्य कंपनी के शेयरों में निवेश करते हैं तो यह आपके लिए एक वित्तीय संपत्ति होगी, क्योंकि यह उस निवेश से भविष्य के नकदी प्रवाह के लिए आपके दावे का प्रतिनिधित्व करता है। रवि ने फिर से अपना हाथ उठाया, उसके चेहरे पर जिज्ञासा स्पष्ट थी। मेरे वित्तीय विवरणों में इन उपकरणों की प्रस्तुति के बारे में क्या? मैं उन्हें कैसे दिखाऊं? रवि के उत्साह से प्रसन्न होकर शिक्षक मुस्कुराए। इंड एस बत्तीस के तहत आपको वित्तीय उपकरणों को इस तरह प्रस्तुत करना होगा कि देनदारियों और इक्विटी के बीच स्पष्ट रूप से अंतर हो। आपको वित्तीय साधनों की प्रकृति और सीमा का खुलासा करना चाहिए, जिसमें उनके जोखिम और उन्हें कैसे प्रबंधित किया जाता है। उदाहरण के लिए, अपने बांड को देनदारियों के रूप में प्रस्तुत करते समय आप ब्याज दरों, भुगतान शर्तों और किसी भी अन्य प्रासंगिक जानकारी का भी उल्लेख करेंगे जो उपयोगकर्ताओं को आपके बुकस्टोर की वित्तीय स्थिति को समझने में मदद करती है। रवि ने इस पर ध्यान से विचार किया। तो उचित प्रस्तुति हितधारकों को न केवल संख्याएँ बल्कि मेरे वित्तीय साधनों के संदर्भ को भी देखने की अनुमति देती है। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। वित्तीय साधनों को स्पष्ट रूप से प्रस्तुत करके आप निवेशकों, लेनदारों और यहाँ तक कि अपने व्यावसायिक भागीदारों जैसे हितधारकों को अपनी वित्तीय स्थिति की पूरी समझ के आधार पर सूचित निर्णय लेने में सक्षम बनाते हैं। जैसे जैसे पाठ आगे बढ़ा, शिक्षक ने उचित प्रकटीकरण के महत्व पर प्रकाश डाला। आपको वित्तीय साधनों के वर्गीकरण, उनके उचित मूल्य और उनसे जुड़े जोखिमों में किसी भी बदलाव के बारे में भी जानकारी प्रदान करनी चाहिए। यह पारदर्शिता विश्वास पैदा करती है और सुनिश्चित करती है कि आपके वित्तीय विवरण प्रासंगिक और समझने योग्य बने रहें। रवि को अपने ऊपर स्पष्टता और जिम्मेदारी का एहसास महसूस हुआ। तो इंड एस बत्तीस न केवल वित्तीय उपकरणों को वर्गीकृत और प्रस्तुत करने का मार्गदर्शन करता है, बल्कि वित्तीय रिपोर्टिंग में पारदर्शिता और प्रासंगिकता के महत्व पर भी जोर देता है।
बिल्कुल, रवि, शिक्षक ने गर्व से कहा। इंड एस बत्तीस के सिद्धांतों का पालन करके आप यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपके वित्तीय विवरण आपके किताबों की दुकान की वित्तीय स्थिति को सटीक रूप से प्रतिबिंबित करते हैं, जिससे हितधारकों के लिए आपके व्यवसाय की जटिलताओं से निपटना आसान हो जाता है। जैसे ही कक्षा समाप्त हुई, रवि ने वित्तीय उपकरणों की प्रस्तुति के बारे में ज्ञान महसूस करते हुए कक्षा छोड़ दी। वह समझते थे कि जिस तरह से उन्होंने वित्तीय साधनों को वर्गीकृत और प्रकट किया है, वह महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित कर सकता है कि उनकी किताबों की दुकान को दूसरों द्वारा कैसे देखा जाता है। इस नए ज्ञान के साथ रवि ने अपने वित्तीय लेन देन को प्रभावी ढंग से और पारदर्शी तरीके से प्रबंधित करने में सक्षम महसूस किया, जिससे यह सुनिश्चित हो गया कि वह अपने व्यवसाय के वास्तविक वित्तीय स्वास्थ्य के बारे में बता सके। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक धूप भरी दोपहर में जब सूरज की सुनहरी किरणें कक्षा की खिड़कियों से छनकर आ रही थीं, रवि ने अपने पसंदीदा शिक्षक से एक और मनोरम पाठ के लिए उत्सुकता से कदम रखा, जो जटिल विषयों को आकर्षक कथाओं में बदलने के लिए जाने जाते हैं। आज का विषय इंड एस तैंतीस था, जो प्रति शेयर आय को संबोधित करता है, जो प्रति शेयर के आधार पर किसी कंपनी की लाभप्रदता को समझने के लिए आवश्यक अवधारणा है। रवि यह देखने के लिए उत्साहित था कि उसके शिक्षक इस महत्वपूर्ण विषय को कैसे उजागर करेंगे। जैसे ही शिक्षक ने प्रवेश किया, उन्होंने गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम प्रति शेयर आय की अवधारणा पर चर्चा करेंगे, जिसे अक्सर ईपीएस के रूप में संक्षिप्त किया जाता है। आइए कल्पना करें रवि कि आपकी किताबों की दुकान ने हाल ही में स्टेशनरी उत्पादों की एक नई श्रृंखला लॉन्च की है। यह रोमांचक उद्यम हमें इंड एस तैंतीस के सिद्धांतों को समझने में मदद करेगा। रवि उत्सुकतावश आगे की ओर झुक गया। प्रति शेयर आय का वास्तव में क्या मतलब है, श्रीमान? शिक्षक ने शुरू किया। प्रति शेयर आय एक वित्तीय मीट्रिक है जो इंगित करती है कि एक कंपनी अपने सामान्य स्टॉक के प्रत्येक बकाया शेयर के लिए कितना लाभ कमाती है। यह मीट्रिक निवेशकों के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यह उन्हें कंपनी की लाभप्रदता का आकलन करने और सूचित निवेश निर्णय लेने में मदद करता है। आपके मामले में जब आपकी किताबों की दुकान स्टेशनरी बेचने से लाभ कमाती है तो ईपीएस दिखाएगा कि उस लाभ का कितना हिस्सा आपकी किताबों की दुकान के प्रत्येक शेयर के कारण है।
रवि ने अवधारणा को समझना शुरू करते हुए सिर हिलाया। तो अगर मेरे पास सौ शेयर हैं और मेरी किताबों की दुकान एक लाख रुपए का लाभ कमाती है, तो मैं अपने ईपीएस की गणना कैसे करूंगा? बहुत अच्छा सवाल है, रवि, शिक्षक ने उत्तर दिया। ईपीएस की गणना करने के लिए आप शुद्ध लाभ को अवधि के दौरान बकाया शेयरों की भारित औसत संख्या से विभाजित करेंगे। इसलिए यदि आपकी किताबों की दुकान का शुद्ध लाभ एक लाख रुपए है और आपके पास सौ शेयर हैं, तो आपका ईपीएस एक हजार रुपये होगा। रवि ने एक पल के लिए इस बारे में सोचा। यदि मैं वर्ष के दौरान अधिक शेयर जारी करूं तो क्या होगा? इसका मेरी गणना पर क्या प्रभाव पड़ेगा? उत्कृष्ट बिंदु, शिक्षक ने उत्तर दिया। जब नए शेयर जारी किए जाते हैं तो आपको बकाया शेयरों की भारित औसत संख्या की गणना करनी चाहिए। इसका मतलब है कि अवधि की शुरुआत में आपके पास मौजूद शेयरों की संख्या, अवधि के दौरान जारी किए गए किसी भी शेयर और वापस खरीदे गए किसी भी शेयर पर विचार करना। यह गणना सुनिश्चित करती है कि ईपीएस किताबों की दुकान के वास्तविक प्रदर्शन को दर्शाता है। आगे समझने की उत्सुकता से रवि ने फिर से अपना हाथ उठाया। विभिन्न प्रकार के शेयरों के बारे में क्या? क्या वे ईपीएस को प्रभावित करते हैं? शिक्षक मुस्कुराए और सिर हिलाया। हाँ, वे करते हैं। इंड एस तैंतीस बेसिक ईपीएस और डाइल्यूटेड ईपीएस के बीच अंतर करता है। बेसिक ईपीएस की गणना केवल बकाया सामान्य शेयरों का उपयोग करके की जाती है, जबकि पतला ईपीएस जारी किए जा सकने वाले सभी संभावित शेयरों पर विचार करता है, जैसे परिवर्तनीय प्रतिभूतियां या स्टॉक विकल्प। यदि सभी परिवर्तनीय उपकरणों का प्रयोग किया गया तो यह आय में संभावित कमी को दर्शाते हुए प्रति शेयर आय का अधिक रूढ़िवादी दृष्टिकोण प्रदान करता है। रवि ने इस पर ध्यान से विचार किया। तो अगर मेरे पास ऐसे विकल्प हों जो अतिरिक्त शेयरों में परिवर्तित हो सकें, तो मुझे मूल और पतला ईपीएस दोनों की गणना करने की आवश्यकता होगी। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। यह अंतर हितधारकों के लिए उनके स्वामित्व और कंपनी की लाभप्रदता पर कमजोर पड़ने के संभावित प्रभाव को समझने के लिए महत्वपूर्ण है। जैसे जैसे पाठ आगे बढ़ा, शिक्षक ने ईपीएस की रिपोर्टिंग में पारदर्शिता के महत्व पर प्रकाश डाला। आपको गणना में उपयोग किए गए शेयरों की संख्या के मिलान के साथ साथ अपने आय विवरण के सामने मूल और पतला ईपीएस दोनों का खुलासा करना होगा। यह पारदर्शिता निवेशकों को अपने निवेश के सही मूल्य का आकलन करने की अनुमति देती है।
रवि को अपने ऊपर एक स्पष्टता का भाव महसूस हुआ। तो इंड एस तैंतीस न केवल ईपीएस की गणना के लिए एक विधि प्रदान करता है, बल्कि निवेशकों के लिए स्पष्ट प्रकटीकरण के महत्व पर भी जोर देता है। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने गर्व से कहा। इंड एस तैंतीस के सिद्धांतों का पालन करके आप सुनिश्चित करते हैं कि आपके वित्तीय विवरण आपके बुक स्टोर की लाभप्रदता का उचित दृश्य प्रस्तुत करते हैं, जिससे हितधारकों को सटीक जानकारी के आधार पर सूचित निर्णय लेने में मदद मिलती है। जैसे ही कक्षा समाप्त हुई, रवि प्रति शेयर आय के बारे में ज्ञान महसूस करते हुए कक्षा से बाहर चला गया। वह समझ गया कि यह मीट्रिक सिर्फ एक संख्या नहीं थी, बल्कि उसकी किताबों की दुकान के वित्तीय स्वास्थ्य और लाभप्रदता का प्रतिबिंब थी। इस नए ज्ञान के साथ रवि ने संभावित निवेशकों के साथ प्रभावी ढंग से संवाद करने में सक्षम महसूस किया, जिससे यह सुनिश्चित हुआ कि वे उसकी किताबों की दुकान में अपने निवेश के मूल्य को समझें। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक तेज दोपहरी में पृष्ठभूमि में पक्षियों के चहचहाने की आवाज़ के साथ रवि अपनी कक्षा में चला गया, अपने पसंदीदा शिक्षक से एक और प्रेरणादायक पाठ के लिए उत्सुक था, जो जटिल वित्तीय अवधारणाओं को आनंदमय कहानियों में बदलने की अपनी क्षमता के लिए जाना जाता है। आज का विषय इंड एस चौंतीस था, जो अंतरिम वित्तीय रिपोर्टिंग से संबंधित है। रवि यह देखने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक कहानी कहने के माध्यम से इस अवधारणा को कैसे जीवन में लाएँगे। जैसे ही शिक्षक कमरे में दाखिल हुए, उन्होंने एक उज्ज्वल मुस्कान के साथ अपने छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम अंतरिम वित्तीय रिपोर्टिंग की दुनिया का पता लगाएँगे और यह आपके जैसे व्यवसायों के लिए क्यों आवश्यक है। आइए कल्पना करें रवि कि आपकी किताबों की दुकान अपनी पहली तिमाही रिपोर्ट की तैयारी कर रही है। यह परिदृश्य हमें इंडस्ट्रीज एस चौंतीस के सिद्धांतों को समझने में मदद करेगा। रवि उत्सुकतावश अपनी सीट पर बैठ गया। अंतरिम वित्तीय रिपोर्टिंग वास्तव में क्या है, श्रीमान? शिक्षक ने शुरू किया। अंतरिम वित्तीय रिपोर्टिंग एक पूर्ण वित्तीय वर्ष से कम अवधि के लिए तैयार किए गए वित्तीय विवरणों को संदर्भित करती है, जो अक्सर त्रैमासिक या अर्धवार्षिक परिणामों को कवर करती है। व्यवसाय हितधारकों को उनके वित्तीय प्रदर्शन और स्थिति के बारे में समय पर और प्रासंगिक जानकारी प्रदान करने के लिए ये अंतरिम रिपोर्ट तैयार करते हैं।
आपके मामले में आपकी किताबों की दुकान निवेशकों, लेनदारों और अन्य हितधारकों को आपके व्यवसाय की प्रगति के बारे में सूचित करने के लिए प्रत्येक तिमाही के अंत में एक अंतरिम रिपोर्ट तैयार करेगी। रवि ने अवधारणा को समझना शुरू करते हुए सिर हिलाया। तो अंतरिम रिपोर्टें स्नैपशॉट की तरह हैं कि मेरी किताबों की दुकान पूरे साल कैसे चल रही है। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। अंतरिम रिपोर्ट हितधारकों को वार्षिक रिपोर्ट की प्रतीक्षा करने के बजाय अधिक लगातार आधार पर आपकी किताबों की दुकान के प्रदर्शन का आकलन करने की अनुमति देती है। यह समय पर जानकारी जानकारीपूर्ण निर्णय लेने के लिए महत्वपूर्ण हो सकती है, जैसे कि आपकी किताबों की दुकान में निवेश करना या ऋण देना। आगे समझने की उत्सुकता से रवि ने अपना हाथ उठाया। मुझे अपनी अंतरिम वित्तीय रिपोर्ट में क्या शामिल करना चाहिए? शिक्षक ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, इंड एस चौंतीस के तहत आपकी अंतरिम वित्तीय रिपोर्ट में एक संक्षिप्त बैलेंस शीट, एक संक्षिप्त आय विवरण, एक नकदी प्रवाह विवरण और पिछली वार्षिक रिपोर्ट के बाद से आपकी वित्तीय स्थिति में महत्वपूर्ण बदलावों को समझाने वाले नोट्स शामिल होने चाहिए। आपको पिछली अंतरिम अवधि की तुलनात्मक जानकारी भी शामिल करनी चाहिए, जिससे हितधारकों को समय के साथ रुझान और बदलाव देखने को मिल सके। रवि ने एक पल के लिए इस पर विचार किया। तो यह केवल संख्याएँ दिखाने के बारे में नहीं है, मुझे संदर्भ और स्पष्टीकरण भी प्रदान करने की आवश्यकता है। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। संदर्भ प्रदान करने से हितधारकों को आपके वित्तीय प्रदर्शन में किसी भी उतार-चढ़ाव को समझने में मदद मिलती है। उदाहरण के लिए, यदि आपकी किताबों की दुकान की बिक्री छुट्टियों के मौसम के दौरान बढ़ी है, तो आपको अपनी रिपोर्ट में इसका स्पष्टीकरण देना चाहिए। यह संदर्भ वित्तीय डेटा को स्पष्ट करने में मदद करता है और आपके व्यवसाय के स्वास्थ्य की अधिक व्यापक तस्वीर प्रदान करता है। रवि ने फिर से अपना हाथ उठाया, उसके चेहरे पर जिज्ञासा स्पष्ट थी। लेखांकन नीतियों के बारे में क्या? क्या मुझे अंतरिम रिपोर्टों के लिए भी वही अनुसरण करने की ज़रूरत है जैसा कि मैं वार्षिक रिपोर्टों के लिए करता हूँ? शिक्षक ने सोच समझकर सिर हिलाया। हाँ, आप करते हैं। इंडस्ट्रीज एस चौंतीस के तहत आपको अपनी अंतरिम रिपोर्टों में वही लेखांकन नीतियाँ लागू करनी चाहिए जो आप अपने वार्षिक वित्तीय विवरणों में उपयोग करते हैं।
हालाँकि, आपको अंतरिम अवधि के दौरान लेखांकन नीतियों या अनुमानों में किसी भी महत्वपूर्ण बदलाव के बारे में अधिक विवरण प्रदान करने की आवश्यकता हो सकती है। पारदर्शिता कुंजी है। रवि को अपने ऊपर ज़िम्मेदारी का एहसास महसूस हुआ। तो अंतरिम रिपोर्ट सटीक, पारदर्शी और मेरी वार्षिक रिपोर्ट के अनुरूप होनी चाहिए। बिल्कुल, रवि शिक्षक ने गर्व से कहा। इंड एस चौंतीस के सिद्धांतों का पालन करके आप सुनिश्चित करते हैं कि आपकी अंतरिम वित्तीय रिपोर्टें आपके बुकस्टोर के प्रदर्शन का सही प्रतिबिंब प्रदान करती हैं, जिससे हितधारकों को विश्वसनीय जानकारी के आधार पर सूचित निर्णय लेने में सक्षम बनाया जाता है। जैसे ही कक्षा समाप्त हुई, रवि ने अंतरिम वित्तीय रिपोर्टिंग के बारे में ज्ञान प्राप्त करते हुए कक्षा छोड़ दी। उन्होंने समझा कि ये रिपोर्टें पूरे वर्ष उनकी किताबों की दुकान के वित्तीय स्वास्थ्य को संप्रेषित करने के लिए महत्वपूर्ण उपकरण थीं। इस नए ज्ञान के साथ रवि ने अपनी अंतरिम रिपोर्ट प्रभावी ढंग से तैयार करने में सक्षम महसूस किया, जिससे यह सुनिश्चित हुआ कि वह हितधारकों को अपनी किताबों की दुकान की प्रगति के बारे में समय पर और प्रासंगिक जानकारी प्रदान कर सके। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक बरसाती दोपहर में कक्षा की खिड़कियों से टकराती बारिश की बूंदों की लयबद्ध ध्वनि के साथ रवि परिचित स्थान में चले गए, अपने पसंदीदा शिक्षक से एक और ज्ञानवर्धक पाठ के लिए उत्सुक थे, जो अपनी मनमोहक कहानी कहने की क्षमताओं के लिए जाने जाते हैं। आज का विषय इंड एस छत्तीस था, जो परिसंपत्तियों की हानि से संबंधित है। रवि यह देखने के लिए उत्साहित था कि उसके शिक्षक इस महत्वपूर्ण अवधारणा को एक कहानी के माध्यम से कैसे समझाएँगे। जैसे ही शिक्षक अपनी कुर्सी पर बैठे, उन्होंने गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ अपने छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम संपत्ति हानि की अवधारणा पर विचार करेंगे। आइए कल्पना करें, रवि, कि आपकी किताबों की दुकान कुछ वर्षों से चल रही है और आपने विभिन्न संपत्तियों जैसे अलमारियों, कंप्यूटर और इन्वेंट्री में निवेश किया है। यह परिदृश्य हमें इंडस्ट्रीज एस छत्तीस को समझने में मदद करेगा। रवि अंदर झुक गया, यह जानने को उत्सुक था कि यह कैसे सामने आएगा। संपत्ति की हानि से आपका क्या तात्पर्य है, श्रीमान? शिक्षक ने शुरू किया, संपत्ति की हानि तब होती है जब किसी परिसंपत्ति की वहन राशि उसकी वसूली योग्य राशि से अधिक हो जाती है, जिसका अर्थ है कि यह अब बैलेंस शीट पर अपने मूल्य को उचित ठहराने के लिए पर्याप्त भविष्य के नकदी प्रवाह उत्पन्न नहीं कर सकती है।
सरल शब्दों में, यदि कोई परिसंपत्ति अपेक्षित रिटर्न नहीं ला रही है या यदि उसका मूल्य काफी कम हो गया है, तो यह खराब हो सकता है। रवि ने अवधारणा को समझने की शुरुआत करते हुए सिर हिलाया। तो यदि पास में एक नए प्रतिस्पर्धी के खुलने के कारण मेरी किताबों की दुकान की बिक्री में भारी गिरावट आती है, तो इसका मेरी संपत्ति पर क्या प्रभाव पड़ेगा? बहुत अच्छा अवलोकन, शिक्षक ने पुष्टि की। यदि आपकी किताबों की दुकान की बिक्री में गिरावट आ रही है और परिणामस्वरूप आपको एहसास होता है कि आपकी इन्वेंट्री या आपकी अलमारियों का मूल्य अब पुनर्प्राप्त नहीं किया जा सकता है, तो आपको यह आकलन करने की आवश्यकता होगी कि क्या ये संपत्तियां क्षतिग्रस्त हैं। आप उनकी वहन राशि की तुलना उनकी वसूली योग्य राशि से करेंगे। रवि ने स्पष्टीकरण के लिए उत्सुकता से अपना हाथ उठाया। मैं किसी परिसंपत्ति की वसूली योग्य राशि का निर्धारण कैसे करूं? शिक्षक ने समझाया, वसूली योग्य राशि किसी संपत्ति के उचित मूल्य को बेचने की लागत और उपयोग में उसके मूल्य को घटाकर जो अधिक है, वह है। उचित मूल्य वह कीमत है जिस पर आप परिसंपत्ति को बाजार में बेच सकते हैं, जबकि उपयोग में मूल्य परिसंपत्ति से प्राप्त होने वाले भविष्य के नकदी प्रवाह के वर्तमान मूल्य को संदर्भित करता है। आपको यह मूल्यांकन नियमित रूप से करने की आवश्यकता है, खासकर जब ऐसे संकेत हों कि कोई संपत्ति क्षतिग्रस्त हो सकती है। रवि ने एक पल के लिए इस बारे में सोचा। क्या होगा अगर मुझे पता चले कि मेरी एक संपत्ति खराब हो गई है? यदि आप यह निर्धारित करते हैं कि कोई संपत्ति वास्तव में क्षतिग्रस्त है, शिक्षक ने आगे कहा, आपको अपने वित्तीय विवरणों में एक हानि हानि को पहचानना चाहिए। इस हानि की गणना वहन राशि और वसूली योग्य राशि के बीच अंतर के रूप में की जाती है। ऐसा करके आप सुनिश्चित करते हैं कि आपके वित्तीय विवरण आपके किताबों की दुकान की वित्तीय स्थिति का सही और निष्पक्ष दृश्य दर्शाते हैं। रवि ने फिर से अपना हाथ उठाया, उसके चेहरे पर जिज्ञासा स्पष्ट थी। उलटफेर के बारे में क्या? यदि भविष्य में परिसंपत्ति का मूल्य बढ़ता है तो क्या मैं हानि की भरपाई कर सकता हूँ? रवि के प्रश्न से प्रसन्न होकर शिक्षक मुस्कुराए। हाँ, सचमुच। यदि हानि के कारण अब मौजूद नहीं है तो इंडस्ट्रीज एस छत्तीस हानि हानि को उलटने की अनुमति देता है।
यदि आपकी किताबों की दुकान की बिक्री में सुधार होता है और परिसंपत्ति की वसूली योग्य राशि बढ़ जाती है, तो आप हानि हानि को इस हद तक उलट सकते हैं कि यह वहन राशि से अधिक न हो जो कि निर्धारित की गई होती यदि कोई हानि हानि की पहचान नहीं की गई होती। यह सुनिश्चित करता है कि आपके वित्तीय विवरण सटीक रहें और आपकी संपत्ति का सही मूल्य प्रतिबिंबित करें। रवि ने इस पर ध्यान से विचार किया। तो हानि का आकलन करना एक सतत प्रक्रिया है और मुझे अपनी संपत्ति के मूल्यों के बारे में सतर्क रहने की ज़रूरत है। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। नियमित मूल्यांकन आपको अपने व्यवसाय के बारे में सूचित निर्णय लेने में मदद करता है और यह सुनिश्चित करता है कि आपके वित्तीय विवरण आपके किताबों की दुकान के स्वास्थ्य का सही प्रतिनिधित्व प्रदान करते हैं। इंडस्ट्रीज एएस छत्तीस व्यवसायों को परिसंपत्ति मूल्यों की सटीक रिपोर्टिंग करके पारदर्शिता और जवाबदेही बनाए रखने के लिए प्रोत्साहित करता है। जैसे ही कक्षा समाप्त हुई, रवि ने संपत्ति की हानि के बारे में ज्ञान महसूस करते हुए कक्षा छोड़ दी। उन्होंने समझा कि उनकी किताबों की दुकान के वित्तीय स्वास्थ्य को सटीक रूप से प्रतिबिंबित करने के लिए नियमित रूप से उनकी संपत्ति की हानि का आकलन करना महत्वपूर्ण था। इस नए ज्ञान के साथ रवि ने अपनी संपत्तियों की सावधानीपूर्वक निगरानी करने में खुद को सशक्त महसूस किया और यह सुनिश्चित किया कि वह सोच समझकर निर्णय लें जिससे लंबे समय में उनके व्यवसाय को लाभ होगा। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। शरद ऋतु की एक ठंडी दोपहर में कक्षा की खिड़की के बाहर धीरे धीरे पत्ते गिर रहे थे। रवि ने प्रवेश किया, अपने प्रसिद्ध शिक्षक से एक और पाठ के लिए उत्साह से भरा हुआ, जो जटिल अवधारणाओं को मनोरम कहानियों में बुनने के लिए प्रसिद्ध था। आज का विषय इंड एस सैंतीस था, जिसमें प्रावधान, आकस्मिक देनदारियाँ और आकस्मिक संपत्तियाँ शामिल हैं। रवि यह जानने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक इस अवधारणा को कैसे जीवन में लाएँगे। जैसे ही शिक्षक अंदर आए, उन्होंने अपनी खास गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम प्रावधानों और आकस्मिकताओं की आकर्षक दुनिया का पता लगाएँगे। आइए कल्पना करें, रवि, कि आपकी किताबों की दुकान को हाल ही में कुछ अप्रत्याशित चुनौतियों का सामना करना पड़ा है।
यह परिदृश्य हमें इंडस्ट्रीज एएस सैंतीस को समझने में मदद करेगा। कनेक्शन के बारे में उत्सुक होकर रवि अंदर आ गया। प्रावधानों और आकस्मिकताओं से आपका क्या तात्पर्य है, श्रीमान? शिक्षक ने शुरू किया, वित्तीय रिपोर्टिंग में एक प्रावधान वह राशि है जिसे आप भविष्य के दायित्व या व्यय के लिए अपने खातों में अलग रखते हैं, जो संभावित है, लेकिन समय या राशि में अनिश्चित है। उदाहरण के लिए, मान लें कि आप आपूर्तिकर्ता के साथ विवाद के कारण कुछ कानूनी लागतों का सामना करने की उम्मीद करते हैं। आप उस व्यय के लिए एक प्रावधान को पहचानेंगे, भले ही भुगतान की सटीक राशि और समय अभी तक ज्ञात नहीं है। रवि ने सिर हिलाया, समझने लगा। तो कोई प्रावधान भविष्य के खर्चों के लिए सुरक्षा जाल की तरह है। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। प्रावधानों को पहचानकर आप यह सुनिश्चित करते हैं कि आपके वित्तीय विवरण आपके बुकस्टोर की वित्तीय स्थिति की अधिक सटीक तस्वीर दर्शाते हैं। यह अभ्यास आपको वास्तविक खर्चों के उत्पन्न होने की प्रतीक्षा किए बिना संभावित देनदारियों के लिए तैयार होने में मदद करता है। रवि ने उत्सुकतावश फिर से अपना हाथ उठाया। आकस्मिक देनदारियों के बारे में क्या? वे प्रावधानों से किस प्रकार भिन्न हैं? रवि की जिज्ञासा से प्रसन्न होकर शिक्षक मुस्कुराए। बढ़िया सवाल। आकस्मिक दायित्व एक संभावित दायित्व है जो भविष्य की घटना के परिणाम के आधार पर उत्पन्न हो सकता है। उदाहरण के लिए, यदि आप पर वर्तमान में किसी ग्राहक द्वारा मुकदमा दायर किया जा रहा है, लेकिन आपने अभी तक मामले का निपटारा नहीं किया है या परिणाम निर्धारित नहीं किया है, तो आप अपने वित्तीय विवरणों में इस आकस्मिक दायित्व के अस्तित्व का खुलासा करेंगे। हालाँकि आप इसे एक प्रावधान के रूप में तब तक नहीं पहचानेंगे जब तक यह संभव न हो जाए कि आपको भुगतान करना पड़ेगा। रवि ने एक क्षण सोचा। तो आकस्मिक देनदारियों को वित्तीय विवरणों में मान्यता नहीं दी जाती है, लेकिन यदि वे महत्वपूर्ण हैं तो उनका खुलासा करने की आवश्यकता है। बिल्कुल, शिक्षक ने उत्तर दिया। यह प्रकटीकरण सुनिश्चित करता है कि हितधारक संभावित जोखिमों से अवगत हैं जो आपके बुकस्टोर के भविष्य के वित्तीय प्रदर्शन को प्रभावित कर सकते हैं। वित्तीय रिपोर्टिंग में पारदर्शिता महत्वपूर्ण है। रवि ने और अधिक जानने की उत्सुकता से एक बार फिर अपना हाथ उठाया। आकस्मिक संपत्तियों के बारे में क्या? क्या वे आकस्मिक देनदारियों के समान हैं?
शिक्षक ने सिर हिलाया। हाँ, वे संबंधित अवधारणाएँ हैं, लेकिन इसके बजाय संभावित लाभों को दर्शाते हैं। आकस्मिक संपत्ति एक संभावित संपत्ति है जो किसी पिछली घटना से उत्पन्न होती है और इसकी पुष्टि केवल एक या अधिक अनिश्चित भविष्य की घटनाओं के घटित होने से ही होती है। उदाहरण के लिए, यदि आपके पास किसी पूर्व कर्मचारी के खिलाफ क्षतिपूर्ति का दावा है और आप जीतने की उम्मीद करते हैं, तो आप अपने वित्तीय विवरणों में इस आकस्मिक संपत्ति का खुलासा करेंगे। हालाँकि आकस्मिक देनदारियों की तरह आप इसे तब तक नहीं पहचानेंगे जब तक कि यह वस्तुतः निश्चित न हो जाए। रवि ने इस जानकारी पर विचार किया। तो प्रावधान, आकस्मिक देनदारियाँ और आकस्मिक संपत्तियाँ सभी वित्तीय रिपोर्टिंग में अनिश्चितताओं का प्रबंधन करने में मदद करती हैं। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने उत्साह से कहा। इंड एस सैंतीस का पालन करके आप न केवल नियामक आवश्यकताओं का अनुपालन करते हैं, बल्कि संभावित भविष्य के दायित्वों और संपत्तियों के बारे में प्रासंगिक जानकारी प्रदान करके अपने हितधारकों के बीच विश्वास भी बढ़ाते हैं। पारदर्शिता का यह स्तर हर किसी को सूचित निर्णय लेने में मदद करता है। जैसे ही कक्षा समाप्त हुई, रवि प्रावधानों, आकस्मिक देनदारियों और आकस्मिक संपत्तियों के बारे में प्रबुद्ध महसूस करने लगा। उन्होंने अपनी किताबों की दुकान के वित्तीय प्रबंधन में अनिश्चितताओं के लिए तैयारी के महत्व को समझा। इस नए ज्ञान के साथ रवि ने इन अवधारणाओं को प्रभावी ढंग से लागू करने के लिए सशक्त महसूस किया, जिससे यह सुनिश्चित हुआ कि उन्होंने अपने और अपने हितधारकों के लिए एक स्पष्ट और पारदर्शी वित्तीय तस्वीर बनाए रखी। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक धूप भरी दोपहर में जब कक्षा की खिड़कियों से सूरज की रोशनी आ रही थी, रवि ने उत्सुकता से प्रवेश किया। वह अपने प्रिय शिक्षक से एक और आकर्षक पाठ की प्रतीक्षा कर रहा था, जो जटिल विषयों को मनोरम कहानियों में बदलने के लिए प्रसिद्ध था। आज का विषय इंड एज अड़तीस था, जो अमूर्त संपत्तियों को कवर करता है। रवि यह देखने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक इस जटिल अवधारणा को कैसे समझाएँगे। जैसे ही शिक्षक ने प्रवेश किया, उन्होंने उत्साह के साथ अपने छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम अमूर्त संपत्तियों की आकर्षक दुनिया के बारे में जानेंगे। आइए कल्पना करें रवि कि आपकी किताबों की दुकान सिर्फ किताबें बेचने की जगह नहीं है, बल्कि रचनात्मकता, विचारों और नवीनता का केंद्र भी है।
यह परिदृश्य हमें इंडस्ट्रीज एस अड़तीस को समझने में मदद करेगा। रवि उत्सुकतावश अपनी सीट पर बैठ गया। अमूर्त संपत्ति वास्तव में क्या है, श्रीमान? शिक्षक ने शुरू किया, अमूर्त संपत्तियाँ गैरमौद्रिक संपत्तियाँ हैं जिनमें भौतिक पदार्थ की कमी होती है, लेकिन आपके व्यवसाय को मूल्य प्रदान करती है। उनमें ट्रेडमार्क, पेटेंट, कॉपीराइट और सद्भावना जैसी चीजें शामिल हो सकती हैं। उदाहरण के लिए, कल्पना करें कि आपने अपनी किताबों की दुकान के लिए एक अनोखा लोगो बनाया है जिसे ग्राहक पसंद करते हैं और पहचानते हैं। वह लोगो एक अमूर्त संपत्ति है क्योंकि इसका मूल्य है, भले ही इसे छुआ नहीं जा सकता। रवि ने सिर हिलाया, विचार समझने लगा। तो अमूर्त संपत्तियाँ मेरे व्यवसाय के लिए महत्वपूर्ण हैं, भले ही वे भौतिक वस्तुएँ न हों। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। अमूर्त संपत्तियाँ आपके किताबों की दुकान के प्रतिस्पर्धात्मक लाभ में महत्वपूर्ण योगदान दे सकती हैं। उदाहरण के लिए, यदि आपके पास एक लोकप्रिय ब्रांड नाम है या आपने एक सफल मार्केटिंग रणनीति विकसित की है, तो ये तत्व ग्राहकों को आकर्षित कर सकते हैं और राजस्व उत्पन्न कर सकते हैं। हालाँकि इंड एएस अड़तीस यह बताता है कि इन संपत्तियों को कैसे पहचाना जाए, मापा जाए और उनका खुलासा कैसे किया जाए। अधिक जानकारी के लिए उत्सुक होकर रवि ने अपना हाथ उठाया। मैं अपने वित्तीय विवरणों में किसी अमूर्त संपत्ति को कैसे पहचानूं? शिक्षक ने समझाया, किसी अमूर्त संपत्ति को पहचानने के लिए उसे कुछ मानदंडों को पूरा करना होगा। सबसे पहले यह पहचानने योग्य होना चाहिए, जिसका अर्थ है कि यह आपके व्यवसाय से अलग हो सकता है या संविदात्मक अधिकारों से उत्पन्न हो सकता है। दूसरा, इसे आपके किताबों की दुकान द्वारा नियंत्रित किया जाना चाहिए और तीसरा, इसे भविष्य में आर्थिक लाभ प्रदान करना चाहिए। उदाहरण के लिए, यदि आप अपनी इन्वेंट्री के प्रबंधन के लिए एक नया सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन बनाते हैं और यह इन मानदंडों को पूरा करता है, तो आप इसे एक अमूर्त संपत्ति के रूप में पहचान सकते हैं। रवि ने एक पल के लिए इस बारे में सोचा। अमूर्त संपत्ति के मूल्य को मापने के बारे में क्या? मैं उनका मूल्य कैसे निर्धारित करूँ? शिक्षक ने उत्तर दिया, अमूर्त संपत्ति को दो तरीकों से मापा जा सकता है, लागत मॉडल और पुनर्मूल्यांकन मॉडल। लागत मॉडल के तहत आप परिसंपत्ति को उसकी लागत पर किसी भी संचित परिशोधन और हानि हानि को घटाकर पहचानते हैं।
उदाहरण के लिए, यदि आपने एक नई ब्रांडिंग रणनीति विकसित करने के लिए पैसा खर्च किया है, तो वह लागत अमूर्त संपत्ति के मूल्यांकन का आधार बन जाती है। पुनर्मूल्यांकन मॉडल के तहत आप संपत्ति को उसके उचित मूल्य पर माप सकते हैं यदि उस संपत्ति के लिए एक सक्रिय बाजार मौजूद है, लेकिन अमूर्त संपत्ति के लिए यह कम आम है। रवि ने फिर से अपना हाथ उठाया, उसकी आँखों में जिज्ञासा चमक उठी। परिशोधन के बारे में क्या? अमूर्त संपत्तियों का परिशोधन मूर्त संपत्तियों की तरह किया जाता है। शिक्षक ने सिर हिलाया। हाँ, वे करते हैं। सॉफ्टवेयर जैसी सीमित उपयोगी जीवन वाली अमूर्त संपत्तियाँ उनके अपेक्षित उपयोगी जीवन पर परिशोधित की जाती हैं। यह प्रक्रिया परिसंपत्ति की लागत को उस अवधि में फैलाती है जिससे आर्थिक लाभ उत्पन्न होने की उम्मीद होती है। दूसरी ओर सद्भावना जैसी अनिश्चित उपयोगी जीवन वाली अमूर्त संपत्तियों का परिशोधन नहीं किया जाता है, बल्कि सालाना हानि के लिए परीक्षण किया जाता है। रवि ने इस पर ध्यान से विचार किया। तो अमूर्त संपत्तियों का प्रबंधन भौतिक संपत्तियों के प्रबंधन जितना ही महत्वपूर्ण है और मुझे उनके मूल्य और परिशोधन पर नज़र रखने की ज़रूरत है। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने उत्तर दिया। अपनी अमूर्त संपत्तियों को पहचानने और उचित तरीके से प्रबंधित करके आप न केवल इंड एस अड़तीस का अनुपालन करते हैं, बल्कि यह भी सुनिश्चित करते हैं कि आपकी किताबों की दुकान के वित्तीय विवरण इसके वास्तविक मूल्य को सटीक रूप से प्रतिबिंबित करते हैं। यह पारदर्शिता निवेशकों और हितधारकों को आपके व्यवसाय की वास्तविक संपत्ति से परे उसके मूल्य को समझने में मदद करती है। जैसे ही कक्षा समाप्त हुई, रवि अमूर्त संपत्ति के बारे में ज्ञान प्राप्त करते हुए कमरे से बाहर चला गया। उन्होंने अपनी किताबों की दुकान में मूल्य जोड़ने और उन्हें पहचानने, मापने और उन्हें सटीक रूप से प्रकट करने के महत्व को समझा। इस नए ज्ञान के साथ रवि ने अमूर्त संपत्तियों का प्रभावी ढंग से लाभ उठाने में खुद को सशक्त महसूस किया, जिससे यह सुनिश्चित हुआ कि उनकी किताबों की दुकान प्रतिस्पर्धी बाजार में फल फूल सके। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक उज्ज्वल और हवादार दोपहर में जैसे ही सूरज ने कक्षा की खिड़कियों से चंचल छाया डाली, रवि ने प्रत्याशा की भावना के साथ प्रवेश किया। जिस तरह से उनके शिक्षक ने जटिल अवधारणाओं को आकर्षक कहानियों में बदला, वह उन्हें बहुत पसंद आया। आज का पाठ इंड एस चालीस पर केंद्रित है, जो निवेश संपत्ति से संबंधित है।
रवि यह देखने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक इस विषय पर कैसे प्रकाश डालेंगे। जैसे ही शिक्षक ने कक्षा में सबसे आगे अपना स्थान ग्रहण किया, उन्होंने अपनी विशिष्ट मुस्कान के साथ छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम निवेश संपत्तियों की दिलचस्प दुनिया का पता लगाएँगे। आइए कल्पना करें रवि कि आपने अपने बिजनेस पोर्टफोलियो को बढ़ाने के लिए अपनी किताबों की दुकान के लिए कुछ संपत्तियों में निवेश करने का फैसला किया है। यह परिदृश्य हमें इंडस्ट्रीज एस चालीस को समझने में मदद करेगा। रवि उत्सुकता से झुक गया। निवेश संपत्ति क्या है, सर? शिक्षक ने शुरू किया। निवेश संपत्ति को माल या सेवाओं के उत्पादन या आपूर्ति में उपयोग या प्रशासनिक उद्देश्यों के बजाय किराया अर्जित करने या पूंजीगत प्रशंसा या दोनों के लिए रखी गई संपत्ति के रूप में परिभाषित किया गया है। सीधे शब्दों में कहें तो यदि आप किराए पर देने के लिए या समय के साथ मूल्य में वृद्धि के लिए अपने पास रखने के लिए कोई इमारत खरीदते हैं तो उस संपत्ति को एक निवेश संपत्ति माना जाता है। रवि की आँखें समझ से चमक उठीं। तो अगर मैं एक जगह खरीदता हूँ और इसे किसी अन्य किताबों की दुकान पर किराए पर देता हूँ तो इसे निवेश संपत्ति के रूप में गिना जाएगा। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। निवेश संपत्तियों में भूमि या भवन शामिल हो सकते हैं और वे आम तौर पर उन संपत्तियों से अलग होते हैं जिनका उपयोग सीधे आपके व्यवसाय संचालन में किया जाता है। उदाहरण के लिए, वह स्थान जहां आप अपनी किताबों की दुकान संचालित करते हैं एक निवेश संपत्ति नहीं है क्योंकि इसका उपयोग आपकी व्यावसायिक गतिविधियों के लिए किया जाता है। जिज्ञासा बुदबुदाते हुए रवि ने अपना हाथ उठाया। मैं अपने वित्तीय विवरणों में निवेश संपत्तियों का हिसाब कैसे दूं? शिक्षक ने उत्तर दिया, इंड एस चालीस के तहत आप निवेश संपत्तियों के लेखांकन के लिए दो मॉडलों के बीच चयन कर सकते हैं, लागत मॉडल और उचित मूल्य मॉडल। यदि आप लागत मॉडल अपनाते हैं तो आप निवेश संपत्ति को लागत, कम संचित मूल्यह्रास और किसी भी हानि हानि पर मापेंगे। इसके विपरीत, यदि आप उचित मूल्य मॉडल चुनते हैं तो आप निवेश संपत्ति को उसके उचित मूल्य पर मापेंगे, लाभ या हानि में परिवर्तन के साथ। रवि ने एक पल के लिए इस पर विचार किया। उचित मूल्य मॉडल का उपयोग करने के क्या लाभ हैं?
शिक्षक ने समझाया, उचित मूल्य मॉडल बाजार की स्थितियों को प्रतिबिंबित करते हुए संपत्ति के मूल्य का अधिक वर्तमान दृष्टिकोण प्रदान करता है। यदि संपत्ति के मूल्य तेजी से बदल रहे हैं तो यह दृष्टिकोण विशेष रूप से फायदेमंद हो सकता है। हालाँकि इसके लिए नियमित पुनर्मूल्यांकन और एक विश्वसनीय माप प्रक्रिया की आवश्यकता होती है। दूसरी ओर लागत मॉडल सरल है और कम बार मूल्यांकन की आवश्यकता होती है। अधिक जानकारी के लिए उत्सुक होकर रवि ने फिर से अपना हाथ उठाया। क्या निवेश संपत्तियों के बारे में मुझे कोई विशेष खुलासे करने की आवश्यकता है? बहुत बढ़िया सवाल, शिक्षक ने कहा। हाँ, इंडस्ट्रीज एएस चालीस को विशिष्ट प्रकटीकरण की आवश्यकता है। यदि आप लागत मॉडल का उपयोग कर रहे हैं तो आपको उपयोग किए गए माप के आधार, निवेश संपत्तियों का उचित मूल्य और संपत्ति पर किसी भी प्रतिबंध के बारे में विवरण का खुलासा करना होगा। इसके अतिरिक्त, यदि आपके पास संपत्ति से संबंधित कोई किराए की आय या परिचालन व्यय है तो उसका भी खुलासा किया जाना चाहिए। रवि ने एक पल के लिए इस बारे में सोचा। तो पारदर्शिता और अनुपालन के लिए इस सारी जानकारी पर नज़र रखना महत्वपूर्ण है। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। निवेश संपत्तियों का उचित लेखांकन न केवल इंड एस चालीस का अनुपालन सुनिश्चित करता है, बल्कि हितधारकों को आपकी वित्तीय स्थिति और आपके निवेश से संभावित आय के बारे में बहुमूल्य जानकारी भी प्रदान करता है। जैसे जैसे कक्षा समाप्त होने लगी, रवि को निवेश संपत्तियों की संभावनाओं के बारे में उत्साह महसूस हुआ। उन्होंने परिचालन और निवेश संपत्तियों के साथ साथ लेखांकन विधियों और प्रकटीकरणों के बीच अंतर करने के महत्व को समझा। इस नए ज्ञान के साथ रवि ने निवेश के अवसरों का पता लगाने के लिए सशक्त महसूस किया जो लेखांकन मानकों के अनुपालन को सुनिश्चित करते हुए उनकी किताबों की दुकान के वित्तीय भविष्य को बढ़ा सकता है। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक शांत दोपहर में बाहर पत्तों की सरसराहट की धीमी आवाज के साथ रवि ने कक्षा में प्रवेश किया, यह जानने के लिए उत्साहित था कि उसके शिक्षक ने आज कौन सी मनोरम कहानी तैयार की है। जटिल विषयों को आकर्षक आख्यानों में बदलने के लिए जाने जाने वाले शिक्षक इंड एस इकतालीस का पता लगाने वाले थे, जो कृषि से संबंधित है।
रवि शायद ही यह देखने के लिए इंतजार कर सके कि यह कैसे सामने आएगा। जैसे ही शिक्षक अंदर आए, उन्होंने अपनी विशेष गर्मजोशी के साथ छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम कृषि की आकर्षक दुनिया का पता लगाने जा रहे हैं और वित्तीय विवरणों में इसका हिसाब कैसे लगाया जाता है। कल्पना कीजिए रवि कि आप एक पारिवारिक खेत का प्रबंधन कर रहे हैं जहां आप विभिन्न प्रकार की फसलें उगाते हैं। यह परिदृश्य हमें इंडस्ट्रीज एस इकतालीस को समझने में मदद करेगा। इस विचार से चकित होकर रवि अपनी सीट पर बैठ गया। इंड एस इकतालीस का मेरे फार्म के लिए क्या मतलब है, सर? शिक्षक ने शुरू किया। इंड एस इकतालीस कृषि गतिविधि के लिए लेखांकन उपचार पर मार्गदर्शन प्रदान करता है। कृषि गतिविधि में जैविक संपत्तियों का प्रबंधन शामिल है, जिसमें जीवित पौधे और जानवर शामिल हैं। उदाहरण के लिए, यदि आपके पास आम का बगीचा है तो पेड़ जैविक संपत्ति हैं और उत्पादित आम कृषि उपज माने जाते हैं। रवि ने अवधारणा को समझना शुरू करते हुए सिर हिलाया। तो आम के पेड़ एक संपत्ति हैं क्योंकि वे आय उत्पन्न कर सकते हैं? बिल्कुल रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। इंड एस इकतालीस के तहत जैविक संपत्तियों को बेचने की लागत घटाकर उनके उचित मूल्य पर मापा जाना चाहिए। इसका मतलब है कि आपको बाजार की कीमतों के आधार पर अपने आम के पेड़ों के मूल्य का अनुमान लगाना होगा, आम बेचने से जुड़ी किसी भी लागत को घटाकर। यह माप सुनिश्चित करता है कि आपके वित्तीय विवरण आपकी कृषि परिसंपत्तियों का सही मूल्य दर्शाते हैं। रवि ने और अधिक जानने के लिए उत्सुक होकर अपना हाथ उठाया। उन फसलों का क्या जो मैं काटता हूँ? मैं उनका हिसाब कैसे दूं? शिक्षक ने उत्तर दिया, एक बार जब आप फसल काट लेते हैं तो वे कृषि उत्पाद बन जाते हैं। फसल के समय आपको उन्हें बेचने की लागत घटाकर उनके उचित मूल्य पर मापना चाहिए। यह आपकी इन्वेंट्री बन जाती है, जिसे आप अपने वित्तीय विवरणों में पहचान लेंगे। उदाहरण के लिए, एक बार जब आप आम चुन लेते हैं तो आप उनके बेचने तक उनका मूल्य इन्वेंट्री के रूप में दर्ज करेंगे। रवि ने एक पल के लिए इस पर विचार किया। यदि समय के साथ मेरी जैविक संपत्ति का मूल्य बदल जाए तो क्या होगा? क्या मुझे अपने खातों में उनका मूल्य समायोजित करते रहने की आवश्यकता है? हाँ, रवि, शिक्षक ने उत्साह से कहा। आपको प्रत्येक रिपोर्टिंग तिथि पर अपनी जैविक संपत्तियों को फिर से मापने की आवश्यकता होगी। यदि उचित मूल्य बदलता है तो आप लाभ या हानि में उन परिवर्तनों को पहचानते हैं।
यह प्रक्रिया सुनिश्चित करती है कि आपके वित्तीय विवरण सटीक रहें और आपके खेत के प्रदर्शन को दर्शाते रहें। रवि ने इस बारे में सोचा और दूसरा सवाल उठाया। अगर मुझे अपनी फसलों को प्रभावित करने वाली बीमारियों जैसी चुनौतियों का सामना करना पड़े तो क्या होगा? इसका मेरे वित्तीय विवरणों पर क्या प्रभाव पड़ेगा? शिक्षक ने सोच समझकर सिर हिलाया। अच्छा सवाल है। यदि आपकी जैविक संपत्ति बीमारी या प्रतिकूल मौसम की स्थिति के कारण हानि का सामना करती है तो आपको यह आकलन करना चाहिए कि क्या उनकी वहन राशि उनकी वसूली योग्य राशि से अधिक है। यदि ऐसा होता है तो आपको अपने वित्तीय विवरणों में हानि को पहचानने की आवश्यकता होगी। यह अभ्यास सुनिश्चित करता है कि कठिन समय में भी आपकी वित्तीय स्थिति का सटीक प्रतिनिधित्व किया जाता है। रवि मोहित हो गया। तो खेत के प्रबंधन में न केवल फसलें उगाना शामिल है, बल्कि उनके वित्तीय मूल्य पर नजर रखना और चुनौतियों के लिए तैयार रहना भी शामिल है। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने उत्तर दिया। इंड एज इकतालीस को समझने और लागू करने से आप अपने खेत के संसाधनों को प्रभावी ढंग से प्रबंधित कर सकते हैं, यह सुनिश्चित करते हुए कि आप अपनी जैविक संपत्तियों और कृषि उपज के मूल्य के बारे में सूचित रहें। यह ज्ञान आपको अपने खेत के भविष्य के लिए बेहतर निर्णय लेने में सशक्त बनाता है। जैसे ही कक्षा समाप्त हुई, रवि कृषि लेखांकन की जटिलताओं के बारे में प्रेरित और जानकार महसूस करते हुए चले गए। उन्होंने जैविक परिसंपत्तियों को मापने के महत्व और यह सुनिश्चित करने के लिए उचित मूल्य आकलन के महत्व को समझा कि उनके वित्तीय विवरण उनके पारिवारिक खेत के प्रदर्शन को सटीक रूप से प्रतिबिंबित करते हैं। इस नई समझ के साथ रवि ने अपनी फसलों और अपने वित्त दोनों को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने के लिए उपकरणों से लैस होकर कृषि की दुनिया को अपनाने के लिए तैयार महसूस किया। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक उज्ज्वल और धूप वाली दोपहर में रवि उत्सुक मुस्कान के साथ कक्षा में दाखिल हुआ, अपने प्रसिद्ध शिक्षक के एक और आकर्षक पाठ में डूबने के लिए तैयार था। आज का विषय इंड एज 101 था, जो भारतीय लेखांकन मानकों को पहली बार अपनाने पर केंद्रित है। रवि यह देखने के लिए इंतजार नहीं कर सकता था कि उसके शिक्षक इस जटिल विषय को एक आकर्षक कहानी में कैसे पिरोएंगे। जैसे ही शिक्षक कक्षा के सामने बैठे, उन्होंने छात्रों का गर्मजोशी से स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम यह समझने के लिए एक यात्रा पर निकलेंगे कि पहली बार भारतीय लेखांकन मानकों को अपनाने का क्या मतलब है।
आइए कल्पना करें, रवि, कि आपने अपने मौजूदा किताबों की दुकान को एक बड़े, अधिक गतिशील व्यवसाय में बदलने का फैसला किया है और अब आप पहली बार भारतीय लेखा मानकों को अपनाने के लिए तैयार हैं। यह परिदृश्य हमें इंड एज 101 का पता लगाने में मदद करेगा। रवि की जिज्ञासा बढ़ी। पहली बार इन मानकों को अपनाने का क्या मतलब है, सर? शिक्षक ने शुरू किया, इंड एस 101 वह ढांचा है जो आपके बुकस्टोर जैसी संस्थाओं को पिछले लेखांकन मानकों से भारतीय लेखा मानकों में संक्रमण करने के तरीके पर मार्गदर्शन करता है। यह परिवर्तन महत्वपूर्ण है क्योंकि इसके लिए नए सिद्धांतों की व्यापक समझ की आवश्यकता है और वे आपके वित्तीय विवरणों को कैसे प्रभावित करते हैं। इसे नए नियमों के साथ एक नए साहसिक कार्य की तैयारी के रूप में सोचें। रवि ने इस विचार से उत्सुक होकर सिर हिलाया। तो इन मानकों को अपनाने के लिए मुझे क्या कदम उठाने होंगे? शिक्षक ने समझाया, सबसे पहले आपको अपनी संक्रमण तिथि निर्धारित करने की आवश्यकता है, जो वह तारीख है जब आप इंड एस लागू करना शुरू करते हैं। इस तिथि पर आप एक प्रारंभिक बैलेंस शीट तैयार करेंगे जो नए मानकों का अनुपालन करती है। यह बैलेंस शीट आपकी वित्तीय स्थिति के स्नैपशॉट के रूप में कार्य करती है, जो इंड एस के तहत आपकी संपत्ति, देनदारियों और इक्विटी के मूल्यों को दर्शाती है। रवि ने और अधिक समझने की उत्सुकता से अपना हाथ उठाया। मेरे पिछले वित्तीय विवरणों के आंकड़ों के बारे में क्या? क्या मुझे उन्हें समायोजित करने की आवश्यकता है? उत्कृष्ट प्रश्न, रवि, शिक्षक ने उत्साहपूर्वक कहा। हाँ, आपको पुराने लेखांकन मानकों और नए इंड एएस के बीच किसी भी अंतर को प्रतिबिंबित करने के लिए अपने पिछले वित्तीय विवरणों को समायोजित करने की आवश्यकता होगी। इस समायोजन प्रक्रिया को सुलह के रूप में जाना जाता है। आप एक समाधान विवरण तैयार करेंगे जो बताता है कि आपके पिछले आंकड़े इंड एएस के तहत नए आंकड़ों से कैसे भिन्न हैं। रवि ने गहराई से सोचा, क्या होगा यदि ऐसे क्षेत्र हैं जहां नए मानक विभिन्न उपचारों की अनुमति देते हैं? मैं कैसे तय करूं कि मुझे क्या करना है? शिक्षक ने समझकर सिर हिलाया। इंड एस 101 के तहत विशिष्ट छूटें हैं जिन्हें आप संक्रमण करते समय चुन सकते हैं।
उदाहरण के लिए, आप संपत्ति, संयंत्र और उपकरण या वित्तीय साधनों के लिए कुछ छूट लागू करने का चुनाव कर सकते हैं। यह लचीलापन आपको यह सुनिश्चित करते हुए संक्रमण प्रक्रिया को सरल बनाने की अनुमति देता है कि आपके वित्तीय विवरण तुलनीय बने रहें। रवि ने सवालों से भरा दूसरा हाथ उठाया। क्या इस परिवर्तन के दौरान मुझे जो खुलासे करने की आवश्यकता है, उस पर कोई विशेष मार्गदर्शन है? हाँ है, शिक्षक ने उत्तर दिया। इंड एस 101 में आपसे ऐसी जानकारी प्रकट करने की अपेक्षा की जाती है, जो आपके वित्तीय विवरणों के उपयोगकर्ताओं को यह समझने में सक्षम बनाती है कि परिवर्तन ने आपकी वित्तीय स्थिति और प्रदर्शन को कैसे प्रभावित किया है। इसमें आपके संक्रमण की तारीख, आपके द्वारा लागू की गई छूट और आपकी प्रारंभिक बैलेंस शीट पर प्रभाव के बारे में विवरण शामिल हैं। जैसे जैसे पाठ आगे बढ़ता गया, रवि नए लेखांकन मानकों को अपनाने की जटिलता और महत्व से अधिक आकर्षित होता गया। उन्होंने महसूस किया कि यह परिवर्तन केवल संख्या के बारे में नहीं था, बल्कि हितधारकों के साथ पारदर्शिता और विश्वास सुनिश्चित करने के बारे में भी था। तो पहली बार इंड एएस को अपनाना मेरे व्यवसाय को बढ़ाने में एक महत्वपूर्ण कदम है, उन्होंने पूछा। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। इस परिवर्तन को सफलतापूर्वक नेविगेट करके आप न केवल लेखांकन मानकों का अनुपालन करते हैं, बल्कि बाजार में अधिक विश्वसनीयता और सफलता के लिए अपनी किताबों की दुकान को भी स्थापित करते हैं। सटीक और विश्वसनीय वित्तीय जानकारी प्रस्तुत करने की आपकी क्षमता आपके निवेशकों, ग्राहकों और अन्य हितधारकों में विश्वास पैदा करेगी। जैसे जैसे कक्षा समाप्त होने लगी, रवि इंड एस 101 को अपनाने की यात्रा के बारे में प्रबुद्ध महसूस करते हुए चले गए। उन्होंने परिवर्तन में शामिल कदमों, पिछले वित्तीय आंकड़ों को समेटने के महत्व और स्पष्ट प्रकटीकरण की आवश्यकता को समझा। इस नए ज्ञान के साथ रवि सशक्त महसूस कर रहे थे और अपने व्यावसायिक साहसिक कार्य को शुरू करने के लिए तैयार थे। उन्हें विश्वास था कि वह अपनी किताबों की दुकान के भविष्य के विकास और अखंडता को सुनिश्चित करते हुए भारतीय लेखा मानकों में परिवर्तन को सफलतापूर्वक प्रबंधित कर सकते हैं। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक जीवंत दोपहर में जब कक्षा की खिड़कियों से सूरज की किरणें आ रही थीं, रवि दिन के पाठ के बारे में जिज्ञासा की भावना के साथ पहुँचा। उनके शिक्षक, जो अपनी मनमोहक कहानी कहने की क्षमताओं के लिए जाने जाते हैं, इंड एस 102 के विषय में गहराई से जाने के लिए तैयार थे, जो शेयर आधारित भुगतान से संबंधित है।
रवि उत्सुकता से अपनी सीट पर बैठ गया, यह देखने के लिए उत्सुक था कि उसके शिक्षक इस अवधारणा को कैसे जीवन में लाएँगे। जैसे ही शिक्षक कक्षा के सामने बैठे, उन्होंने गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम शेयर आधारित भुगतान की दिलचस्प दुनिया का पता लगाएँगे। आइए कल्पना करें, रवि, कि आपने एक नई तकनीकी कंपनी शुरू की है और आप प्रतिभाशाली कर्मचारियों को उनके मुआवजे के हिस्से के रूप में अपने व्यवसाय में शेयर देकर आकर्षित करना चाहते हैं। यह परिदृश्य हमें इंडस्ट्रीज एस 102 को समझने में मदद करेगा। रवि उत्सुकतावश आगे की ओर झुक गया। तो भुगतान के रूप में शेयरों की पेशकश का क्या मतलब है, सर? शिक्षक ने शुरू किया, शेयर आधारित भुगतान तब होता है जब कोई कंपनी अपने कर्मचारियों को उनके पारिश्रमिक के हिस्से के रूप में शेयर या शेयर विकल्प प्रदान करती है। यह प्रथा कर्मचारियों के हितों को कंपनी के प्रदर्शन के साथ जोड़ती है और उन्हें इसकी सफलता में योगदान देने के लिए प्रेरित करती है। इंडस्ट्रीज एस 102 के तहत आपको अपने वित्तीय विवरणों में शेयर आधारित भुगतान से जुड़े व्यय को पहचानने की आवश्यकता होगी। रवि की आँखें चौड़ी हो गईं। मैं अपने कर्मचारियों को दिए गए शेयरों के खर्च की गणना कैसे करूँ? शिक्षक ने समझाया, खर्च को अनुदान तिथि पर दिए गए शेयरों या शेयर विकल्पों के उचित मूल्य पर मापा जाता है। उदाहरण के लिए, यदि आप अपने कर्मचारियों को किसी विशिष्ट मूल्य पर शेयर खरीदने के विकल्प देने का निर्णय लेते हैं, तो आपको उन विकल्पों के उचित मूल्य का आकलन उस समय करना होगा जब उन्हें विकल्प दिया गया हो। यह मूल्य तब निहित अवधि में खर्च किया जाता है, जो वह अवधि है जिसके दौरान कर्मचारियों को उन विकल्पों को अर्जित करने के लिए काम करना चाहिए। रवि ने स्पष्टता के लिए उत्सुकता से अपना हाथ उठाया। क्या होगा यदि मेरे द्वारा विकल्प देने के बाद शेयर की कीमत काफी बढ़ जाती है? क्या इससे खर्च बदल जाता है? बहुत अच्छा सवाल है, रवि, शिक्षक ने उत्तर दिया। अनुदान तिथि पर आपके द्वारा गणना किया गया उचित मूल्य वही रहता है, चाहे शेयर की कीमत में भविष्य में कोई भी बदलाव हो। हालाँकि यदि विकल्पों का प्रयोग किया जाता है तो कंपनी अतिरिक्त इक्विटी को पहचानती है और इसे अपने वित्तीय विवरणों में दर्शाती है। बाजार की कीमतों में उतार चढ़ाव के कारण विकल्पों से संबंधित प्रारंभिक व्यय नहीं बदलेगा। रवि ने इस अवधारणा पर गहराई से विचार किया। क्या शेयर आधारित भुगतानों के संबंध में मुझे खुलासे के लिए कोई विशिष्ट आवश्यकताएँ हैं?
हाँ, सचमुच, शिक्षक ने उत्तर दिया। इंड एस 102 के तहत कंपनियों को शेयर आधारित भुगतान व्यवस्था के बारे में विस्तृत खुलासे करने की आवश्यकता होती है। आपको दिए गए विकल्पों की संख्या, प्रयोग मूल्य और विकल्पों का उचित मूल्य जैसी जानकारी का खुलासा करना होगा। ये खुलासे हितधारकों को कंपनी की वित्तीय स्थिति और प्रदर्शन पर शेयर आधारित भुगतान के प्रभाव को समझने में मदद करते हैं। रवि की रुचि जगी। यदि मैं शेयर आधारित भुगतान योजना को रद्द करने या संशोधित करने का निर्णय लेता हूँ तो क्या होगा? शिक्षक ने सिर हिलाया। यदि आप शेयर आधारित भुगतान व्यवस्था को रद्द या संशोधित करते हैं तो आपको मूल निहित कार्यक्रम की परवाह किए बिना शेष व्यय को तुरंत पहचानने की आवश्यकता होगी। आपके वित्तीय विवरणों पर प्रभाव निर्धारित करने के लिए नई व्यवस्था के उचित मूल्य का भी आकलन करने की आवश्यकता होगी। जैसे जैसे पाठ आगे बढ़ा, रवि शेयर आधारित भुगतान की अवधारणा से अधिक आकर्षित होता गया। उन्होंने महसूस किया कि इस दृष्टिकोण से न केवल कर्मचारियों को प्रोत्साहन मिला, बल्कि खर्चों और प्रकटीकरणों के लेखांकन में भी सावधानीपूर्वक विचार करने की आवश्यकता थी। तो शेयर आधारित भुगतान का उपयोग करना मेरी कंपनी के लिए फायदेमंद हो सकता है, लेकिन इसमें लेखांकन में जिम्मेदारियाँ भी शामिल हैं, उन्होंने पूछा। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। शेयर आधारित भुगतान कंपनी की सफलता के साथ कर्मचारियों के हितों को जोड़ते हुए प्रतिभा को आकर्षित करने और बनाए रखने में मदद कर सकता है। हालाँकि आपकी वित्तीय रिपोर्टिंग में पारदर्शिता और सटीकता सुनिश्चित करने के लिए लेखांकन मानकों का पालन करना महत्वपूर्ण है। जैसे जैसे कक्षा समाप्त होने लगी, रवि को इंड एस 102 की पेचीदगियों के बारे में ज्ञान हो गया। वह समझ गए कि शेयर आधारित भुगतानों को कैसे मापना है, उचित मूल्य मूल्यांकन का महत्व और उचित प्रकटीकरण की आवश्यकता है। इस नए ज्ञान के साथ रवि ने खुद को सशक्त महसूस किया और शेयर आधारित भुगतान की दुनिया में नेविगेट करने के लिए तैयार हो गए। उन्हें विश्वास था कि वह लेखांकन मानकों का अनुपालन सुनिश्चित करते हुए प्रतिभाशाली व्यक्तियों को अपनी तकनीकी कंपनी में आकर्षित कर सकते हैं। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक तेज दोपहर में जब सुनहरी धूप कक्षा में गर्म चमक बिखेर रही थी, रवि ने यह जानने के लिए उत्साहित होकर प्रवेश किया कि उसके शिक्षक ने आज क्या मनमोहक पाठ तैयार किया है। जटिल विषयों को आकर्षक बनाने की अपनी क्षमता के लिए प्रसिद्ध शिक्षक को इंड एज 103 की अवधारणा का पता लगाने के लिए तैयार किया गया था, जो व्यावसायिक संयोजनों पर केंद्रित है।
रवि शायद ही यह देखने के लिए इंतजार कर सके कि यह कैसे सामने आएगा। जैसे ही शिक्षक ने कमरे में प्रवेश किया, उन्होंने अपनी सामान्य गर्मजोशी के साथ छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम व्यापारिक संयोजनों की दुनिया में उतरने जा रहे हैं। आइए कल्पना करें, रवि, कि आपने सफलतापूर्वक एक छोटी लेकिन लोकप्रिय बेकरी बनाई है और अब आप अपने व्यवसाय का विस्तार करने के लिए एक और बेकरी खरीदना चाहते हैं। यह परिदृश्य हमें इंडस्ट्रीज एस 103 को समझने में मदद करेगा। इस विचार से चकित होकर रवि अपनी सीट पर बैठ गया। दूसरा व्यवसाय हासिल करने का क्या मतलब है, सर? शिक्षक ने शुरू किया, एक व्यावसायिक संयोजन तब होता है जब एक कंपनी दूसरी कंपनी पर नियंत्रण प्राप्त कर लेती है। यह इसकी परिसंपत्तियों, शेयरों के अधिग्रहण या यहाँ तक कि विलय के माध्यम से भी हो सकता है। इंडस्ट्रीज एस 103 के तहत यह निर्धारित करना आवश्यक है कि क्या लेनदेन एक व्यावसायिक संयोजन है और यदि यह है तो आपको इसका उचित हिसाब लगाना होगा। रवि ने अवधारणा को समझना शुरू करते हुए सिर हिलाया। तो दूसरी बेकरी खरीदते समय मुझे क्या कदम उठाने होंगे? सबसे पहले शिक्षक ने समझाया, आपको अधिग्रहणकर्ता की पहचान करने की आवश्यकता है। आपके मामले में आपकी बेकरी के मालिक के रूप में आप अधिग्रहणकर्ता होंगे। इसके बाद आपको अधिग्रहण की तारीख निर्धारित करनी होगी, जो वह तारीख है जब आप अन्य बेकरी पर नियंत्रण प्राप्त करते हैं। अधिक जानकारी के लिए उत्सुक होकर रवि ने अपना हाथ उठाया। किसी अन्य व्यवसाय पर नियंत्रण रखने का क्या मतलब है? शिक्षक ने उत्तर दिया, नियंत्रण अधिग्रहीत व्यवसाय की गतिविधियों से लाभ प्राप्त करने के लिए उसकी वित्तीय और परिचालन नीतियों को नियंत्रित करने की शक्ति है। इसका मतलब है कि व्यवसाय कैसे संचालित होता है, इसके बारे में निर्णय लेने की क्षमता होना। उदाहरण के लिए, यदि आप अन्य बेकरी में 50 प्रतिशत से अधिक शेयर खरीदते हैं तो आप नियंत्रण हासिल कर लेते हैं और इसकी दिशा को प्रभावित कर सकते हैं। रवि ने इस पर विचार किया और पूछा, मैं जिस बेकरी का अधिग्रहण कर रहा हूँ उसकी संपत्ति और देनदारियों के बारे में क्या? मैं उनका हिसाब कैसे दूं? उत्कृष्ट प्रश्न रवि, शिक्षक ने जारी रखा। जब आप कोई अन्य व्यवसाय खरीदते हैं तो आपको अर्जित की गई पहचान योग्य संपत्तियों और अधिग्रहण तिथि पर उनके उचित मूल्यों पर ली गई देनदारियों को पहचानना चाहिए। इस प्रक्रिया को लेखांकन की क्रय विधि के रूप में जाना जाता है।
उदाहरण के लिए, यदि अन्य बेकरी में उपकरण, इन्वेंट्री और एक पट्टा समझौता है, तो आपको अधिग्रहण के समय इन परिसंपत्तियों और देनदारियों का उचित मूल्य निर्धारित करने की आवश्यकता होगी। रवि की जिज्ञासा बढ़ी, क्या होगा यदि संपत्ति का उचित मूल्य मेरे द्वारा बेकरी के लिए भुगतान किए गए खरीद मूल्य से अधिक हो? शिक्षक ने समझाया, यदि अर्जित शुद्ध संपत्ति का उचित मूल्य खरीद मूल्य से अधिक है, तो आपके पास नकारात्मक सद्भावना नामक स्थिति हो सकती है। ऐसे मामलों में आपको सटीकता सुनिश्चित करने के लिए परिसंपत्तियों और देनदारियों के उचित मूल्यों का पुनर्मूल्यांकन करने की आवश्यकता होगी। हालाँकि आमतौर पर जब आप किसी व्यवसाय का अधिग्रहण करते हैं तो खरीद मूल्य किसी भी सद्भावना सहित पूरे व्यवसाय के मूल्य पर आधारित होता है। यह शुद्ध पहचान योग्य संपत्तियों के उचित मूल्य से अधिक खरीद मूल्य का प्रतिनिधित्व करता है। रवि ने एक क्षण सोचा। तो सद्भावना उस प्रीमियम की तरह है जो मैं अधिग्रहीत बेकरी की प्रतिष्ठा और ग्राहक वफादारी के लिए चुकाता हूँ। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। सद्भावना व्यवसाय को प्राप्त करने के अमूर्त लाभों को दर्शाती है, जैसे कि इसका ब्रांड मूल्य, ग्राहक संबंध और आपके द्वारा प्राप्त की जाने वाली तालमेल। इंडस्ट्रीज एस 103 के तहत आपको सालाना हानि के लिए सद्भावना का परीक्षण करने की भी आवश्यकता होगी, जिसका अर्थ है कि यह आकलन करना कि क्या इसकी वहन राशि इसकी वसूली योग्य राशि से अधिक है। जैसे जैसे पाठ समाप्त होने लगा, रवि को व्यावसायिक संयोजनों की अवधारणा के बारे में ज्ञान प्राप्त हुआ। उन्होंने अधिग्रहणकर्ता की पहचान करने, संपत्तियों और देनदारियों को पहचानने और सद्भावना के लिए लेखांकन के महत्व को समझा। तो दूसरा व्यवसाय हासिल करना सिर्फ संख्याओं के बारे में नहीं है, बल्कि उनके पीछे के मूल्य को समझने के बारे में भी है, उन्होंने पूछा। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने उत्तर दिया। एक सफल व्यावसायिक संयोजन के लिए वित्तीय और रणनीतिक दोनों पहलुओं पर सावधानीपूर्वक विचार करने की आवश्यकता होती है। इंडस्ट्रीज एस 103 का पालन करके आप यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपके वित्तीय विवरण हितधारकों को स्पष्टता प्रदान करते हुए अधिग्रहण के प्रभाव को सटीक रूप से प्रतिबिंबित करते हैं। जैसे ही कक्षा समाप्त हुई, रवि ने इंड एस 103 की व्यापक समझ के साथ खुद को सशक्त महसूस किया। उन्होंने महसूस किया कि एक व्यावसायिक संयोजन को नेविगेट करने में वित्तीय कौशल और रणनीतिक दूरदर्शिता दोनों शामिल हैं।
इस नए ज्ञान के साथ रवि ने अधिग्रहण के माध्यम से अपनी बेकरी के विस्तार की संभावनाओं का पता लगाने के लिए तैयार महसूस किया और व्यावसायिक संयोजनों की जटिलताओं को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने की अपनी क्षमता पर विश्वास किया। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक तेज दोपहरी में जैसे ही कक्षा के बाहर पत्तियाँ धीरे धीरे नाच रही थीं, रवि ने दिन के पाठ के बारे में जिज्ञासा की एक चिंगारी के साथ प्रवेश किया। उनके शिक्षक, जो अपनी आकर्षक कहानी कहने के लिए जाने जाते थे, इंड एस 104 की जटिल दुनिया में जाने के लिए तैयार थे, जो बीमा अनुबंधों पर केंद्रित है। रवि यह देखने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक इस जटिल विषय पर कैसे प्रकाश डालेंगे। जैसे ही शिक्षक ने छात्रों का अभिवादन किया, उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा, सभी को शुभ दोपहर। आज हम बीमा अनुबंधों के आकर्षक क्षेत्र का पता लगाने जा रहे हैं। आइए कल्पना करें, रवि, कि आपने हाल ही में एक नई बीमा एजेंसी खोली है और आप यह समझने के लिए उत्सुक हैं कि आपके द्वारा बेचे जाने वाले बीमा अनुबंधों का हिसाब कैसे दिया जाए। यह परिदृश्य हमें इंड एज 104 के सिद्धांतों को समझने में मदद करेगा। रवि उत्सुकता से झुक गया। तो बीमा अनुबंध क्या है, श्रीमान? शिक्षक ने शुरू किया, बीमा अनुबंध बीमाकर्ता और पॉलिसी धारक के बीच एक समझौता है, जहां बीमाकर्ता प्रीमियम के बदले पॉलिसी धारक को कुछ जोखिमों के लिए मुआवजा देने का वादा करता है। इंडस्ट्रीज एस 104 के तहत यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि वित्तीय विवरणों में इन अनुबंधों का हिसाब कैसे दिया जाता है। रवि ने और गहराई में जाने की इच्छा से सिर हिलाया। इन अनुबंधों के बारे में मुझे किन प्रमुख घटकों को समझने की आवश्यकता है? बहुत अच्छा सवाल है, रवि, शिक्षक ने उत्साहपूर्वक उत्तर दिया। विचार करने के लिए कई प्रमुख पहलू हैं। सबसे पहले आपको यह निर्धारित करना होगा कि अनुबंध बीमा अनुबंध की परिभाषा को पूरा करता है या नहीं। इसमें यह आकलन करना शामिल है कि क्या अनुबंध पॉलिसी धारक से बीमाकर्ता को महत्वपूर्ण बीमा जोखिम स्थानांतरित करता है। यदि ऐसा होता है तो यह इंडस्ट्रीज एस 104 के तहत एक बीमा अनुबंध के रूप में योग्य है। रवि ने और अधिक जानने की उत्सुकता से अपना हाथ उठाया। मैं पॉलिसी धारकों से प्राप्त प्रीमियम को कैसे मापूं? पॉलिसी धारकों से आपको प्राप्त होने वाले प्रीमियम को शुरू में देनदारियों के रूप में मान्यता दी जाती है, क्योंकि वे कवरेज प्रदान करने के आपके दायित्व का प्रतिनिधित्व करते हैं।
समय के साथ आप इन प्रीमियमों को राजस्व के रूप में पहचान लेंगे, लेकिन इस प्रक्रिया में उन अनुबंधों से जुड़े अपेक्षित भविष्य के दावों और खर्चों का अनुमान लगाना शामिल है, शिक्षक ने समझाया। रवि की जिज्ञासा बढ़ी, दावों के बारे में क्या? मैं उनका हिसाब कैसे दूं? शिक्षक ने आगे कहा, दावे बीमा अनुबंधों का एक महत्वपूर्ण पहलू हैं। आपको पॉलिसी धारकों को भुगतान किए जाने वाले अपेक्षित दावों का अनुमान लगाना चाहिए। यह अनुमान प्रक्रिया महत्वपूर्ण है क्योंकि यह आपके वित्तीय विवरणों को प्रभावित करती है। आप किए गए लेकिन अभी तक भुगतान नहीं किए गए दावों के लिए एक दायित्व को पहचानेंगे, जिसे दावा दायित्व के रूप में जाना जाता है। वर्तमान परिस्थितियों को प्रतिबिंबित करने के लिए इन अनुमानों की नियमित रूप से समीक्षा और समायोजन करना आवश्यक है। रवि ने पूछने से पहले एक पल के लिए सोचा, क्या होगा यदि एकत्र किया गया प्रीमियम भुगतान किए गए दावों से अधिक हो? मैं इसका हिसाब कैसे दूं? उत्कृष्ट प्रश्न रवि, शिक्षक ने उत्तर दिया। ऐसे मामलों में एकत्र किए गए प्रीमियम और भुगतान किए गए दावों के बीच का अंतर आपके लाभ में योगदान देता है। हालांकि आपको भविष्य के दावों और खर्चों की संभावना पर भी विचार करना चाहिए। यही कारण है कि आप इन अनिश्चितताओं को कवर करने के लिए रिजर्व बनाए रखेंगे। ये भंडार बीमाकर्ता की उसके भविष्य के दायित्वों को पूरा करने की क्षमता सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक हैं। रवि ने ध्यान से सुना, पूरी तस्वीर समझना चाहा। क्या इन बीमा अनुबंधों के संबंध में मुझे कुछ विशेष खुलासे करने की आवश्यकता है? हाँ, सचमुच है, शिक्षक ने पुष्टि की। इंड एस 104 के अनुसार आपको अपने बीमा अनुबंधों के बारे में व्यापक जानकारी का खुलासा करना होगा, जिसमें जोखिम की प्रकृति और सीमा, दावों का आकलन करने के लिए उपयोग की जाने वाली पद्धतियां और राजस्व पहचानने का आधार शामिल है। ये खुलासे हितधारकों, आपकी बीमा एजेंसी की वित्तीय स्थिति और प्रदर्शन को समझने में मदद करते हैं। जैसे जैसे कक्षा आगे बढ़ी, रवि बीमा अनुबंधों की पेचीदगियों से अधिक आकर्षित होता गया। उन्होंने महसूस किया कि बीमा की दुनिया सिर्फ पॉलिसी बेचने के बारे में नहीं है, बल्कि जोखिमों के प्रबंधन और पारदर्शिता सुनिश्चित करने के बारे में भी है। तो मेरी एजेंसी को सफलतापूर्वक चलाने के लिए बीमा अनुबंधों को समझना महत्वपूर्ण है, उन्होंने पूछा। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। इंड एस 104 का पालन करके आप यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपके वित्तीय विवरण आपकी बीमा एजेंसी के प्रदर्शन को सटीक रूप से दर्शाते हैं।
इससे पॉलिसी धारकों और निवेशकों में समान रूप से विश्वास बढ़ेगा, जो आपकी एजेंसी की सफलता के लिए महत्वपूर्ण है। जैसे जैसे पाठ समाप्त हुआ, रवि ने इंड एस 104 की गहरी समझ के साथ खुद को सशक्त महसूस किया। उन्होंने बीमा अनुबंधों का हिसाब किताब करने, प्रीमियम और दावों का अनुमान लगाने और प्रकटीकरण आवश्यकताओं के अनुपालन को सुनिश्चित करने के बारे में समझ लिया। इस नए ज्ञान के साथ रवि बीमा की रोमांचक दुनिया में आगे बढ़ने के लिए तैयार महसूस कर रहे थे। उन्हें अपनी नई एजेंसी की जटिलताओं को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने की क्षमता पर भरोसा था। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक धूप भरी दोपहर में जब बाहर पक्षी खुशी से चहचहा रहे थे, रवि अपनी कक्षा में दाखिल हुआ। यह जानने के लिए उत्सुक था कि उसके शिक्षक ने आज के पाठ के लिए क्या तैयार किया है। अपनी मनोरम कहानी कहने के लिए प्रसिद्ध शिक्षक इंड एस 105 की अवधारणा को समझाने के लिए तैयार थे, जो बिक्री के लिए रखी गई गैरवर्तमान संपत्तियों और बंद किए गए संचालन से संबंधित है। रवि यह देखने के लिए उत्सुक होकर अपनी सीट पर बैठ गया कि यह जटिल विषय एक कहानी के माध्यम से कैसे सामने आएगा। जैसे ही शिक्षक ने शुरुआत की, उन्होंने छात्रों का गर्मजोशी से स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम वित्तीय रिपोर्टिंग एंड एस 105 के एक महत्वपूर्ण पहलू का पता लगाएँगे। आइए कल्पना करें, रवि, कि आप एक सफल विनिर्माण व्यवसाय के मालिक हैं। हालाँकि आपने अपने एक डिवीजन को बेचने का फैसला किया है जो विशेष उपकरण का उत्पादन करता है। यह स्थिति हमें बिक्री के लिए रखी गई गैरवर्तमान परिसंपत्तियों और बंद किए गए परिचालन के पीछे के सिद्धांतों को समझने में मदद करेगी। रवि परिदृश्य से उत्सुक होकर झुक गया। गैरचालू संपत्तियों को बिक्री के लिए रखने का क्या मतलब है, श्रीमान? शिक्षक ने समझाया, गैरवर्तमान संपत्तियाँ आमतौर पर दीर्घकालिक संपत्ति होती हैं जिन्हें कोई व्यवसाय एक वर्ष से अधिक समय तक रखने का इरादा रखता है, जैसे भवन और मशीनरी। हालाँकि जब कोई कंपनी इन परिसंपत्तियों को बेचने का निर्णय लेती है तो उन्हें इंडस्ट्रीज एस 105 के तहत बिक्री के लिए रखी गई के रूप में वर्गीकृत किया जाता है।
किसी परिसंपत्ति को इस तरह वर्गीकृत करने के लिए यह अपनी वर्तमान स्थिति में तत्काल बिक्री के लिए उपलब्ध होना चाहिए और अत्यधिक संभावित होना चाहिए कि बिक्री एक वर्ष के भीतर होगी। रवि ने सिर हिलाया, समझने लगा। तो अगर मैं डिवीजन बेचना चाहता हूं तो मुझे क्या कदम उठाने होंगे? शिक्षक ने कहा, सबसे पहले आपको उस प्रभाग से जुड़ी संपत्तियों की वहन राशि का आकलन करने की आवश्यकता है। यदि वहन राशि बेचने की लागत घटाकर उचित मूल्य से अधिक हो जाती है तो आपको हानि हानि को पहचानना पड़ सकता है। इसका मतलब है कि आपको अपनी बैलेंस शीट पर परिसंपत्तियों के मूल्य को नीचे की ओर समायोजित करना होगा। रवि ने और अधिक जानने के लिए उत्सुक होकर अपना हाथ उठाया। बिक्री प्रक्रिया के दौरान इस प्रभाग से संबंधित लाभ और हानि का क्या होता है? शिक्षक ने उत्तर दिया, बंद किए गए ऑपरेशन से लाभ या हानि को आपके आय विवरण में अलग से प्रस्तुत किया जाना चाहिए। यह पारदर्शिता आवश्यक है क्योंकि यह हितधारकों को बंद किए गए विभाजन के प्रभाव के बिना आपके शेष कार्यों के चल रहे प्रदर्शन को देखने की अनुमति देती है। उदाहरण के लिए, यदि आपका विशेष उपकरण प्रभाग घाटा उत्पन्न कर रहा था, तो आपको अपने मुख्य व्यवसाय की वित्तीय स्थिति दिखाने के लिए उन घाटे का अलग से खुलासा करना होगा। रवि ने पूछने से पहले एक पल के लिए सोचा, क्या होगा यदि बिक्री में उम्मीद से अधिक समय लग गया? क्या इससे मेरे परिसंपत्तियों की रिपोर्ट करने का तरीका बदल जाता है? अच्छा प्रश्न, शिक्षक ने उत्तर दिया। यदि बिक्री के लिए धारित के मानदंड अब पूरे नहीं होते हैं, तो आपको उन परिसंपत्तियों को गैरवर्तमान परिसंपत्तियों में वापस वर्गीकृत करने और उन्हें उनकी वहन राशि या उचित मूल्य के निचले स्तर पर मापने की आवश्यकता होगी। यह पुनर्वर्गीकरण आपके संचालन की चल रही प्रकृति को दर्शाता है और सटीक रिपोर्टिंग सुनिश्चित करता है। रवि ने पूरी प्रक्रिया को समझना चाहा और ध्यान से सुना। जब मैं किसी डिवीजन को बेचने का निर्णय लेता हूं तो क्या मुझे कोई विशेष खुलासा करना चाहिए? हाँ, सचमुच, शिक्षक ने पुष्टि की। इंड एस 105 में बिक्री के लिए रखी गई गैरवर्तमान परिसंपत्तियों और बंद किए गए परिचालनों के बारे में विस्तृत खुलासे की आवश्यकता है। आपको बंद किए गए परिचालन की प्रकृति, बिक्री के कारणों और अपेक्षित वित्तीय प्रभाव के बारे में जानकारी प्रदान करनी होगी। यह आपके वित्तीय विवरण के उपयोगकर्ताओं को आपके निर्णयों के निहितार्थ को समझने में मदद करता है।
जैसे जैसे पाठ आगे बढ़ता गया, रवि बिक्री के लिए रखी गई गैरचालू परिसंपत्तियों और बंद किए गए परिचालन की अवधारणा से अधिक आकर्षित होता गया। उन्होंने महसूस किया कि वित्तीय रिपोर्टिंग के ये पहलू उनके व्यवसाय के वित्तीय स्वास्थ्य में पारदर्शिता और सटीकता बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण थे। तो यह समझना कि इन परिसंपत्तियों की रिपोर्ट कैसे की जाए, मेरे विनिर्माण व्यवसाय के लिए महत्वपूर्ण है, उन्होंने पूछा। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। इंड एस 105 का पालन करके आप यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपके वित्तीय विवरण बिक्री के प्रभाव को सटीक रूप से दर्शाते हैं, जिससे निवेशकों और हितधारकों को आपके व्यवसाय के चल रहे संचालन के बारे में स्पष्टता मिलती है। जैसे ही कक्षा समाप्त हुई, रवि ने इंडस्ट्रीज एस 105 के बारे में ज्ञान प्राप्त किया। उन्होंने समझ लिया कि बिक्री के लिए रखी गई गैरवर्तमान संपत्तियों को कैसे वर्गीकृत किया जाए, हानि हानि की पहचान की जाए और बंद किए गए कार्यों की अलग से रिपोर्ट कैसे की जाए। इस नए ज्ञान के साथ रवि को अपने विनिर्माण व्यवसाय में एक डिवीजन को बेचने की जटिलताओं से निपटने के लिए तैयार महसूस हुआ और रिपोर्टिंग आवश्यकताओं को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने की उनकी क्षमता पर विश्वास था। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक जीवंत दोपहर में जब सूरज कक्षा की खिड़कियों से गर्म चमक बिखेर रहा था, रवि एक और ज्ञानवर्धक पाठ के लिए उत्साहित होकर अंदर आया। उनके शिक्षक, जो अपनी कहानी कहने की क्षमता के लिए प्रसिद्ध थे, एक आकर्षक विषय का पता लगाने के लिए तैयार थे, इंड एज 106, जो खनिज संसाधनों की खोज और मूल्यांकन पर केंद्रित है। रवि यह देखने के लिए उत्सुक होकर अपनी सीट पर बैठ गया कि उसके शिक्षक इस जटिल अवधारणा को एक आकर्षक कथा में कैसे बुनेंगे। जैसे ही शिक्षक ने मुस्कुराते हुए कक्षा का स्वागत किया, उन्होंने कहना शुरू किया, सभी को शुभ दोपहर। आज हम खनिज संसाधनों की दुनिया में एक साहसिक यात्रा पर निकलेंगे। कल्पना कीजिए रवि कि आप बहुमूल्य खनिजों की खोज करने वाली एक खनन कंपनी के प्रबंधक हैं। आपकी यात्रा हमें इंड एज 106 के सिद्धांतों को समझने में मदद करेगी। रवि की आँखें जिज्ञासा से चमक उठीं। खनिज संसाधनों की खोज का क्या मतलब है, श्रीमान? शिक्षक ने उत्तर दिया, अन्वेषण में पृथ्वी की सतह के नीचे मूल्यवान खनिजों की खोज शामिल है। इस प्रक्रिया में खनिज भंडार की व्यवहार्यता निर्धारित करने के लिए अनुसंधान, सर्वेक्षण और ड्रिलिंग में महत्वपूर्ण निवेश की आवश्यकता होती है।
इंडस्ट्रीज एस 106 के तहत इस अन्वेषण चरण के दौरान होने वाली लागत इस बात के लिए महत्वपूर्ण है कि आप अपनी संपत्ति का हिसाब कैसे लगाते हैं। रवि और अधिक जानने के लिए उत्सुक होकर आगे की ओर झुक गया। तो मैं इन अन्वेषण लागतों का हिसाब कैसे दूं? बहुत बढ़िया सवाल, शिक्षक ने उत्साहपूर्वक उत्तर दिया। इंड एस 106 के अनुसार यदि कुछ शर्तें पूरी होती हैं तो आप इन अन्वेषण लागतों को पूंजीकृत करना चुन सकते हैं। विशेष रूप से यदि आप प्रदर्शित कर सकते हैं कि यह संभावना है कि आप आर्थिक रूप से व्यवहार्य खनिज संसाधनों की खोज करेंगे, तो आप उन अन्वेषण लागतों को अपनी बैलेंस शीट पर एक संपत्ति के रूप में मान सकते हैं। इसे लागतों का पूंजीकरण करना कहा जाता है। रवि उत्सुक था, लेकिन उसका एक और सवाल था। यदि अन्वेषण से कोई खनिज संसाधन नहीं मिलता तो क्या होता है? शिक्षक ने समझाया, वह परिदृश्य जहां अन्वेषण के परिणामस्वरूप व्यवहार्य संसाधन नहीं मिलते, वह महत्वपूर्ण है। ऐसे मामलों में आपको अपने लाभ और हानि विवरण में पूंजीकृत लागतों को व्यय के रूप में लिखना होगा। यह इस वास्तविकता को दर्शाता है कि निवेश से लाभकारी संसाधन नहीं मिले। अपनी अन्वेषण परियोजनाओं की व्यवहार्यता का नियमित रूप से आकलन करना महत्वपूर्ण है। रवि ने इस प्रक्रिया के बारे में गहराई से सोचा। यदि मुझे कुछ आशाजनक संसाधन मिले तो क्या होगा? मैं लेखांकन के साथ कैसे आगे बढ़ूं? शिक्षक ने स्पष्ट किया, एक बार जब आप आर्थिक रूप से व्यवहार्य खनिज संसाधन की पहचान कर लेते हैं, तो आप अन्वेषण से मूल्यांकन की ओर बढ़ जाते हैं। इसमें अधिक विस्तृत मूल्यांकन और विकास लागत शामिल है, जिसे पूंजीकृत भी किया जा सकता है। आपको यह निर्धारित करने की आवश्यकता होगी कि क्या संसाधन को लाभप्रद रूप से निकाला जा सकता है और इस मूल्यांकन से एक मूर्त संपत्ति की पहचान हो सकती है। रवि के मन में जिज्ञासा जगी। क्या इन अन्वेषण और मूल्यांकन लागतों के संबंध में मुझे कोई महत्वपूर्ण खुलासे करने चाहिए? हाँ, बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। इंड एस 106 आदेश देता है कि आप अपनी अन्वेषण और मूल्यांकन गतिविधियों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी का खुलासा करें। इसमें संसाधनों की प्रकृति, उनके मूल्यांकन के लिए उपयोग की जाने वाली विधियों और इन परिसंपत्तियों के मूल्यांकन को प्रभावित करने वाली किसी भी अनिश्चितता के बारे में विवरण शामिल हैं। आपके खनन कार्यों में शामिल जोखिमों और अवसरों को समझने के लिए हितधारकों के लिए पारदर्शिता महत्वपूर्ण है।
जैसे जैसे पाठ आगे बढ़ता गया, रवि इंड एस 106 की पेचीदगियों से मोहित होते गए। उन्होंने महसूस किया कि एक खनन कंपनी की सफलता के लिए अन्वेषण और मूल्यांकन गतिविधियों के लिए लेखांकन का प्रबंधन करना आवश्यक था। तो यह समझना कि इन लागतों का पूंजीकरण और मूल्यांकन कैसे किया जाए, मेरे खनन व्यवसाय के लिए महत्वपूर्ण है, उन्होंने बढ़ते आत्मविश्वास के साथ पूछा। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। इंड एस 106 का पालन करके आप यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपके वित्तीय विवरण आपके खनिज संसाधनों की क्षमता को सटीक रूप से प्रतिबिंबित करते हैं, जिससे निवेशकों और हितधारकों को आपकी कंपनी के भविष्य के बारे में सूचित निर्णय लेने में मदद मिलती है। जैसे ही कक्षा समाप्त हुई, रवि ने इंड एस 106 की गहरी समझ के साथ खुद को सशक्त महसूस किया। उन्होंने समझ लिया कि अन्वेषण लागत का हिसाब कैसे लगाया जाए, मूल्यांकन का प्रबंधन कैसे किया जाए और खनिज संसाधनों के बारे में आवश्यक खुलासे कैसे किए जाएं। इस नए ज्ञान के साथ रवि ने खनन उद्योग की जटिलताओं से निपटने के लिए तैयार महसूस किया और खनिज अन्वेषण में अपने भविष्य के प्रयासों के वित्तीय पहलुओं को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने की अपनी क्षमता पर विश्वास किया। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक उज्ज्वल और हलचल भरी दोपहर में रवि दिन के पाठ के लिए उत्सुक होकर अपनी कक्षा में दाखिल हुआ। उनके शिक्षक, जो जटिल विषयों को मनोरम कहानियों में बदलने के लिए जाने जाते हैं, एक नई अवधारणा पेश करने के लिए तैयार थे, इंड एज 107, जो वित्तीय साधनों से संबंधित खुलासों पर केंद्रित है। रवि यह जानने के लिए उत्सुक होकर अपनी सीट पर बैठ गया कि यह आवश्यक विषय कहानी कहने के माध्यम से कैसे सामने आएगा। जैसे ही शिक्षक ने शुरुआत की, उन्होंने अपनी विशिष्ट गर्मजोशी से छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम वित्तीय साधनों की आकर्षक दुनिया और प्रकटीकरण के महत्व पर चर्चा करेंगे। आइए कल्पना करें कि रवि यहाँ एक बढ़ती हुई कंपनी का मुख्य वित्तीय अधिकारी है जो स्टॉक, बॉन्ड और डेरिवेटिव जैसे विभिन्न वित्तीय उपकरणों में कारोबार करती है। यह परिदृश्य हमें इंडस्ट्रीज एस 107 को समझने में मदद करेगा। रवि इस कहानी से रोमांचित होकर उत्साहित हो गया। वित्तीय साधन वास्तव में क्या हैं, श्रीमान? शिक्षक ने समझाया, वित्तीय उपकरण ऐसे अनुबंध हैं जो एक इकाई के लिए वित्तीय संपत्ति बनाते हैं और दूसरे के लिए वित्तीय देनदारियां या इक्विटी उपकरण बनाते हैं।
इनमें परिसंपत्तियों की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल है, जैसे नकदी, स्टॉक और बांड, साथ ही ऋण और डेरिवेटिव जैसे दायित्व। प्रभावी वित्तीय प्रबंधन के लिए इन उपकरणों को समझना महत्वपूर्ण है। रवि ने जानकारी को आत्मसात करने की कोशिश करते हुए सिर हिलाया। तो मैं इन उपकरणों से संबंधित प्रकटीकरणों का प्रबंधन कैसे करूं? उत्कृष्ट प्रश्न रवि, शिक्षक ने उत्साहपूर्वक उत्तर दिया। इंड एस 107 के लिए आवश्यक है कि संस्थाएँ पारदर्शिता सुनिश्चित करने और वित्तीय विवरणों के उपयोगकर्ताओं को उनसे जुड़े जोखिमों को समझने में मदद करने के लिए अपने वित्तीय साधनों के बारे में विस्तृत खुलासे प्रदान करें। एक मुख्य वित्तीय अधिकारी के रूप में आपको इन उपकरणों की प्रकृति, सीमा और जोखिमों के बारे में जानकारी प्रदान करनी होगी। रवि और अधिक जानने के लिए उत्सुक होकर आगे की ओर झुक गया। मुझे कौन से विशिष्ट खुलासे शामिल करने चाहिए? शिक्षक ने आगे कहा, आपको अपने वित्तीय साधनों के उचित मूल्य का खुलासा करना चाहिए, जो एक विशिष्ट समय पर उनके बाजार मूल्य का एक स्नैपशॉट प्रदान करता है। इसके अतिरिक्त आपको यह वर्णन करने की आवश्यकता है कि आप उचित मूल्य को कैसे मापते हैं, जिसमें उपयोग की जाने वाली पद्धतियाँ और बनाई गई कोई भी धारणा शामिल है। इससे हितधारकों को यह समझने में मदद मिलती है कि रिपोर्ट किए गए मूल्य कैसे प्राप्त किए गए। रवि की जिज्ञासा और गहरी हो गई। जोखिमों के बारे में क्या? मैं उनकी रिपोर्ट कैसे करूं? बहुत अच्छा अवलोकन, शिक्षक ने उत्तर दिया। आपको वित्तीय साधनों से जुड़े जोखिमों का खुलासा करना होगा, जिसमें क्रेडिट जोखिम, तरलता जोखिम और बाजार जोखिम शामिल हैं। प्रत्येक प्रकार के जोखिम के लिए आपको यह बताना चाहिए कि इन जोखिमों का प्रबंधन कैसे किया जाता है और आपके वित्तीय विवरणों पर इसका संभावित प्रभाव क्या होगा। यह पारदर्शिता निवेशकों और लेनदारों को आपकी कंपनी के वित्तीय स्वास्थ्य का प्रभावी ढंग से आकलन करने की अनुमति देती है। जैसे ही शिक्षक ने बात की, रवि को बड़ी तस्वीर नजर आने लगी। क्या कोई विशेष घटनाएँ या परिवर्तन हैं जिन पर मुझे रिपोर्ट करने की आवश्यकता है? वास्तव में, शिक्षक ने पुष्टि की। इंड एस 107 में एक रिपोर्टिंग अवधि से दूसरी रिपोर्टिंग अवधि तक वित्तीय साधनों के मूल्यांकन में किसी भी महत्वपूर्ण बदलाव के बारे में खुलासे की भी आवश्यकता होती है। यदि बाजार में बड़े बदलाव हुए हैं या महत्वपूर्ण जोखिम उभरे हैं, तो आपको उनकी रिपोर्ट अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि वे हितधारकों के निर्णयों को प्रभावित कर सकते हैं।
रवि ने इस जानकारी पर विचार किया। तो निवेशकों और हितधारकों के साथ विश्वास बनाने के लिए सटीक और पारदर्शी खुलासे बनाए रखना महत्वपूर्ण है। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। इंड एस 107 के अनुसार व्यापक खुलासे प्रदान करके आप हितधारकों को आपकी कंपनी की वित्तीय स्थिति की स्पष्ट समझ के आधार पर सूचित निर्णय लेने में मदद करते हैं। यह पारदर्शिता न केवल विश्वसनीयता बढ़ाती है, बल्कि निवेशकों और ऋणदाताओं के साथ रिश्ते भी मजबूत करती है। जैसे ही पाठ समाप्त हुआ, रवि ने इंड एस 107 की जटिलताओं की नई सराहना के साथ कक्षा छोड़ दी। वह समझ गए कि पारदर्शिता और जोखिम प्रबंधन पर जोर देते हुए वित्तीय साधनों से संबंधित प्रकटीकरणों का प्रबंधन कैसे किया जाए। इस ज्ञान के साथ रवि को अपनी भावी कंपनी के वित्तीय परिदृश्य को नेविगेट करने में सशक्त महसूस हुआ और मेहनती रिपोर्टिंग के माध्यम से हितधारकों के बीच विश्वास और समझ को बढ़ावा देने की उनकी क्षमता पर विश्वास था। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक जीवंत दोपहर में रवि अपने कहानी कहने के कौशल के लिए प्रसिद्ध अपने शिक्षक से एक और आकर्षक पाठ की प्रत्याशा से भरा हुआ अपनी कक्षा में चला गया। आज शिक्षक इंड एज 108 की अवधारणा का अनावरण करने के लिए तैयार थे, जो एक व्यवसाय के भीतर परिचालन क्षेत्रों पर केंद्रित है। रवि अपनी सीट पर बैठ गया, यह देखने के लिए उत्सुक था कि कहानी कैसे सामने आएगी। शिक्षक ने गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ कक्षा का स्वागत किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम ऑपरेटिंग सेगमेंट की दुनिया का पता लगाएँगे। कल्पना कीजिए कि रवि यहाँ एक विविध कंपनी का प्रबंधक है जो प्रौद्योगिकी, विनिर्माण और खुदरा सहित कई उद्योगों में काम करती है। यह परिदृश्य हमें इंड एज 108 को समझने में मदद करेगा। रवि की आँखें दिलचस्पी से चौड़ी हो गईं। ऑपरेटिंग सेगमेंट वास्तव में क्या है, सर? शिक्षक ने समझाया, एक ऑपरेटिंग सेगमेंट एक व्यवसाय का एक हिस्सा है जो राजस्व उत्पन्न करता है और खर्च वहन करता है, जिसके परिचालन परिणामों की कंपनी के प्रबंधन द्वारा नियमित रूप से समीक्षा की जाती है ताकि सेगमेंट को आवंटित संसाधनों के बारे में निर्णय लिया जा सके और उसके प्रदर्शन का आकलन किया जा सके। यह हितधारकों को आपके व्यवसाय के विभिन्न घटकों को समझने की अनुमति देता है। रवि ने अवधारणा को समझने की शुरुआत करते हुए सिर हिलाया। तो मैं यह कैसे निर्धारित करूँ कि मेरे व्यवसाय के कौन से हिस्से परिचालन खंड के रूप में योग्य हैं?
बहुत अच्छा सवाल है, रवि शिक्षक ने उत्तर दिया। इंड एस 108 के तहत एक ऑपरेटिंग सेगमेंट को कुछ मानदंडों को पूरा करना होगा। इसे उन गतिविधियों में शामिल किया जाना चाहिए जो राजस्व अर्जित करती हैं और खर्च वहन करती हैं, और इसके परिणामों की समीक्षा कंपनी के मुख्य परिचालन निर्णय निर्माता द्वारा की जानी चाहिए। इसके अलावा खंड अक्सर आंतरिक प्रबंधन रिपोर्टों के आधार पर रिपोर्ट किए जाते हैं, जो कंपनी से कंपनी में भिन्न हो सकते हैं। रवि उत्सुकतावश आगे की ओर झुक गया। मुझे इन ऑपरेटिंग सेगमेंट के बारे में किस प्रकार की जानकारी का खुलासा करना चाहिए? एक उत्कृष्ट पूछताछ, शिक्षक ने उत्साहपूर्वक उत्तर दिया। आपको प्रत्येक ऑपरेटिंग सेगमेंट के बारे में विशिष्ट जानकारी का खुलासा करना आवश्यक है, जिसमें उसका राजस्व, लाभ या हानि और संपत्ति शामिल है। यह जानकारी हितधारकों को यह समझने में मदद करती है कि विभिन्न खंड कंपनी के समग्र प्रदर्शन में कैसे योगदान करते हैं। इसके अलावा आपको खंडों की पहचान करने और उनमें अंतर करने के लिए उपयोग किए जाने वाले कारकों के साथ साथ समय के साथ उन खंडों में होने वाले किसी भी बदलाव का भी खुलासा करना चाहिए। रवि ने इस विचार पर विचार किया। यदि मेरे पास ऐसे सेगमेंट हैं जो अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रहे हैं तो क्या होगा? मुझे अपने प्रकटीकरणों में इसे कैसे संभालना चाहिए? पारदर्शिता ही कुंजी है, रवि शिक्षक ने पुष्टि की। यदि कोई ऑपरेटिंग सेगमेंट अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रहा है तो आपको उस जानकारी का भी खुलासा करना चाहिए। यह अंतर्दृष्टि प्रदान करना महत्वपूर्ण है कि कोई खंड खराब प्रदर्शन क्यों कर रहा है और उन चुनौतियों का समाधान करने के लिए आपके पास क्या रणनीति है। इससे निवेशकों और हितधारकों को व्यवसाय के समग्र स्वास्थ्य का आकलन करने और सूचित निर्णय लेने में मदद मिलती है। रवि ने एक और सवाल उठाया। क्या कोई अन्य महत्वपूर्ण खुलासे हैं जिनके बारे में मुझे अवगत होना चाहिए? हाँ, सचमुच, शिक्षक ने जारी रखा। इंड एस 108 के अनुसार आपको ऑपरेटिंग सेगमेंट के कुल राजस्व, लाभ या हानि और परिसंपत्तियों के बीच वित्तीय विवरणों में संबंधित योग के बीच सामंजस्य प्रदान करने की भी आवश्यकता होती है। यह सुनिश्चित करता है कि हितधारक यह देख सकें कि खंड की जानकारी कंपनी की समग्र वित्तीय रिपोर्टिंग के साथ कैसे संरेखित होती है।
जैसे जैसे पाठ आगे बढ़ता गया, रवि इंड एस 108 की पेचीदगियों से मोहित होते गए। उन्होंने महसूस किया कि उनकी भविष्य की कंपनी के भीतर प्रभावी प्रबंधन और रिपोर्टिंग के लिए ऑपरेटिंग सेगमेंट को समझना महत्वपूर्ण था। तो मेरे ऑपरेटिंग सेगमेंट के बारे में स्पष्ट होने से निवेशकों और हितधारकों के साथ विश्वास बनाने में मदद मिलेगी, उन्होंने पूछा। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। इंड एस 108 का पालन करके आप अपने व्यवसाय के विभिन्न घटकों में मूल्यवान अंतर्दृष्टि प्रदान कर सकते हैं, पारदर्शिता बढ़ा सकते हैं और हितधारकों को आपकी कंपनी के प्रदर्शन के बारे में सूचित निर्णय लेने में मदद कर सकते हैं। जैसे ही कक्षा समाप्त हुई, रवि ने इंड एस 108 की गहरी समझ के साथ खुद को सशक्त महसूस किया। उन्होंने पारदर्शिता और प्रदर्शन प्रबंधन के महत्व को पहचानते हुए ऑपरेटिंग सेगमेंट के बारे में जानकारी की पहचान और खुलासा करने का तरीका समझ लिया। इस नए ज्ञान के साथ रवि एक विविध व्यवसाय के प्रबंधन की जटिलताओं को पार करने के लिए तैयार महसूस कर रहे थे। विभिन्न ऑपरेटिंग सेगमेंट और समग्र सफलता में उनके योगदान के बारे में हितधारकों को सार्थक अंतर्दृष्टि प्रदान करने की उनकी क्षमता में विश्वास था। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक धूप भरी दोपहर में रवि अपनी कक्षा में टहल रहा था, अपने शिक्षक से एक और पाठ के लिए उत्साहित था, जो अपनी मनमोहक कहानी कहने की क्षमताओं के लिए जाना जाता था। आज शिक्षक एक महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने के लिए तैयार थे, इंड एस 109, जो वित्तीय साधनों से संबंधित है। रवि अपनी सीट पर बैठ गया, यह देखने के लिए उत्सुक था कि कहानी कैसे सामने आएगी। स्वागत भरी मुस्कान के साथ शिक्षक ने कहना शुरू किया, सभी को शुभ दोपहर। आज हम वित्तीय साधनों की दुनिया के माध्यम से एक साहसिक यात्रा पर निकलेंगे। आइए कल्पना करें कि रवि यहाँ एक संपन्न कंपनी का मुख्य वित्तीय अधिकारी है जो ऋण, निवेश और डेरिवेटिव जैसे विभिन्न वित्तीय साधनों से संबंधित है। यह परिदृश्य हमें इंडस्ट्रीज एस 109 को समझने में मार्गदर्शन करेगा। रवि की रुचि बढ़ी और उसने पूछा, वित्तीय साधन वास्तव में क्या हैं, सर? शिक्षक ने जवाब दिया, वित्तीय उपकरण ऐसे अनुबंध हैं जो एक पक्ष के लिए वित्तीय संपत्ति बनाते हैं और दूसरे के लिए वित्तीय देनदारियां या इक्विटी उपकरण बनाते हैं।
इनमें नकदी, स्टॉक, बांड और यहाँ तक कि जटिल डेरिवेटिव जैसी कई वस्तुएँ शामिल हो सकती हैं। किसी कंपनी के वित्तीय स्वास्थ्य के प्रबंधन के लिए इन उपकरणों को समझना आवश्यक है। रवि ने जानकारी को आत्मसात करते हुए सिर हिलाया। इंड एस 109 के तहत मैं इन वित्तीय साधनों का हिसाब कैसे दूँ? बहुत बढ़िया सवाल, शिक्षक ने उत्साहपूर्वक उत्तर दिया। इंड एस 109 वित्तीय साधनों को वर्गीकृत करने, मापने और पहचानने के लिए एक व्यापक ढांचे की रूपरेखा तैयार करता है। इसके लिए आपको इन उपकरणों को तीन मुख्य वर्गीकरणों में वर्गीकृत करने की आवश्यकता है। परिशोधन लागत पर मापी गई वित्तीय संपत्ति, अन्य व्यापक आय के माध्यम से उचित मूल्य पर मापी गई वित्तीय संपत्ति और लाभ या हानि के माध्यम से उचित मूल्य पर मापी गई वित्तीय संपत्ति। रवि उत्सुकतावश आगे की ओर झुक गया। क्या आप बता सकते हैं कि इनमें से प्रत्येक वर्गीकरण का क्या अर्थ है? बेशक, शिक्षक ने जारी रखा। परिशोधन लागत पर मापी गई वित्तीय संपत्तियाँ आम तौर पर ऋण और प्राप्य होती हैं, जिन्हें आप परिपक्वता तक रखने का इरादा रखते हैं। इन्हें किसी भी मूल भुगतान और हानि हानि को घटाकर उनकी प्रारंभिक लागत पर मापा जाता है। दूसरी ओर अन्य व्यापक आय के माध्यम से उचित मूल्य पर मापी गई वित्तीय संपत्तियों में इक्विटी उपकरण शामिल होते हैं, जिन्हें आप इस तरह मापने के लिए चुनते हैं। परिसंपत्ति बेचे जाने तक उचित मूल्य में परिवर्तन अन्य व्यापक आय में दर्ज किया जाता है। अंत में, लाभ या हानि के माध्यम से उचित मूल्य पर मापी जाने वाली वित्तीय परिसंपत्तियाँ वे होती हैं, जिन्हें आप व्यापार के लिए रखते हैं। उचित मूल्य में परिवर्तन सीधे लाभ या हानि में पहचाने जाते हैं। रवि ने इस पर गहराई से विचार किया। देनदारियों के बारे में क्या? मैं उनका हिसाब कैसे दूँ? उत्कृष्ट प्रश्न, रवि, शिक्षक ने उत्तर दिया। वित्तीय देनदारियों को भी दो श्रेणियों में वर्गीकृत किया जा सकता है, वे जिन्हें परिशोधित लागत पर मापा जाता है और जिन्हें लाभ या हानि के माध्यम से उचित मूल्य पर मापा जाता है। वित्तीय परिसंपत्तियों के समान, यदि आप किसी देनदारी को तब तक अपने पास रखना चाहते हैं जब तक कि उसका निपटान न हो जाए, तो आप इसे परिशोधित लागत पर मापेंगे। हालाँकि यदि आप व्यापार कर रहे हैं या यह उचित मूल्य पर निर्दिष्ट है, तो कोई भी परिवर्तन लाभ या हानि में पहचाना जाएगा। रवि ने एक और मुद्दा उठाया। हानि के बारे में क्या? यह इस ढांचे में कैसे फिट बैठता है?
शिक्षक ने पुष्टि की, नुकसान महत्वपूर्ण है। इंड एस 109 के तहत आपको परिशोधित लागत या अन्य व्यापक आय के माध्यम से उचित मूल्य पर मापी गई वित्तीय परिसंपत्तियों पर अपेक्षित क्रेडिट हानि का आकलन करना आवश्यक है। इसमें परिसंपत्ति के जीवनकाल में संभावित नुकसान का अनुमान लगाना शामिल है। यह सुनिश्चित करना कि आपके वित्तीय विवरण आपके वित्तीय साधनों से जुड़े किसी भी जोखिम को दर्शाते हैं। जैसे ही शिक्षक ने इन वर्गीकरणों का महत्व समझाया, रवि को बड़ी तस्वीर नजर आने लगी। तो वित्तीय साधनों को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने से मेरी कंपनी के वित्तीय स्वास्थ्य को सुनिश्चित करने में मदद मिलेगी। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। इंड एस 109 का पालन करके आप सटीक वित्तीय जानकारी प्रदान कर सकते हैं, जिससे हितधारकों को आपके वित्तीय साधनों से जुड़े जोखिमों और अवसरों का आकलन करने की अनुमति मिलती है। यह पारदर्शिता विश्वास को बढ़ावा देती है और सूचित निर्णय लेने में सहायता करती है। जैसे ही पाठ समाप्त हुआ, रवि ने इंड एस 109 की नई समझ के साथ कक्षा छोड़ दी। उन्होंने हानि मूल्यांकन के महत्व को पहचानते हुए विभिन्न वित्तीय साधनों को वर्गीकृत करने, मापने और लेखांकन करने का तरीका समझ लिया। इस ज्ञान के साथ रवि अपने भविष्य के करियर में वित्तीय प्रबंधन की जटिलताओं से निपटने के लिए तैयार महसूस कर रहे थे। उन्हें हितधारकों को पारदर्शी जानकारी प्रदान करते हुए अपनी कंपनी के वित्तीय स्वास्थ्य को बनाए रखने की क्षमता पर भरोसा था। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक उज्ज्वल और धूप वाले दिन रवि ने उत्साह की भावना के साथ अपनी कक्षा में प्रवेश किया। वह जानता था कि उसके शिक्षक, जो अपनी कहानी कहने की क्षमताओं के लिए प्रसिद्ध हैं, जटिल अवधारणाओं को समझने में उसकी मदद करने के लिए एक बार फिर एक आकर्षक कहानी बुनेंगे। आज का पाठ इंड एज 110 के बारे में था, जो समेकित वित्तीय विवरणों पर केंद्रित था। रवि यह जानने के लिए उत्सुक होकर अपनी सीट पर बैठ गया कि इस अवधारणा को कैसे प्रस्तुत किया जाएगा। गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ शिक्षक ने कक्षा का अभिवादन किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम समेकित वित्तीय विवरणों की दुनिया की यात्रा पर निकलेंगे। इस अवधारणा को समझने में हमारी मदद करने के लिए आइए कल्पना करें कि रवि यहाँ टेक इनोवेशन नामक एक कंपनी का मालिक है, जिसने हाल ही में दो अन्य कंपनियों स्मार्ट गैजेट्स और ग्रीन सॉल्यूशंस का अधिग्रहण किया है।
रवि कहानी से रोमांचित होकर उत्साहित हो गया। तो मेरी कंपनियों के लिए इसका क्या मतलब है, श्रीमान? शिक्षक ने आगे कहा, जब टेक इनोवेशन जैसी मूल कंपनी स्मार्ट गैजेट्स और ग्रीन सॉल्यूशंस जैसी एक या अधिक सहायक कंपनियों का अधिग्रहण करती है, तो पूरे समूह की वित्तीय स्थिति और प्रदर्शन का सही और निष्पक्ष दृष्टिकोण प्रस्तुत करना आवश्यक है। यहीं पर इंड एस 110 काम में आता है, जिसके लिए आपको समेकित वित्तीय विवरण तैयार करने की आवश्यकता होती है। रवि उत्सुक था। समेकित वित्तीय विवरण वास्तव में क्या है? शिक्षक ने समझाया, समेकित वित्तीय विवरण मूल कंपनी और उसकी सहायक कंपनियों की वित्तीय जानकारी को वित्तीय विवरणों के एक सेट में जोड़ते हैं। यह केवल मूल कंपनी के बजाय पूरे समूह के वित्तीय स्वास्थ्य और प्रदर्शन की स्पष्ट तस्वीर प्रदान करता है। यह महत्वपूर्ण क्यों है? रवि ने स्पष्टता की तलाश में पूछा। बहुत अच्छा सवाल है, रवि, शिक्षक ने उत्तर दिया। समेकित वित्तीय विवरण निवेशकों, लेनदारों और नियामकों सहित हितधारकों के लिए महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि वे समूह के समग्र संसाधनों और दायित्वों में अंतर्दृष्टि प्रदान करते हैं। यह उन्हें पूरी इकाई की वित्तीय स्थिति, लाभप्रदता और नकदी प्रवाह का आकलन करने की अनुमति देता है, जिससे बेहतर जानकारी वाले निर्णय लिए जा सकते हैं। रवि ने सिर हिलाया, समझने लगा। मैं ये समेकित वित्तीय विवरण कैसे तैयार करूं? अच्छा सवाल है, शिक्षक ने कहा। इंड एस 110 के तहत आपको कुछ चरणों का पालन करना होगा। सबसे पहले उन सहायक कंपनियों की पहचान करें जिन्हें आप नियंत्रित करते हैं, जिसका अर्थ है कि आपके पास उनकी वित्तीय और परिचालन नीतियों को नियंत्रित करने की शक्ति है। नियंत्रण आमतौर पर तब मौजूद होता है जब आपके पास 50 प्रतिशत से अधिक मतदान अधिकार होते हैं, लेकिन यह समझौतों या अन्य व्यवस्थाओं से भी उत्पन्न हो सकता है। रवि करीब झुक गया। आगे क्या है? शिक्षक ने आगे कहा, एक बार जब आप सहायक कंपनियों की पहचान कर लेते हैं तो आपको उनके वित्तीय विवरणों को मूल कंपनी के साथ जोड़ना होगा। इसमें संपत्ति, देनदारियां, राजस्व और व्यय जैसी समान वस्तुओं को एक साथ जोड़ना शामिल है। दोहरी गिनती से बचने के लिए किसी भी अंतर कंपनी लेन देन जैसे मूल कंपनी और सहायक कंपनियों के बीच बिक्री को खत्म करना महत्वपूर्ण है। रवि की आंखें चौड़ी हो गईं। यह थोड़ा जटिल लगता है। क्या मुझे कोई विशिष्ट समायोजन करने की आवश्यकता है?
हाँ रवि, वास्तव में कुछ महत्वपूर्ण समायोजन हैं, शिक्षक ने पुष्टि की। आपको गैर नियंत्रित ब्याज का हिसाब देना होगा, जो मूल स्वामित्व वाली सहायक कंपनी में इक्विटी के हिस्से का प्रतिनिधित्व करता है। यह समेकित बैलेंस शीट और आय विवरण में दिखाई देगा। इसके अलावा अधिग्रहण के समय किए गए किसी भी उचित मूल्य समायोजन पर समेकन प्रक्रिया में भी विचार किया जाना चाहिए। तो अगर मैं प्रीमियम पर एक सहायक कंपनी खरीदता हूँ तो मुझे समेकित विवरण में इसे प्रतिबिंबित करना होगा, रवि ने पूछा। बिल्कुल, शिक्षक ने उत्साह से कहा। आपको अधिग्रहण तिथि पर सहायक कंपनी की पहचान योग्य संपत्तियों और देनदारियों के उचित मूल्य को पहचानना होगा। शुद्ध संपत्ति के उचित मूल्य से अधिक भुगतान किया गया कोई भी अतिरिक्त भुगतान समेकित वित्तीय विवरणों में सद्भावना के रूप में दर्ज किया जाता है। रवि ने इस जानकारी पर विचार किया। क्या होगा यदि मेरी सहायक कंपनियों की लेखांकन नीतियाँ अलग अलग हों? एक और बढ़िया बात रवि, शिक्षक ने उत्तर दिया। समेकित वित्तीय विवरण तैयार करते समय आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि सहायक कंपनियों के वित्तीय विवरण मूल कंपनी की लेखांकन नीतियों के अनुरूप समायोजित किए गए हैं। यह समेकित बयानों के भीतर स्थिरता और तुलनीयता सुनिश्चित करता है। जैसे जैसे पाठ आगे बढ़ा, रवि को इंड एएस 110 का महत्व समझ में आने लगा। तो वित्तीय विवरणों को समेकित करके मैं हितधारकों को अपने समूह के वित्तीय प्रदर्शन की पूरी तस्वीर प्रदान कर सकता हूँ। बिल्कुल रवि, शिक्षक ने पुष्टि की। समेकित वित्तीय विवरण न केवल समूह की वास्तविक वित्तीय स्थिति को दर्शाते हैं, बल्कि पारदर्शिता भी बढ़ाते हैं और हितधारकों के साथ विश्वास का निर्माण करते हैं। वे देख सकते हैं कि प्रत्येक सहायक कंपनी मूल कंपनी की समग्र सफलता में कैसे योगदान देती है। जैसे ही कक्षा समाप्त हुई, रवि ने इंड एएस 110 की ठोस समझ के साथ खुद को सशक्त महसूस किया। उन्होंने सहायक कंपनियों की पहचान करना, समेकित वित्तीय विवरण तैयार करना और आवश्यक समायोजन करना सीख लिया। इस ज्ञान के साथ रवि ने समूह संरचना में वित्तीय रिपोर्टिंग की जटिलताओं से निपटने के लिए तैयार महसूस किया और अपनी कंपनियों के सामूहिक प्रदर्शन के बारे में हितधारकों को सार्थक अंतर्दृष्टि प्रदान करने की अपनी क्षमता में विश्वास किया। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ।
एक उज्ज्वल दोपहर में रवि प्रत्याशा के साथ बुदबुदाते हुए अपनी कक्षा में चला गया। उनके शिक्षक, जो अपनी आकर्षक कहानी कहने की तकनीकों के लिए जाने जाते हैं, एक और मनोरम पाठ प्रस्तुत करने के लिए तैयार थे। आज वे इंड एस 111 का पता लगाएँगे, जो संयुक्त व्यवस्था से संबंधित है। रवि यह देखने के लिए उत्सुक होकर अपनी सीट पर बैठ गया कि इस विषय को कैसे जीवंत किया जाएगा। प्रसन्न मुस्कान के साथ शिक्षक ने कक्षा का अभिवादन किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम संयुक्त व्यवस्था की दुनिया में एक रोमांचक यात्रा शुरू करने जा रहे हैं। इस अवधारणा को स्पष्ट करने के लिए आइए कल्पना करें कि रवि यहाँ युवा उद्यमियों की एक टीम का हिस्सा हैं, जिन्होंने पर्यावरण के अनुकूल प्रौद्योगिकी समाधानों पर ध्यान केंद्रित करते हुए इकोटेक नामक एक नया व्यवसाय शुरू करने के लिए एक साथ आने का फैसला किया है। सुनते सुनते रवि की जिज्ञासा बढ़ती गई। इस बिजनेस में हम किस तरह की व्यवस्था कर सकते हैं, सर? बहुत अच्छा सवाल है, रवि, शिक्षक ने उत्साहपूर्वक उत्तर दिया। इंड एस 111 के दायरे में संयुक्त व्यवस्था के दो मुख्य प्रकार हैं, संयुक्त संचालन और संयुक्त उद्यम। आइए अपने इकोटेक उद्यम की सहायता से इनमें से प्रत्येक का पता लगाएँ। रवि आगे की ओर झुक गया, जानकारी ग्रहण करने के लिए तैयार। संयुक्त ऑपरेशन कैसे काम करता है? शिक्षक ने समझाया, एक संयुक्त ऑपरेशन में शामिल पक्षों के पास व्यवस्था की देनदारियों के लिए संपत्तियों और दायित्वों का अधिकार होता है। कल्पना करें कि आप और आपके साथी संयुक्त रूप से एक नई सौर पैनल तकनीक विकसित करने का निर्णय लेते हैं। प्रत्येक भागीदार उपकरण और विशेषज्ञता जैसे संसाधनों का योगदान देता है और आप योगदान किए गए संसाधनों के आधार पर लाभ और हानि को सीधे साझा करते हैं। दिलचस्प लगता है, रवि ने कहा। तो मैं अपने स्वयं के वित्तीय विवरणों में इस परियोजना से संपत्ति, देनदारियों और आय के अपने हिस्से की रिपोर्ट करूँगा। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। इंड एस 111 के तहत आप संयुक्त संचालन की संपत्तियों और देनदारियों के अपने हिस्से के साथ साथ उत्पन्न राजस्व और व्यय के अपने आनुपातिक हिस्से को पहचानेंगे। यह सुनिश्चित करता है कि वित्तीय विवरण ऑपरेशन में आपकी भागीदारी को सटीक रूप से दर्शाते हैं।
रवि ने एक पल के लिए इस पर विचार किया। और संयुक्त उद्यमों के बारे में क्या? वे कैसे भिन्न हैं? उत्कृष्ट पूछताछ, रवि शिक्षक ने प्रसन्न होकर कहा। एक संयुक्त उद्यम में पार्टियों के पास व्यवस्था की शुद्ध संपत्ति का अधिकार होता है। इसमें आमतौर पर एक अलग कानूनी इकाई बनाना शामिल है, जैसे साझेदारी या सीमित देयता कंपनी। मान लीजिए कि आप और आपके साझेदार हरित प्रौद्योगिकी उत्पादों को विकसित करने और बेचने के लिए इको इनोवेशन नामक एक नई कंपनी स्थापित करने का निर्णय लेते हैं। यहाँ इको इनोवेशन एक अलग इकाई बन जाती है और आप में से प्रत्येक के पास इसमें शेयर होंगे। तो मैं सीधे अपने वित्तीय विवरणों में इको इनोवेशन की संपत्तियों और देनदारियों की रिपोर्ट नहीं करूंगा, रवि ने स्पष्टीकरण मांगा। सही है, शिक्षक ने पुष्टि की। इसके बजाय आप इक्विटी पद्धति का उपयोग करके इको इनोवेशन में अपने निवेश का हिसाब देंगे। इसका मतलब है कि आप शुरू में लागत पर अपने निवेश को पहचानेंगे और बाद में आप संयुक्त उद्यम के लाभ या हानि के अपने हिस्से को प्रतिबिंबित करने के लिए अपने निवेश को समायोजित करेंगे। रवि ने इस पर गहराई से विचार किया। क्या होगा यदि संयुक्त उद्यम लाभ कमाता है या हानि उठाता है? अच्छा प्रश्न, शिक्षक ने उत्तर दिया। यदि इको इनोवेशन लाभ कमाता है तो आप लाभ के अपने हिस्से से अपने वित्तीय विवरणों में अपना निवेश मूल्य बढ़ाएंगे। इसके विपरीत, यदि इससे नुकसान होता है तो आप तदनुसार अपना निवेश कम कर देंगे। यह सुनिश्चित करता है कि आपके वित्तीय विवरण संयुक्त उद्यम में आपके निवेश के प्रदर्शन को दर्शाते हैं। रवि ने अवधारणाओं के साथ अधिक सहज महसूस करते हुए सिर हिलाया। क्या संयुक्त व्यवस्थाओं की रिपोर्ट करते समय मुझे कोई विशेष खुलासे ध्यान में रखने की आवश्यकता है? हाँ, वास्तव में महत्वपूर्ण खुलासे हैं, शिक्षक ने समझाया। इंड एस 111 के तहत आपको उन संयुक्त व्यवस्थाओं के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी का खुलासा करना आवश्यक है जिनमें आप शामिल हैं, जिसमें व्यवस्थाओं की प्रकृति, संपत्ति में आपकी हिस्सेदारी, देनदारियां, राजस्व और व्यय, साथ ही व्यवस्थाओं से संबंधित कोई भी प्रतिबद्धता शामिल है। संयुक्त संचालन या उद्यमों में आपकी भागीदारी को समझने के लिए हितधारकों के लिए यह पारदर्शिता महत्वपूर्ण है।
जैसे ही पाठ समाप्त हुआ, रवि को इंड एस 111 के बारे में ज्ञान प्राप्त हुआ। अब वह संयुक्त संचालन और संयुक्त उद्यमों के बीच अंतर, वित्तीय विवरणों में उन्हें कैसे रिपोर्ट किया जाए और खुलासे में पारदर्शिता के महत्व को समझ गए। इस नए ज्ञान के साथ रवि को अपने भविष्य के उद्यमशीलता प्रयासों में संयुक्त व्यवस्था की जटिलताओं को नेविगेट करने में सक्षम महसूस हुआ। उसे विश्वास था कि वह अन्य व्यवसायों के साथ सहयोग पर प्रभावी ढंग से प्रबंधन और रिपोर्ट कर सकता है। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। बरसात की दोपहर में रवि ने अपनी कक्षा में कदम रखा, अपने शिक्षक से एक और मनोरम पाठ की प्रतीक्षा में, जो अपनी कहानी कहने की क्षमता के लिए प्रसिद्ध थे। आज कक्षा को इंड एज 112 में गहराई से जाने के लिए निर्धारित किया गया था, जो अन्य संस्थाओं में हितों के प्रकटीकरण पर केंद्रित है। रवि अपनी सीट पर बैठ गया, यह जानने को उत्सुक था कि यह जटिल विषय एक कहानी के माध्यम से कैसे सामने आएगा। उज्ज्वल मुस्कान के साथ शिक्षक ने छात्रों का अभिवादन किया। सभी को शुभ दोपहर। आज हम वित्तीय प्रकटीकरण की दुनिया की खोज में एक यात्रा पर निकलेंगे, विशेष रूप से इंड एज 112 पर ध्यान केंद्रित करते हुए। इस अवधारणा को स्पष्ट करने के लिए आइए कल्पना करें कि रवि यहाँ विभिन्न उद्यमों में काफी व्यस्त है। इकोटेक और इको इनोवेशन के साथ अपने काम के अलावा उन्होंने दो अन्य कंपनियों ग्रीन एनर्जी सॉल्यूशंस और सस्टेनेबल प्रोडक्ट्स कंपनी में भी निवेश किया है। सुनते ही रवि की दिलचस्पी बढ़ गई। मेरे निवेश के लिए इसका क्या मतलब है, सर? शिक्षक ने आगे कहा, उत्कृष्ट प्रश्न रवि। जैसे ही आप इन कंपनियों में निवेश करते हैं, आपके लिए उनमें अपने हितों का खुलासा करना आवश्यक हो जाता है, खासकर अपने वित्तीय विवरण तैयार करते समय। इंडस्ट्रीज एस 112 के तहत आपको अन्य संस्थाओं में अपने हितों के बारे में कुछ महत्वपूर्ण खुलासे करने होंगे, जिनमें सहायक कंपनियां, संयुक्त व्यवस्थाएँ और सहयोगी शामिल हो सकते हैं। रवि ने विचार को समझने की कोशिश करते हुए अपनी भौहें सिकोड़ लीं। तो मुझे इन कंपनियों के बारे में वास्तव में क्या खुलासा करना चाहिए? बहुत बढ़िया पूछताछ, शिक्षक ने उत्तर दिया। आपको प्रत्येक इकाई में अपनी रुचि की प्रकृति के बारे में जानकारी प्रदान करने की आवश्यकता होगी, जिसमें उनके साथ आपके संबंध का प्रकार भी शामिल है। उदाहरण के लिए, क्या वे सहायक कंपनियाँ हैं जहाँ आपका महत्वपूर्ण नियंत्रण है? क्या वे संयुक्त उद्यम हैं जहाँ आप नियंत्रण साझा करते हैं, या सहयोगी हैं जहाँ आपका महत्वपूर्ण प्रभाव है लेकिन नियंत्रण नहीं है?
रवि ने सिर हिलाया, समझने लगा। और मैं यह कैसे निर्धारित करूँ कि महत्वपूर्ण प्रभाव क्या है? शिक्षक ने समझाया, आमतौर पर महत्वपूर्ण प्रभाव तब मौजूद होता है जब आपके पास किसी कंपनी में 20 प्रतिशत से 50 प्रतिशत के बीच वोटिंग अधिकार होते हैं। हालाँकि अन्य कारकों, जैसे निदेशक मंडल में प्रतिनिधित्व या नीति निर्माण निर्णयों में भागीदारी पर भी विचार किया जा सकता है। समझ गया। इसलिए मुझे अपने खुलासे में इन रिश्तों को स्पष्ट करने की ज़रूरत है, रवि ने बिंदुओं को जोड़ते हुए कहा। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। अपने हितों की प्रकृति का वर्णन करने के अलावा आपको अपने वित्तीय विवरणों पर इन निवेशों के वित्तीय प्रभाव का भी खुलासा करना होगा। इसमें सहायक कंपनियों, संयुक्त उद्यमों और सहयोगियों में निवेश की वहन राशि के बारे में विवरण प्रदान करना शामिल है। रवि विचारशील लग रहा था। क्या होगा यदि इन संस्थाओं की वित्तीय जानकारी तक पहुँचने के मेरे अधिकारों पर कोई प्रतिबंध हो? अच्छी बात है, रवि, शिक्षक ने जारी रखा। यदि आप जिन संस्थाओं से जुड़े हैं, उनके वित्तीय प्रदर्शन या स्थिति के बारे में जानकारी प्राप्त करने की आपकी क्षमता पर प्रतिबंध हैं, तो आपको उसका भी खुलासा करना होगा। यह उन हितधारकों के लिए पारदर्शिता बढ़ाता है जो निर्णय लेने के लिए आपके वित्तीय विवरणों पर भरोसा करते हैं। रवि की आँखें एहसास से चमक उठीं। तो इन खुलासों का उद्देश्य अन्य संस्थाओं में मेरी रुचियों की पूरी तस्वीर प्रदान करना है। बिल्कुल, शिक्षक ने उत्साहपूर्वक उत्तर दिया। इंड एस 112 वित्तीय रिपोर्टिंग में पारदर्शिता और जवाबदेही पर जोर देता है। यह सुनिश्चित करता है कि निवेशकों, लेनदारों और नियामकों सहित हितधारकों के पास अन्य संस्थाओं में आपके हितों के बारे में प्रासंगिक जानकारी तक पहुँच हो। इससे उन्हें आपके समग्र व्यावसायिक संचालन के वित्तीय स्वास्थ्य और प्रदर्शन का आकलन करने में मदद मिलती है। जैसे जैसे रवि का आत्मविश्वास बढ़ता गया, कक्षा जारी रही। मुझे अपने हितों के बारे में और क्या खुलासा करने की आवश्यकता है? शिक्षक ने विस्तार से बताया, आपको इन हितों के वित्तीय प्रदर्शन का भी खुलासा करना होगा। उदाहरण के लिए, यदि आपके सहयोगी या संयुक्त उद्यम महत्वपूर्ण लाभ या हानि उत्पन्न करते हैं, तो इस जानकारी को शामिल करना आवश्यक है। इसके अतिरिक्त आपकी कंपनी और इन संस्थाओं के बीच किसी भी लेन देन का खुलासा किया जाना चाहिए, क्योंकि वे दोनों पक्षों की वित्तीय स्थिति को प्रभावित कर सकते हैं।
जैसे जैसे पाठ समाप्त होने लगा, रवि को इंडस्ट्रीज एएस 112 की स्पष्ट समझ के साथ सशक्त महसूस हुआ। उन्होंने वित्तीय रिपोर्टिंग में पारदर्शिता की आवश्यकता को पहचानते हुए अन्य संस्थाओं में अपने हितों का खुलासा करने के महत्व को समझा। इस ज्ञान के साथ रवि अपने निवेश की जटिलताओं को सुलझाने और यह सुनिश्चित करने के लिए बेहतर ढंग से तैयार थे कि वह अपने वित्तीय विवरणों में विश्वास और जवाबदेही को बढ़ावा देते हुए अपने व्यावसायिक उद्यमों के बारे में हितधारकों को सार्थक अंतर्दृष्टि प्रदान करें। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक धूप भरी दोपहर में रवि अपनी कक्षा में दाखिल हुआ, यह जानने के लिए उत्सुक था कि कौन सा मनोरम पाठ उसका इंतजार कर रहा है। उनके शिक्षक, जो अपनी कहानी कहने की प्रतिभा के लिए जाने जाते हैं, छात्रों को इंड एस 113 की जटिल दुनिया के माध्यम से मार्गदर्शन करने के लिए तैयार थे, जो उचित मूल्य माप पर केंद्रित है। रवि यह जानने के लिए उत्साहित होकर अपनी सीट पर बैठ गया कि इस जटिल विषय को एक कहानी के माध्यम से कैसे व्यक्त किया जाएगा। गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ शिक्षक ने कहना शुरू किया, सभी को शुभ दोपहर। आज हम उचित मूल्य माप की आकर्षक अवधारणा का पता लगाने जा रहे हैं। इसे स्पष्ट करने के लिए आइए कल्पना करें कि रवि ने हाल ही में पेंटिंग के लिए अपनी प्रतिभा दिखाने के लिए एक छोटी आर्ट गैलरी शुरू की है। उसके पास कई खूबसूरत कलाकृतियां हैं, लेकिन वह अनिश्चित है कि जब वह उन्हें बेचेगा तो उनका मूल्य कैसे निर्धारित करेगा। रवि ने ध्यान से सुना और शिक्षक ने आगे कहा, लेखांकन की दुनिया में उचित मूल्य को उस कीमत के रूप में परिभाषित किया जाता है जो किसी परिसंपत्ति को बेचने के लिए प्राप्त की जाएगी या माप तिथि पर बाजार सहभागियों के बीच एक व्यवस्थित लेन देन में देयता को स्थानांतरित करने के लिए भुगतान किया जाएगा। जब आप अपनी कलाकृतियों के मूल्य का आकलन करेंगे तो यह परिभाषा आपका मार्गदर्शन करेगी। तो सर, मैं अपनी पेंटिंग का उचित मूल्य कैसे निर्धारित करूँ? रवि ने उत्सुकता से पूछा। शिक्षक ने उत्तर दिया, बहुत बढ़िया प्रश्न रवि। इंडस्ट्रीज एस 113 के तहत उचित मूल्य को मापने के लिए तीन प्रमुख दृष्टिकोण हैं: बाजार दृष्टिकोण, आय दृष्टिकोण और लागत दृष्टिकोण। आइए एक उदाहरण के रूप में अपनी आर्ट गैलरी का उपयोग करके इनमें से प्रत्येक दृष्टिकोण का पता लगाएँ। जानकारी को आत्मसात करने के लिए उत्सुक होकर रवि आगे की ओर झुक गया। बाजार दृष्टिकोण क्या है?
शिक्षक ने समझाया, बाजार दृष्टिकोण समान संपत्तियों के लिए अवलोकन योग्य बाजार कीमतों पर निर्भर करता है। आपके मामले में आप अपने स्थानीय क्षेत्र या ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर बेची जाने वाली समान कलाकृतियों की कीमतें देख सकते हैं। यदि आपको कोई तुलनीय पेंटिंग मिलती है जो दस हजार रुपये में बिकी है, तो आप इस जानकारी का उपयोग अपनी कलाकृति के उचित मूल्य का अनुमान लगाने के लिए कर सकते हैं। तार्किक लगता है, रवि ने कहा। आय दृष्टिकोण के बारे में क्या? आय दृष्टिकोण, शिक्षक ने विस्तार से बताया, भविष्य में नकदी प्रवाह पर आधारित है, जो एक परिसंपत्ति उत्पन्न होने की उम्मीद है। अपनी पेंटिंग के लिए आप अनुमान लगा सकते हैं कि आप समय के साथ अपनी कलाकृतियों को बेचने से कितना राजस्व अर्जित करने की उम्मीद करते हैं। भविष्य के नकदी प्रवाह को उनके वर्तमान मूल्य पर छूट देकर आप अपनी पेंटिंग के लिए उचित मूल्य पर पहुंच सकते हैं। यह विधि उन परिसंपत्तियों के लिए अच्छा काम करती है जो नियमित आय उत्पन्न करती हैं। दिलचस्प। और लागत दृष्टिकोण क्या है? रवि ने पूछा, उसकी जिज्ञासा गहरी हो गई। शिक्षक ने उत्तर दिया, लागत दृष्टिकोण उस राशि पर केंद्रित है जो किसी संपत्ति को बदलने या पुनः उत्पन्न करने में लगेगी। आपके मामले में इसका मतलब आपकी कलाकृति बनाने में लगने वाली सामग्री और श्रम की लागत पर विचार करना है। यदि किसी विशेष पेंटिंग को बनाने में आपको पाँच हजार रुपये का खर्च आया, तो आप इस आंकड़े का उपयोग उचित मूल्य के रूप में कर सकते हैं यदि आपको लगता है कि यह बाजार में संपत्ति के मूल्य को सटीक रूप से दर्शाता है। रवि ने इस अवधारणा के बारे में अधिक आश्वस्त महसूस करते हुए सिर हिलाया। तो मैं वह दृष्टिकोण चुन सकता हूँ जो मेरी पेंटिंग्स के मूल्य को सर्वोत्तम रूप से दर्शाता है। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। हालांकि यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि दृष्टिकोण का चुनाव डेटा की उपलब्धता और परिसंपत्ति की विशिष्ट परिस्थितियों पर आधारित होना चाहिए। इसके अलावा आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि उचित मूल्य माप समय के साथ सुसंगत रहें और उन्हें अपने वित्तीय विवरणों में उचित रूप से प्रकट करें। रवि ने और अधिक समझने की उत्सुकता से अपना हाथ उठाया। यदि मेरी कलाकृतियों के लिए कोई सक्रिय बाजार नहीं है तो क्या होगा? फिर मैं उनका उचित मूल्य कैसे माप सकता हूँ?
शिक्षक मुस्कुराए, एक वैध चिंता, रवि। ऐसे मामलों में आपको उचित मूल्य पर पहुँचने के लिए मूल्यांकन तकनीकों का उपयोग करने की आवश्यकता हो सकती है, जिसमें बाजार डेटा और अन्य प्रासंगिक जानकारी शामिल हो। यहीं पर बाजार और विशिष्ट परिसंपत्ति की गहरी समझ के साथ साथ पेशेवर निर्णय भी काम आता है। जैसे जैसे पाठ जारी रहा, रवि को इंडस्ट्रीज एस 113 के ज्ञान से सशक्त महसूस हुआ। उन्हें अपनी संपत्ति के मूल्य की सटीक रिपोर्ट करने में उचित मूल्य माप के महत्व का एहसास हुआ, जिससे यह सुनिश्चित हुआ कि वह अपनी आर्ट गैलरी की वित्तीय स्थिति को पारदर्शी और विश्वसनीय रूप से प्रस्तुत कर सकें। अंत में जैसे ही कक्षा समाप्त हुई, शिक्षक ने सभी को याद दिलाया, याद रखें, उचित मूल्य माप केवल संख्याओं के बारे में नहीं है, यह बाजार की गतिशीलता को समझने और सोच समझकर निर्णय लेने के बारे में है। इस ज्ञान के साथ आप आत्मविश्वास के साथ अपनी संपत्ति के मूल्यांकन की जटिलताओं से निपटने में सक्षम होंगे। उस दिन रवि ने प्रबुद्धता महसूस करते हुए कक्षा छोड़ दी। वह अपनी आर्ट गैलरी में उचित मूल्य माप के सिद्धांतों को लागू करने के लिए तैयार था, यह सुनिश्चित करते हुए कि वह अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन कर सके और अपने व्यवसाय को प्रभावी ढंग से प्रबंधित कर सके। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक उजली सुबह में रवि अपनी कक्षा में दाखिल हुआ, यह देखने के लिए उत्सुक था कि उसके शिक्षक ने उस दिन के लिए कौन सा अनोखा पाठ तैयार किया था। अपनी कहानी कहने की क्षमताओं के लिए प्रसिद्ध शिक्षक छात्रों को इंड एस 114 के जटिल विषय के माध्यम से मार्गदर्शन करने के लिए तैयार थे, जो नियामक स्थगन खातों से संबंधित है। जैसे ही रवि अपनी सीट पर बैठा, वह इस बात को लेकर उत्सुक था कि इस अवधारणा को कहानी में कैसे बुना जाएगा। सुप्रभात कक्षा, शिक्षक ने शुरुआत की, उसकी आँखें उत्साह से चमक रही थीं। आज हम विनियामक स्थगन खातों की आकर्षक दुनिया का पता लगाएँगे। इस अवधारणा को और अधिक प्रासंगिक बनाने के लिए आइए कल्पना करें कि रवि ने हाल ही में अपने समुदाय में बिजली सेवाएँ प्रदान करने वाला व्यवसाय शुरू किया है। रवि के कान खड़े हो गए। बिजली सेवाएँ? यह दिलचस्प लगता है, सर। शिक्षक ने आगे कहा, हाँ, रवि। इस परिदृश्य में आपको ग्राहकों से उनके द्वारा उपभोग की गई ऊर्जा के आधार पर शुल्क लेने की अनुमति है, लेकिन आपके पास कुछ नियामक समझौते भी हैं जो आपको कुछ लागतों को स्थगित करने की अनुमति देते हैं।
मान लीजिए कि उचित मूल्य निर्धारण सुनिश्चित करने के लिए सरकार यह नियंत्रित करती है कि आप अपने ग्राहकों से कितना शुल्क ले सकते हैं। रवि ने स्थिति को समझने की कोशिश करते हुए सिर हिलाया। तो ये विनियामक स्थगन कैसे काम करते हैं? बहुत अच्छा सवाल है, रवि शिक्षक ने उत्तर दिया। इंड एस 114 के तहत नियामक स्थगन खातों का उपयोग उन खर्चों और राजस्व को पहचानने के लिए किया जाता है, जिन्हें आप अपने व्यवसाय को नियंत्रित करने वाले नियमों के कारण स्थगित करने की अनुमति देते हैं। उदाहरण के लिए, यदि आप अपने बिजली के बुनियादी ढांचे में सुधार के लिए लागत लगाते हैं, लेकिन उन लागतों के लिए अपने ग्राहकों से तुरंत शुल्क नहीं ले सकते हैं, तो आप इन लागतों को नियामक स्थगन खातों के रूप में पहचान सकते हैं। रवि उत्सुक दिखे। तो मैं इन लागतों को रिकॉर्ड कर सकता हूँ, भले ही मैं अपने ग्राहकों से तुरंत शुल्क न ले रहा हूँ। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। यह लेखांकन उपचार आपको अंतः अर्जित होने वाले राजस्व के साथ अपनी लागतों का मिलान करने की अनुमति देता है। यह सुनिश्चित करने में मदद करता है कि आपके वित्तीय विवरण आपकी गतिविधियों के वास्तविक आर्थिक प्रभाव को प्रतिबिंबित करते हैं। क्या आप मुझे एक उदाहरण दे सकते हैं? सर, रवि ने अपनी सीट पर आगे झुकते हुए पूछा। निश्चित रूप से, शिक्षक ने उत्साहपूर्वक उत्तर दिया। मान लीजिए कि आपने बिजली ग्रिड को अपग्रेड करने पर दो मिलियन रुपए खर्च किए, लेकिन नियामक संस्था आपको ग्राहक शुल्क के माध्यम से अगले पाँच वर्षों में इन लागतों को वसूलने की अनुमति देती है। आप इस दो मिलियन रुपए के खर्च को अपनी बैलेंस शीट पर एक नियामक स्थगन खाते के रूप में पहचान सकते हैं। जैसे ही आप अपने ग्राहकों से भुगतान एकत्र करते हैं, आप धीरे धीरे इन राशियों को नियामक स्थगन खाते से राजस्व के रूप में अपने आय विवरण में स्थानांतरित कर देंगे। बिंदुओं को जोड़ते हुए रवि की आँखें चौड़ी हो गईं। तो मैं दिखा सकता हूँ कि मैंने ये लागतें वहन की हैं, लेकिन मुझे तुरंत अपने लाभ या हानि पर प्रभाव डालने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल, शिक्षक ने उत्तर दिया। हालाँकि यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि नियामक स्थगन खाते को केवल तभी मान्यता दी जानी चाहिए जब यह इंड एस 114 द्वारा निर्धारित विशिष्ट मानदंडों को पूरा करता हो। इसमें यह प्रदर्शित करना शामिल है कि लागत की वसूली संभव है और स्थगन को संबंधित नियामक द्वारा अनुमोदित किया गया है।
अधिकार। रवि ने एक पल के लिए सोचा और फिर पूछा, क्या होगा यदि नियामक संस्था उन लागतों को वसूलने के बारे में अपना मन बदल दे? एक और उत्कृष्ट प्रश्न। शिक्षक ने उत्तर दिया, यदि नियामक वातावरण बदलता है या यदि आप यह निर्धारित करते हैं कि पुनर्प्राप्ति अब संभव नहीं है, तो आपको नियामक स्थगन खाते की मान्यता रद्द करनी होगी। इसका मतलब है कि आपको अपने आय विवरण में नुकसान को पहचानना होगा। विनियामक परिवर्तनों के बारे में अद्यतन रहना और उसके अनुसार अपने खातों का प्रबंधन करना आवश्यक है। जैसे जैसे पाठ आगे बढ़ा, रवि को इंडस्ट्रीज एस 114 के बारे में आत्मविश्वास महसूस हुआ। उन्होंने नियामक ढांचे का अनुपालन करते हुए अपने बिजली व्यवसाय की वित्तीय स्थिति का सटीक प्रतिनिधित्व करने में नियामक स्थगन खातों के महत्व को समझा। कक्षा के अंत तक शिक्षक ने संक्षेप में कहा, याद रखें, विनियामक स्थगन खाते आपके जैसे व्यवसायों को भविष्य के राजस्व के साथ लागतों का मिलान करने की अनुमति देते हैं, जिससे वित्तीय रिपोर्टिंग में पारदर्शिता और निष्पक्षता सुनिश्चित होती है। यह प्रथा उन उद्योगों में महत्वपूर्ण है जहां नियम मूल्य निर्धारण और लागत वसूली निर्धारित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। जैसे ही रवि उस दिन कक्षा से बाहर निकला, उसने खुद को प्रबुद्ध महसूस किया और विनियामक स्थगन खातों के बारे में मूल्यवान ज्ञान से सुसज्जित हो गया। वह इन सिद्धांतों को अपने बिजली व्यवसाय में लागू करने के लिए तैयार था, यह सुनिश्चित करते हुए कि वह अपने संचालन को नियंत्रित करने वाले नियमों का पालन करते हुए वित्तीय रिपोर्टिंग की जटिलताओं से निपट सके। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक धूप भरी दोपहर में रवि दिन के पाठ के लिए उत्साह से भरा हुआ अपनी कक्षा में चला गया। उनके शिक्षक, जो अपने उल्लेखनीय कहानी कहने के कौशल के लिए जाने जाते हैं, इंड एस 115 की जटिलताओं को जानने के लिए उत्सुक थे, जो ग्राहकों के साथ अनुबंध से राजस्व पर केंद्रित है। जैसे ही रवि अपनी सीट पर बैठा, उसने सोचा कि उसके शिक्षक इस जटिल विषय को कैसे जीवंत करेंगे। शुभ दोपहर कक्षा, शिक्षक ने शुरू किया, उसकी आँखों में चमक थी। आज हम एक कहानी के लेंस के माध्यम से राजस्व मान्यता की दुनिया में उतरेंगे। कल्पना कीजिए कि रवि ने अद्वितीय केस और चार्जर बनाकर और बेचकर अपना खुद का मोबाइल फोन एक्सेसरीज व्यवसाय शुरू किया है।
रवि अपनी आकांक्षाओं से जुड़कर उत्सुक हो गया। यह एक मज़ेदार व्यवसाय जैसा लगता है, सर। वास्तव में यह है, शिक्षक ने जारी रखा। अब जब रवि इस उद्यमशीलता यात्रा पर निकल रहा है तो उसे यह समझने की ज़रूरत है कि वह अपने ग्राहकों के साथ किए गए अनुबंधों से राजस्व को कैसे पहचाने। इंडस्ट्रीज एस 115 के तहत राजस्व तब पहचाना जाता है जब वस्तुओं या सेवाओं का नियंत्रण ग्राहक को हस्तांतरित किया जाता है और यह पांच चरणीय प्रक्रिया के माध्यम से निर्धारित किया जाता है। रवि ने ध्यान से सुना जब उसके शिक्षक ने पहला चरण समझाया। पहला कदम ग्राहक के साथ अनुबंध की पहचान करना है। मान लीजिए कि रवि को एक स्थानीय स्टोर से 100 मोबाइल फोन केस का ऑर्डर मिला है। यह आदेश एक अनुबंध का गठन करता है, क्योंकि यह कीमत और डिलीवरी समयरेखा सहित विशिष्ट शर्तों को रेखांकित करता है। समझ गया सर। अगला कदम क्या है? रवि ने और अधिक जानने के लिए उत्सुक होकर पूछा। दूसरा चरण अनुबंध में प्रदर्शन दायित्वों की पहचान करना है, शिक्षक ने विस्तार से बताया। इस मामले में रवि को मामलों को वितरित करके आदेश को पूरा करना होगा। हालाँकि यदि वह मामलों के लिए वारंटी प्रदान करने का भी वादा करता है तो उस वारंटी को एक अलग प्रदर्शन दायित्व माना जाता है, क्योंकि यह ग्राहक को अतिरिक्त मूल्य प्रदान करता है। रवि ने जानकारी को आत्मसात करते हुए सिर हिलाया। तीसरा चरण क्या है? शिक्षक ने समझाया, तीसरा चरण लेन देन मूल्य निर्धारित करना है। यह वह राशि है जो रवि को अपने उत्पादों के लिए प्राप्त होने की उम्मीद है। यदि स्टोर सौ मामलों के लिए दस हजार रुपये का भुगतान करने के लिए सहमत होता है तो यह लेन देन मूल्य बन जाता है। हालाँकि यदि रवि छूट की पेशकश करता है तो उसे इसे अंतिम कीमत में शामिल करना होगा। दिलचस्प। मैं देखता हूँ कि यह कैसे काम करता है, रवि ने कहा, उसका उत्साह बढ़ रहा है। शिक्षक ने आगे कहा, चौथे चरण में प्रदर्शन दायित्वों के लिए लेन देन मूल्य आवंटित करना शामिल है। यदि रवि के अनुबंध में मामले और वारंटी दोनों शामिल हैं, तो उन्हें अपने स्टैंडअलोन बिक्री मूल्यों के आधार पर प्रत्येक दायित्व के लिए दस हजार रुपये का एक हिस्सा आवंटित करने की आवश्यकता होगी। यह सुनिश्चित करता है कि मान्यता प्राप्त राजस्व प्रत्येक घटक के मूल्य को दर्शाता है। वाह, यह काफी विस्तृत है, रवि ने कहा। और अंतिम चरण क्या है?
शिक्षक ने अपने उत्साहवर्धक स्वर में कहा, प्रदर्शन दायित्वों को पूरा करने पर अंतिम चरण राजस्व को पहचानना है। एक बार जब रवि मामलों को स्टोर में पहुँचा देता है और नियंत्रण स्थानांतरित कर देता है, तो वह अपने वित्तीय विवरणों में राजस्व को पहचान सकता है। यदि वारंटी एक वर्ष से अधिक बढ़ जाती है, तो वह वारंटी के लिए राजस्व को अलग से पहचानेगा क्योंकि वह समय के साथ उस दायित्व को पूरा करता है। इस प्रक्रिया को समझकर रवि की आँखें चौड़ी हो गईं। तो राजस्व की सही पहचान करने के लिए मुझे इस बात पर नज़र रखने की ज़रूरत है कि मैं मामले कब सौंपता हूँ और कब वारंटी सेवाएँ प्रदान करता हूँ। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। इस पांच चरणीय मॉडल को समझने से आपको यह सुनिश्चित करने में मदद मिलेगी कि आपकी वित्तीय रिपोर्टिंग इंड एज 115 के साथ संरेखित है। आपके व्यवसाय के वित्तीय प्रदर्शन को सटीक रूप से चित्रित करने के लिए उचित राजस्व पहचान महत्वपूर्ण है। जैसे ही पाठ समाप्त हुआ, शिक्षक ने जोर देकर कहा, याद रखें रवि, राजस्व को पहचानना केवल संख्याओं को दर्ज करने के बारे में नहीं है। यह अंतर्निहित अनुबंधों और आपके ग्राहकों को प्रदान किए गए मूल्य को समझने के बारे में है। यह ज्ञान आपको एक उद्यमी के रूप में अपने व्यवसाय को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने के लिए सशक्त बनाएगा। इंड एज 115 की नई समझ के साथ रवि प्रेरित महसूस करते हुए कक्षा से बाहर चला गया। वह इन सिद्धांतों को अपने मोबाइल फोन एक्सेसरीज व्यवसाय में लागू करने के लिए उत्साहित थे, जिससे यह सुनिश्चित हो सके कि वे राजस्व की सटीक पहचान कर सकें और अपने उद्यम की स्पष्ट वित्तीय तस्वीर पेश कर सकें। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक उजली दोपहर में रवि अपनी कक्षा में दाखिल हुआ, यह देखने के लिए उत्सुक था कि उसके शिक्षक के पास क्या मनमोहक पाठ है। अपने अद्वितीय कहानी कहने के कौशल के लिए प्रसिद्ध शिक्षक इंड एस 116 के जटिल विषय का पता लगाने के लिए तैयार थे, जो कि पहले के इंड एस 17 की जगह पट्टों से संबंधित है। रवि इस बात को लेकर उत्सुक थे कि इस अवधारणा को एक कहानी के माध्यम से कैसे व्यक्त किया जाएगा। शुभ दोपहर कक्षा, शिक्षक ने अभिवादन किया। उसकी आवाज़ गर्मजोशीपूर्ण और आमंत्रित थी। आज हम एक कहानी के माध्यम से पट्टे के बारे में जानने जा रहे हैं।
कल्पना कीजिए कि रवि अपने पड़ोस में एक छोटा सा कैफे शुरू कर रहा है। अपने कैफे को चलाने और चलाने के लिए उसे संचालित करने के लिए जगह की आवश्यकता है। जब रवि ने खुद को एक कैफे मालिक के रूप में देखा तो उसकी रुचि बढ़ गई। उसे किस तरह की जगह चाहिए, सर? शिक्षक ने आगे कहा, रवि के कैफे के लिए आदर्श स्थान एक व्यस्त सड़क के कोने पर एक अनोखी छोटी सी जगह है। हालाँकि संपत्ति खरीदने के बजाय रवि ने इसे पाँच साल की अवधि के लिए पट्टे पर देने का फैसला किया। यह निर्णय उसे अपने व्यवसाय के अन्य पहलुओं जैसे उपकरण और इन्वेंट्री के लिए अपने धन को संरक्षित करने की अनुमति देता है। पट्टे की व्यावहारिकता को समझते हुए रवि ने सिर हिलाया। तो इंड एस 116 कैसे चलन में आता है? शिक्षक ने समझाया, इंड एस 116 का सार यह है कि यह वित्तीय विवरणों में पट्टों का हिसाब किताब करने के तरीके को महत्वपूर्ण रूप से बदल देता है। इस मानक के तहत जब रवि लीज समझौते पर हस्ताक्षर करता है तो उसे अपनी बैलेंस शीट पर उपयोग के अधिकार वाली संपत्ति और लीज देनदारी को पहचानने की आवश्यकता होती है। यह इंडस्ट्रीज एस सत्रह से अलग है, जहां पट्टों को परिचालन या वित्त पट्टों के रूप में वर्गीकृत किया गया था। क्या आप इसे और समझा सकते हैं, सर? रवि ने उत्सुकता से पूछा। बेशक। हमारे मामले में एक बार जब रवि पट्टे पर हस्ताक्षर कर देता है तो उसे भविष्य के पट्टे के भुगतान के वर्तमान मूल्य की गणना करनी होगी, शिक्षक ने विस्तार से बताया। मान लीजिए कि वार्षिक पट्टा भुगतान एक लाख रुपए है, जो प्रत्येक वर्ष के अंत में देय है। रवि को अपनी बैलेंस शीट पर पहचानी जाने वाली कुल लीज देनदारी निर्धारित करने के लिए इन भविष्य के भुगतानों में छूट देनी होगी। रवि की भौहें हल्की सी सिकुड़ गईं। उपयोग के अधिकार वाली संपत्ति के बारे में क्या? शिक्षक ने आगे कहा, उपयोग की संपत्ति लीज अवधि के दौरान पट्टे पर दी गई जगह का उपयोग करने के रवि के अधिकार का प्रतिनिधित्व करती है। वह शुरू में इस संपत्ति को लीज देनदारी के समान राशि पर पहचानेगा, जिसे किसी भी प्रीपेड लीज भुगतान या प्रारंभिक प्रत्यक्ष लागत के लिए समायोजित किया जाएगा। यह आर्थिक वास्तविकता को दर्शाता है कि रवि पट्टे की अवधि के लिए पट्टे पर दी गई जगह को नियंत्रित करता है। यह समझ में आता है, रवि ने अवधारणा को समझना शुरू करते हुए कहा। पट्टे की अवधि के दौरान क्या होता है?
बहुत अच्छा प्रश्न, शिक्षक ने उत्तर दिया। जैसे जैसे समय बीतता जाएगा, रवि को उपयोग के अधिकार वाली संपत्ति का परिशोधन करना होगा और पट्टे की देनदारी पर ब्याज व्यय को पहचानना होगा। हर महीने वह उपयोग के अधिकार वाली संपत्ति के मूल्यह्रास और बकाया लीज देनदारी पर ब्याज व्यय का हिसाब देगा। यह दृष्टिकोण व्यय पहचान को उस अवधि के साथ संरेखित करता है जिसमें उसे पट्टे से लाभ होता है। तो इसका मेरे वित्तीय विवरणों पर क्या प्रभाव पड़ता है? रवि ने पूछा। प्रभाव महत्वपूर्ण है, शिक्षक ने जोर दिया। पट्टा देनदारी और उपयोग के अधिकार वाली संपत्ति को पहचानने से रवि की बैलेंस शीट उनकी वित्तीय स्थिति को अधिक सटीक रूप से दर्शाएगी। उसका कैफे अधिक लाभप्रद दिखाई देगा, जिससे पता चलेगा कि उसके पास संपत्ति और संबंधित देनदारी दोनों हैं। इसके अतिरिक्त इंड एस 116 के तहत यह नया उपचार कंपनी की लीजिंग गतिविधियों के संबंध में अधिक पारदर्शिता प्रदान करता है। जैसे जैसे पाठ आगे बढ़ा, रवि ने इंड एस 116 के महत्व को समझना शुरू कर दिया। तो लीजिंग मेरी लाभप्रदता और वित्तीय अनुपात को प्रभावित कर सकती है, है ना? उन्होंने पूछा। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टि की। इस मानक को समझने से आपको पट्टे पर देने बनाम संपत्ति खरीदने के बारे में सूचित निर्णय लेने में मदद मिलेगी और आप हितधारकों के सामने अपनी वित्तीय स्थिति को सटीक रूप से प्रस्तुत कर सकेंगे। जैसे ही कक्षा समाप्त हुई, शिक्षक ने संक्षेप में कहा, याद रखें रवि, इंड एस 116 की मुख्य बात यह है कि यह पट्टा लेखांकन में पारदर्शिता और जवाबदेही पर जोर देता है। संपत्ति के उपयोग के अधिकार और पट्टे की देनदारी को पहचानकर आप यह सुनिश्चित करेंगे कि आपके वित्तीय विवरण आपके कैफे व्यवसाय की वास्तविकताओं को सटीक रूप से दर्शाते हैं। पट्टों की नई समझ के साथ रवि प्रेरित होकर कक्षा से बाहर चला गया। उन्होंने पट्टे और अपने वित्तीय स्वास्थ्य पर इसके प्रभाव का ध्यान रखते हुए अपने कैफे के प्रबंधन की चुनौतियों का सामना करने के लिए तैयार महसूस किया। कृपया सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएँ। एक ठंडी दोपहर में रवि अपनी कक्षा में चला गया, अपने शिक्षक से एक और आकर्षक पाठ के लिए उत्साहित होकर, जो अपनी कहानी कहने की क्षमताओं के लिए जाना जाता है। आज का विषय इंड एस 119 था, जो सेवा रियायत व्यवस्था से संबंधित है।
रवि इस बात को लेकर उत्सुक थे कि उनके शिक्षक इस जटिल अवधारणा को एक कहानी में कैसे पिरोएंगे। शुभ दोपहर कक्षा, शिक्षक ने अभिवादन किया। उसकी मुस्कान प्रभावशाली थी। आज हम एक कथा के माध्यम से सेवा रियायत व्यवस्था का पता लगाएंगे। आइए कल्पना करें कि रवि ने अपने समुदाय में एक सार्वजनिक पार्क को विकसित करने और प्रबंधित करने की परियोजना शुरू की है। रवि की आंखें दिलचस्पी से चौड़ी हो गईं। एक पार्क? यह मज़ेदार लगता है। वास्तव में यह है, शिक्षक ने जारी रखा। इस परिदृश्य में स्थानीय सरकार ने रवि को सेवा रियायत व्यवस्था से सम्मानित किया है। इसका मतलब यह है कि उसे एक निर्दिष्ट अवधि, मान लीजिए कि 20 वर्ष के लिए पार्क को विकसित करने, संचालित करने और बनाए रखने का अधिकार है। इस दौरान रवि जनता को पार्क सेवाएं जैसे रखरखाव, सुविधाएं और मनोरंजक गतिविधियां प्रदान करेगा। यह एक बड़ी जिम्मेदारी की तरह लगता है, रवि ने जानकारी को आत्मसात करते हुए कहा। बिल्कुल, हालांकि इसमें एक दिक्कत है, शिक्षक ने समझाया। हालांकि रवि के पास पार्क को संचालित करने का अधिकार है, स्थानीय सरकार अभी भी भूमि का स्वामित्व बरकरार रखती है। इंडस्ट्रीज एस 119 के अनुसार रवि को अपने वित्तीय विवरणों में इस व्यवस्था का हिसाब देना होगा। ठीक है, लेकिन वह ऐसा कैसे करता है? रवि ने उत्सुकता से पूछा। शिक्षक ने विस्तार से बताया, पहला कदम सेवा रियायत से संबंधित वित्तीय संपत्ति या अमूर्त संपत्ति को पहचानना है। यदि सरकार ने रवि को पार्क तक पहुंच के लिए उपयोगकर्ताओं से शुल्क लेने का अधिकार प्रदान किया है, तो इससे राजस्व उत्पन्न होता है। इस मामले में रवि एक वित्तीय परिसंपत्ति को मान्यता देगा जो उपयोगकर्ताओं से नकदी प्रवाह प्राप्त करने के उनके अधिकार को दर्शाता है, जैसे कि प्रवेश शुल्क और घटनाओं से किराए की आय। रवि ने संबंध समझते हुए सिर हिलाया। और क्या होगा यदि सरकार कुछ लागतों पर सब्सिडी देती है? बढ़िया सवाल। यदि सरकार रवि को पार्क के विकास में सहायता के लिए निर्माण या परिचालन अनुदान प्रदान करती है, तो उसे एक अमूर्त संपत्ति की पहचान करनी चाहिए, शिक्षक ने स्पष्ट किया। यह अमूर्त संपत्ति सेवा रियायत व्यवस्था के तहत उसे दिए गए अधिकारों का प्रतिनिधित्व करती है।
उदाहरण के लिए, यदि सरकार खेल का मैदान बनाने के लिए धनराशि का योगदान देती है, तो रवि इसे अपनी बैलेंस शीट पर एक अमूर्त संपत्ति के रूप में दर्ज करेगा। यह दिलचस्प है, सर। खर्चों के बारे में क्या? रवि ने आगे पूछा। शिक्षक ने समझाया, पार्क का प्रबंधन करते समय रवि को भी खर्च उठाना पड़ेगा। इंड एस 119 के अनुसार उसे इन खर्चों को उसी रूप में पहचानने की आवश्यकता होगी जैसे वे किए गए हैं। उदाहरण के लिए, यदि वह पार्क के रखरखाव के लिए कर्मचारियों को नियुक्त करता है या उपकरण खरीदता है, तो ये लागत उसके लाभ और हानि विवरण में दिखाई देगी। रवि ने एक पल के लिए सोचा और फिर पूछा, इससे मेरी समग्र वित्तीय स्थिति पर क्या प्रभाव पड़ेगा? शिक्षक ने कहा, प्रभाव महत्वपूर्ण है। वित्तीय और अमूर्त संपत्तियों को पहचानने से रवि की बैलेंस शीट सेवा रियायत व्यवस्था से प्राप्त मूल्य की स्पष्ट तस्वीर दिखाएगी। इसके अतिरिक्त उसे यह सुनिश्चित करने की आवश्यकता होगी कि उपयोगकर्ता शुल्क और अनुदान से उसका राजस्व व्यवस्था की आर्थिक वास्तविकता को दर्शाते हुए सटीक रूप से रिपोर्ट किया गया है। वाह, यह विचार करने लायक बहुत कुछ है, रवि ने स्वीकार किया। अगर व्यवस्था खत्म हो गई तो क्या होगा? मैं इसका हिसाब कैसे दूं? शिक्षक ने आगे कहा, जब सेवा रियायत व्यवस्था समाप्त हो जाएगी तो रवि को संपत्ति के मूल्य और किसी भी शेष दायित्वों पर विचार करना होगा। अगर उसने पार्क विकसित करने में निवेश किया है तो उसे यह आकलन करना होगा कि क्या वह उन लागतों को वसूल कर सकता है। वित्तीय या अमूर्त संपत्ति में किसी भी शेष मूल्य का उचित हिसाब लगाया जाना चाहिए। जैसे ही पाठ समाप्त हुआ, शिक्षक ने संक्षेप में कहा, याद रखें, रवि इंडस्ट्रीज एस 119 सेवा रियायत व्यवस्था में पारदर्शिता पर जोर देता है। यह सुनिश्चित करता है कि सार्वजनिक क्षेत्र और निजी क्षेत्र दोनों संस्थाएं अपने अधिकारों और दायित्वों का सटीक हिसाब लगा सकें। यह समझ आपको स्पष्ट वित्तीय तस्वीर पेश करते हुए अपने प्रोजेक्ट को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने में सक्षम बनाएगी। सेवा रियायत व्यवस्था के नए ज्ञान से रवि प्रेरित होकर कक्षा से बाहर चला गया। उन्होंने पार्क के प्रबंधन की चुनौती लेने के लिए तैयार महसूस किया, यह सुनिश्चित करते हुए कि वह अपने उद्यम के हर पहलू का सटीक हिसाब दे सकें। कृपया सूचनाएं प्राप्त करने के लिए साझा करें, सदस्यता लें, टिप्पणी करें और घंटी आइकन दबाएं। एक धूप भरी सुबह में रवि अपने शिक्षक से सीखने के लिए उत्सुक होकर अपनी कक्षा में दाखिल हुआ, जो अपने आकर्षक कहानी कहने के दृष्टिकोण के लिए प्रसिद्ध थे। आज का विषय इंड एज 120 था, जो सरकारी ऋणों के लेखांकन पर केंद्रित है।
रवि यह जानने के लिए उत्साहित थे कि उनके शिक्षक इस विषय को एक मनोरम कथा में कैसे बदल देंगे। सुप्रभात कक्षा, शिक्षक ने अभिवादन किया, उसकी आवाज़ उत्साह से भरी थी। आज हम एक कहानी के माध्यम से सरकारी ऋणों के बारे में जानेंगे। आइए कल्पना करें कि रवि का अपने समुदाय में एक स्थायी बेकरी खोलने का सपना है। इस उद्यम को शुरू करने के लिए उसे वित्तीय सहायता की आवश्यकता है और वह छोटे व्यवसायों को बढ़ावा देने के लिए डिज़ाइन किए गए सरकारी ऋण के लिए आवेदन करने का निर्णय लेता है। रवि परिदृश्य से उत्सुक होकर झुक गया। यह एक महान अवसर की तरह लगता है, सर। लेकिन ऋण कैसे काम करता है? शिक्षक ने बताया, सरकार रवि के आवेदन को मंजूरी दे देती है और उसे सामान्य से कम ब्याज दर पर पाँच लाख रुपए का ऋण प्रदान करती है। यह ऋण उन्हें उपकरण, सामग्री खरीदने और प्रारंभिक परिचालन लागत को कवर करने में मदद करेगा। हालाँकि ऋण की शर्तों में विशिष्ट शर्तें शामिल हैं, जिन्हें रवि को पाँच साल के बाद ऋण माफी के लिए अर्हता प्राप्त करने के लिए पूरा करना होगा। कर्ज माफी, यह कैसे काम करता है? रवि ने पूछा, उसकी जिज्ञासा बढ़ गई। अच्छा सवाल है। इंड एज 120 के तहत जब रवि को सरकारी ऋण मिलता है तो उसे इसे अपनी बैलेंस शीट पर देनदारी के रूप में पहचानना चाहिए, शिक्षक ने विस्तार से बताया। ऋण राशि एक वित्तीय दायित्व का प्रतिनिधित्व करती है और उसे इसे समय के साथ, आमतौर पर ब्याज के साथ वापस चुकाना होगा। हालाँकि चूँकि यह ऋण विशेष रूप से उद्यमिता को प्रोत्साहित करने के लिए डिज़ाइन किया गया है, सरकार अनुकूल शर्तों की पेशकश कर सकती है, जिसमें कम ब्याज दर या कुछ शर्तें पूरी होने पर संभावित माफी शामिल है। रवि ने अवधारणा को समझने की शुरुआत करते हुए सिर हिलाया। तो इसका मेरे लेखांकन पर क्या प्रभाव पड़ता है? शिक्षक ने आगे कहा, एक बार जब रवि धन का उपयोग करना शुरू कर देता है तो उसे ऋण के ब्याज व्यय का हिसाब रखना होगा। हर महीने जैसे ही वह भुगतान करता है, वह अपने लाभ और हानि विवरण में ब्याज व्यय दर्ज करेगा। हालाँकि यदि वह ऋण माफी के मानदंडों को पूरा करता है तो वह ऋण के उस हिस्से को सरकारी अनुदान के रूप में मान्यता दे सकता है। दिलचस्प। तो मैं अनुदान का हिसाब कैसे दूं? रवि ने उत्सुकता से पूछा। शिक्षक ने समझाया, यदि रवि ऋण माफी के लिए अर्हता प्राप्त करता है तो उसे उस राशि का आकलन करना चाहिए जिसे वह अनुदान के रूप में पहचान सकता है।
इंड एज 120 के अनुसार वह इस अनुदान को अपने लाभ और हानि विवरण में आय के रूप में दर्ज करेगा, जिससे उसके समग्र खर्चों को कम करने में मदद मिलेगी। यह सम्मान उन्हें सरकार से प्राप्त वित्तीय सहायता को सटीक रूप से प्रतिबिंबित करने में मदद करता है। समझ गया। लेकिन क्या होगा अगर मैं माफी की शर्तों को पूरा नहीं कर पाता? रवि ने थोड़ा चिंतित होकर पूछा। शिक्षक ने उसे आश्वस्त किया, यदि रवि मानदंडों को पूरा नहीं करता है तो उसे ऋण चुकाना जारी रखना होगा और इससे जुड़े ब्याज व्यय को स्वीकार करना होगा। यह सुनिश्चित करता है कि उसके वित्तीय विवरण सटीक रहें और उसके दायित्वों को प्रतिबिंबित करें। जैसे जैसे कक्षा आगे बढ़ी, रवि चर्चा में और अधिक व्यस्त हो गया। क्या होता है जब ऋण पूरी तरह से चुका दिया जाता है? शिक्षक ने समझाया, एक बार जब रवि ने पूरी तरह से ऋण चुका दिया है तो उसे अपनी बैलेंस शीट से देनदारी हटा देनी चाहिए। उस समय उसके पास अपनी वित्तीय स्थिति की स्पष्ट तस्वीर होगी, जिससे पता चलेगा कि अब उस पर वह दायित्व नहीं है। यदि वह ऋण के किसी भी हिस्से को अनुदान के रूप में पहचानने में सक्षम था तो यह उसके लाभ और हानि विवरण में भी सकारात्मक योगदान देगा। जैसे ही पाठ समाप्त हुआ, शिक्षक ने संक्षेप में कहा, याद रखें, रवि इंड एस 120 सरकारी ऋणों के लेखांकन में पारदर्शिता और जवाबदेही पर जोर देता है। इन ऋणों और किसी भी संभावित अनुदान को पहचानने के तरीके को समझने से आपको लेखांकन मानकों का अनुपालन करते हुए अपनी बेकरी के वित्त को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने में मदद मिलेगी। सरकारी ऋणों की नई समझ के साथ रवि प्रेरित और आश्वस्त होकर कक्षा से बाहर निकला। उन्होंने वित्तीय लेखांकन और सरकारी सहायता की जटिलताओं से निपटने के ज्ञान से सुसज्जित स्थायी बेकरी खोलने की अपनी यात्रा शुरू करने के लिए तैयार महसूस किया।